जय श्री Krishna दोस्तों, Krishna is happiness, Krishna ही खुशी है, जिसे मैं हमेशा कहता हूँ। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 10th house का lord जब डिफरेंट हाउसेज में बैठा होता है तो उसका क्या अभिप्राय होता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, सपोर्ट करते रहिए जैसे आप लोग कर रहे हैं, उसका अति आभार है आप लोगों का। नोटिफिकेशन बेल अवश्य पुश कर दीजिएगा ताकि मेरे द्वारा पोस्ट की गई वीडियोज़ आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। जिनको पर्सनल कंसल्टेशन लेनी है अपने जीवन के बारे में, उनकी कौन सी दशाएं चल रही हैं, ग्रह उनकी पत्रिका में बैठ के उनको क्या कहना चाह रहे हैं, अवश्य मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मेरे नंबर्स वीडियो में फ्लैश होते रहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिए रहते हैं। आप मुझे ईमेल के थ्रू भी संपर्क कर सकते हैं। इतना ध्यान रखिएगा बंधुओं, पर्सनल consultations पेड होती हैं। तो दोस्तों, जो ये 10th house है ये बहुत इंपॉर्टेंट हाउस है। ये हमारे लगन फर्स्ट हाउस के बाद 10th house जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है। आप इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि अगर मान लीजिए किसी की पत्रिका में जो लगन है या लगन का lord खराब स्थिति में बैठा हुआ है, जबकि खराब स्थिति कुछ नहीं होती है, सरकमस्टांसेस उस हिसाब के बनते हैं जिस हिसाब से हमको चलना होता है। अगर समझ जाएं तो ठीक और अगर ना समझ जाएं तो ख़राब है। तो फिर भी अगर फर्स्ट हाउस का lord या लगन हमारा ख़राब हो गया है और अगर हमारा 10th house स्ट्रांग है, 10th house का lord हमारी पत्रिका में स्ट्रांगली बैठा हुआ है, हम उसको समझ लेते हैं सही तरीके से, तो आप ये याद रखिए जीवन यापन करने में हमारे लिए फिर कोई मुश्किल नहीं होती है। 10th house का lord सबसे इम्पॉर्टेंट केंद्र स्थानों में माना जाता है। ये हमारी यश है, ये हमारा कीर्ति है, ये हमारा सम्मान को दर्शाता है, ये हमारे कर्म करने की प्रवृत्ति को दर्शाता है, ये दिखाता है कि हम कौन से ऐसे कर्म करेंगे या हमको किस प्रकार से कर्म करने चाहिए जो हमारे धर्म की, पुण्य की वृद्धि करे। 10th house हमेशा करियर के साथ जोड़ा जाता है और वो उचित भी है जो हमारी Astrology हमको सिखाती है, लेकिन सबसे बड़ा कर्म हमको अपने आप को सुचारू रूप से चलाना है। ये बात को अवश्य याद रखिए, क्योंकि हम कौन सा कर्म करेंगे, हम कौन से प्रोफेशन में या करियर में जाएंगे, उसको देखने के लिए और भी दो तीन तरीके हैं। 10th house का lord आपकी पत्रिका में प्रवृत्ति को दर्शाता है। ये बताता है हमको कि देखिए ये लीला स्थान है आपका, ये फ्री विल है, जिस तरीके से आप अपने जीवन को चलाना चाहते हैं, ये क्रियमान कर्मा है। 10th house जो है हमको अब की प्रेजेंट में जिस प्रकार से अपना कर्म चलाना है, अपना जीवन चलाना है, ये प्लैनेट हमको मदद करेगा उस तरीके से चलने के लिए। इस बात को अवश्य ध्यान रखिएगा। आपका पत्रिका में 10th हाउस का लॉर्ड जहां पे भी बैठा होगा वो ये प्रवृत्ति दिखाता है कि किस तरीके से अब की बार आप अपना जीवन यापन करेंगे या करना चाहिए। ये विष्णु स्थान भी है, 10th हाउस या 10th हाउस के लॉर्ड में विष्णु जी की प्रवृत्ति भी है, क्योंकि ये सस्टेनेंस से जुड़ा हुआ है, हमारी ड्यूरेबिलिटी से जुड़ा हुआ है। और यहाँ पे मैं आपको एक और बात बता दूं कि ये स्थान दक्ष का भी है। दक्ष का स्थान यहाँ पे ये क्यों है? क्योंकि देखिए वो प्रजापति थे, एक तरीके से देखा जाए संसार के नियम हर प्रकार के पद्धति बनाने में वो सहायक रहे, तो 10th हाउस इंपॉर्टेंट है। उसी प्रकार से प्रजापति भी जो है वो दक्ष जो है वो इंपॉर्टेंट थे। लेकिन फिर इसके अंदर आती है एबनॉर्मेलिटीज भी, जैसे दक्ष प्रजापति को मन में अभिमान, अहम, अहंकार हो उठा था, वैसे ही इस 10th हाउस के लॉर्ड के पास बंधन भी होता है, क्योंकि कर्म ही हमको बंधन में डालते हैं। अंततः जो हम कर्म करते हैं वो हमको बंधन में डालते हैं। तो इसका एक ये भी अभिप्राय है कि 10th हाउस का लॉर्ड हमको आगे आने वाले जीवन या जन्मों में के लिए कई प्रकार के बंधनों में भी डालता है। इस बात को याद रखिएगा। और एक बात और मैं आपको बता दूं, 10th हाउस का लॉर्ड आपकी पत्रिका में जो भी प्लैनेट है, सूर्य देवता है, चंद्र है, मंगल है, ये अवश्य याद रखिए कि उनके अंदर नारायण की ताकत होती है। और वो कौन से नारायण का फॉर्म है वो लोग हम लोग ग्रहों से जान सकते हैं। जैसे अगर सूर्य आपका 10th हाउस का लॉर्ड है तो उसके अंदर राम जी की जो है प्रवृत्ति होगी। वजह क्योंकि सूर्य देवता जो है वो नारायण के रूप को, राम के रूप को दर्शाते हैं, तो राम की प्रवृत्ति होगी जब अगर 10th हाउस का लॉर्ड है आपका। तो जितने वृश्चिक लगन वाले हैं वो ये सोच सकते हैं कि उनके कर्म करने की पद्धति या प्रवृत्ति किस प्रकार की होनी चाहिए, राम जी के पथ से होके वो निकलनी चाहिए। चंद्र 10th हाउस के लॉर्ड चंद्र हैं तो हमारी पद्धति या प्रवृत्ति किस प्रकार की होनी चाहिए, माधव के गोपाल Krishna के पद चिन्हों पे हमको चलना चाहिए, जो वो हमें सिखाते हैं उसके अनुसार चलना चाहिए। और Krishna का नाम लेते ही तुरंत रास की तरफ मत मुड़ जाइएगा, क्यों? क्योंकि जगत गुरु हैं वो, उन्होंने बहुत चीज़ें सिखाई हैं, तो जो चीज़ें सीखने वाली हैं वो सीखने का चेष्टा करनी चाहिए। और जो लीला भी है उनकी वो भी भाव से संबंधित है, इसीलिए उसको भी कभी अनर्गलता में मत ले लीजिएगा भूल के भी। तो 10th हाउस का लॉर्ड हमारी पत्रिका में जब फर्स्ट हाउस में बैठा होता है तो एक इंपॉर्टेंट सूत्र है, ये ध्यान रखना कि जो आदमी Slow and steady wins the race कहने का अर्थ है धीरे धीरे चलते चलते व्यक्ति अपने गंतव्य तक पहुंच जाएगा। ये बात अवश्य याद रखिएगा। ऐसा व्यक्ति जीवन में बड़ा माननीय, बड़ा सम्माननीय, बड़े ऊंचे और अच्छे लोगों के साथ मित्रता, जो पावरफुल लोग हैं, जो सीट्स में हैं, कोई पॉलिटिकल पावर, कोई गवर्नमेंट, कोई अथॉरिटी, उन सब चीज़ों से उनका कनेक्शन होता है। ऐसा व्यक्ति बहुत वर्काहोलिक होता है, जो काम अपने हाथ में लेता है उसको वो कंप्लीट करता है या उसको वो कंप्लीट करना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को इस प्रकार के काम चुनने चाहिए जिसको वो पसंद करता है करने के लिए। देखिए, काम हम कोई भी चुन सकते हैं, लेकिन जिसमें हमारा मन रमेगा, जिस काम को करने में हमको आनंद आएगा, अगर ऐसे व्यक्ति को वो काम मिल जाता है या वो काम का चयन करता है तो वो अपने जीवन में टॉप पे पहुंच सकता है। ये ऐसे व्यक्ति होते हैं, जब 10th हाउस का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा होता है तो जीवन में कई प्रकार के बंधनों को तोड़ के बहुत ऊंचे तक जाते हैं। एक मील का पत्थर, एक एग्जाम्पल सेट करते हैं काम के रूप में कि कहाँ से कहाँ पहुंच गए। अपने टैलेंट को सही तरीके से यूटिलाइज करना इनको आता है कि नहीं आता, ये बात बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाती है ना। हमारे पास कोई टैलेंट है, हमारे पास कोई कला है विशेष, अब 10th हाउस का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा हुआ है, अगर हम उसको पहचानते हैं, अगर हम उसको सही तरीके से यूज़ में लाते हैं, तो ये हमको बहुत अग्रणी, बहुत आगे तक लेके जाता है। एक बात यहाँ पे और है, 10th हाउस का लॉर्ड जब फर्स्ट में बैठता है और अगर वहाँ पे वो सही स्थिति में नहीं है, सही स्थिति में ना होने का अर्थ क्या है ये मैं आपको पहले ही बता दूं कि मान लीजिए 10th हाउस का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा हुआ है और वहाँ पे काफ़ी मेलेफिक प्लैनेट साथ में बैठे हुए हैं। फर्स्ट हाउस का लॉर्ड जो कारक प्लैनेट है, जो लॉर्ड है, वो खराब स्थिति में बैठा हुआ है, तो इसका मतलब हम 10th हाउस का लॉर्ड जब फर्स्ट में बैठेगा <clears throat> तो हमको क्या चयन करना है, हमको किस तरफ जाना है, हमको अपने काम को किस तरीके से करना है अपने जीवन में, हम वो नहीं समझ पाएंगे और उसकी वजह से हमारा टैलेंट वेस्ट होगा, हम गलत डिसीजंस लेंगे, हम बहुत सारे कार्यों की तरफ, करियर की तरफ जाते हुए और किसी में स्टैंड नहीं हो पाएंगे, रॉन्ग डिसीजन ले लेंगे और उससे क्या होगा, हम अपने आप को खड़ा करने में काफ़ी पैसा लगाते रहेंगे और अंततः लॉस उठाएंगे। तो 10th हाउस का लॉर्ड जब फर्स्ट में बैठता है और अगर कोई मेलेफिक कंडीशन यहाँ पे साथ में बन रही है तो हमारे डिसीजंस हमारे ऊपर भारी पड़ जाते हैं। जो हम काम करते जाते हैं तो लॉसेज में चले जाते हैं। 10th हाउस का लॉर्ड जब फर्स्ट में बैठा होता है तो व्यक्ति को कई बार ऐसा लगता है कि काम उसके अनुरूप ढलना चाहिए, जैसा वो चाहता है उस प्रकार का काम होना चाहिए, जो कि कई बार संभव नहीं होता है। क्यों? क्योंकि हमको परिस्थितियों के हिसाब से हमको कर्म के अनुसार अपने आप को ढालना पड़ता है। लेकिन कई बार यहाँ पे ऐसा होता है कि भाई जो काम की स्थितियाँ हैं वो हमारे अनुरूप बन जाएं। कई बार वो देखिए जीवन में प्रॉब्लम आ सकती है। 10th हाउस का लॉर्ड फर्स्ट में जाके बैठता है, कई बार ये भी बताता है कि शुरुआती दिनों में हमारे चाइल्डहुड एजेस में शरीर हमारा साथ ना दे, चाइल्डहुड प्रॉब्लम्स रहें, हेल्थ इश्यूज रहें, इस तरीके की दिक्कतें जीवन में रह सकती हैं। अब 10th हाउस का लॉर्ड मैंने आपको पहले भी बताया था, बंधन भी अपने अंदर समेटे हुए है। कलयुग के लिए यहाँ पे ये बंधन का भी घर है। अब यही जो भी कर्म हम करेंगे इसके थ्रू वो हमको मुक्त करेंगे या हमको बंधन में डालेंगे। अब 10th हाउस का लॉर्ड जब फर्स्ट में डालता है तो वो ये बताता है आपको यश, सम्मान, आपको हर प्रकार की वृद्धि, गाड़ी, घोड़ा, मकान सब कुछ बनाने में आप सक्षम हैं, इंक्लूडिंग आपका नाम, आपका फैमिली में वृद्धि, सब कुछ करने में है। लेकिन यहाँ पे ये बंधन में इसलिए भी डालता है, अब आपको चुनना है, आपको चयन करना है कि आप किस प्रकार से अपनी पर्सनालिटी को शेप करना चाहते हैं। क्योंकि फर्स्ट हाउस क्या है? फर्स्ट हाउस हमारी अपनी खुद की पर्सनालिटी का है, विवेक का है, ज्ञान का है, बुद्धि का है, समझ का है, हम जीवन में क्या डिसीजंस लेते हैं उनका है। अब जब 10th हाउस का लॉर्ड फर्स्ट में बैठेगा, आप किस प्रकार के व्यक्ति बनना चाहते हैं वो ये भी दिखाता है। आप अपने जीवन में कार्य करके लोगों में एक अच्छी छवि बनाना चाहते हैं, या 10th हाउस का लॉर्ड फर्स्ट में बैठ गया, आप ऊंचे पहुंच गए, आपकी वृद्धि हो गई, लेकिन आप निरंकुश हो गए, आप हर प्रकार से अथॉरिटेटिव, आपके पास अथॉरिटी है, आपके पास बल है, आपके पास सब है, लेकिन ऐसे में आदमी अपनी धाक, अपनी धमक जमाने लग जाता है, काम के थ्रू अपने काम निकलवाता है जीवन के, और उससे क्या होता है, पाप आचरण में पड़ जाता है। तो यहाँ पे आपका मेन कर्म क्या है? 10th हाउस का लॉर्ड जब फर्स्ट में बैठता है, अपने आप को सही तरीके से चलाना। भाई हमको धर्म से, ज्ञान से, समझदारी से, बुद्धि से, बल से, विवेक से अपने आप को परिपूर्ण करना पड़ेगा। बड़ों का सम्मान, धर्म का सम्मान, जो हमारे एल्डर्स हैं उनका सम्मान, जो लॉ है, जो जस्टिस है, जो रीति है, जो नीति है, जो नियम है, उनको हमको उनके अनुरूप चलना पड़ेगा। हमको एक उदाहरण सेट करना पड़ेगा। 10th हाउस का लॉर्ड फर्स्ट में बैठ के ये देखिए आपको बता रहा है। और कई बार उल्टा होता है, भाई पद मिला, पोजीशन मिली, नाम मिल गया, अब आदमी इसमें जो है अबे तबे वाला हो जाता है, अरे ऐसा, अरे वो, और उनके दिमाग पे चढ़ जाता है ये कर्म जो है, फिर दिमाग पे चढ़ जाता है। फिर दक्ष जो हैं वो 10th हाउस के जो 10th हाउस के जो करता है वो फिर वो फ़र्स्ट हाउस में आके बैठ जाते हैं। आप समझ जाते हैं इसकी वजह से वो अपने कर्म खराब कर लेता है और कहीं ना कहीं उसकी भी गर्दन उतरती ही उतरती है। फिर कहने का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं वो जो है वो पतन का कारण उसका बन जाता है, ये 10th हाउस का lord ही। तो कहीं ना कहीं अपने लिए खुद गड्ढे खोदता है। तो 10th हाउस का lord जब फर्स्ट में बैठता है तो ये प्रेरणा देता है कि जीवन में किस प्रकार से आप अपने विस्तार करें, अपने स्वयं का विस्तार करने से। देखिए, हम अपने स्वयं के कर्मों का विस्तार अगर कर लेते हैं और राइटियस तरीके से करते हैं, मत भूलिए 10th हाउस का lord जब फर्स्ट में जाके बैठता है तो अब आपकी पत्रिका में वो कौन सा प्लानिट है, अब अगर वो सूर्य ही है मान लीजिए और फर्स्ट में बैठा है, तो आपको जिस प्रकार से रामचंद्र जी के गुण हैं उस प्रकार के गुण जो है आपको अपने अंदर रखने पड़ेंगे। हर प्रकार का काम आपको देखिए शोभित करेगा और हर प्रकार के काम करने में आपको, जिसको यूं कहा जाए कि एक अथॉरिटी तो प्राप्त होगी, लेकिन एक, एक मान, एक सम्मान आपको प्राप्त होगा, साथ में एक आप उदाहरण बनेंगे। ऐसा व्यक्ति बड़ा पार्टिकुलर होता है, कौन सा काम, किस प्रकार का काम, किस तरीके की चीज़ें उसे चाहिए, उसको बहुत, मतलब जिसको कहा जाता है ना कि बहुत पार्टिकुलर है वो कि मुझे काम इस तरीके से चाहिए। ज्ञान, बुद्धि, विवेक, समझदारी, इंटेलेक्चुअलिटी, एक यश, एक मान, एक बड़प्पन बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ पे कई बार 10th हाउस का lord जब फर्स्ट में बैठा होता है, ये बिल्कुल भी मत सोच, सोचना चाहिए कि हार्ड वर्क नहीं करना पड़ता, हार्ड वर्क करके ही टॉप पे पहुंचते हैं। कई प्रकार की तपस्या करने के बाद ही हमको काम का वो सुख प्राप्त होता है जो हम चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे क्रियमान कर्मा क्या शो कर रहा है? अपने आप को बदलना। ये कर्म अब की बार जीवन में क्या दिया है प्रभु ने कि आप अपने आप को सही कर लीजिए। आप जो भी काम करते हैं, गवर्नमेंट, ब्यूरोक्रेट, पॉलिटिक्स, घर का काम, बिजनेस, जो भी काम आपकी पत्रिका में ये शो कर रहा है, आप वो बहुत अच्छी तरीके से कर पाएंगे। खुद को कंडक्ट करना, खुद को काम की वजह से <clears throat> ऐसा नहीं है अपने आप को उसमें लगाए देना कि मतलब हाँ अब या तो काम हमारा जीवन हो गया, हम पड़े हुए हैं परिश्रम करने में और उसके लिए हम कुछ भी करने के लिए तैयार हैं, अपने आप को भूल गए, अपने संस्कारों को भूल गए, अपने जीवन में क्या करने आए हैं, और भी तो कुछ काम है ना भाई। अब ये तो है नहीं कि हम जीवन में आए हैं, हमको सिर्फ मंत्री बनने आए थे या हम आईएएस बनने आए थे या बिजनेसमैन बनने आए थे, हमारा काम पूरा हो गया, अब जय राम सीताराम। नहीं भाई, हम अपने आपको सुधारने आए थे। ये हमारा 10th हाउस वो पुण्य फलों को दिखाता है जो आने वाले कई जन्मों की नींव आपके लिए रखेगा, आपके घर के लिए, आपके परिवार के लिए, आपके समाज के लिए। तो इसलिए अब की बार अगर 10th हाउस का लॉर्ड फर्स्ट में बैठता है तो आप क्या काम करें, किस तरीके से करें, किस तरीके से आपका चाल चलन होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपके लिए कर्मा है। आप किस प्रकार से अपने आप को सुचारू रूप से चलाते हैं। एक और भी यहाँ पे पॉइंट है कि देखिए 10th हाउस का लॉर्ड जब फर्स्ट में बैठता है तो जिस प्रकार से आपकी पर्सनालिटी होगी, जैसे मैंने बताया कि अब आपका लगन कोई भी हो यहाँ पे, जिस प्रकार की आपकी पर्सनालिटी होगी उस प्रकार से आप काम को समझेंगे, परखेंगे और देखेंगे, आप ये मान लीजिए। और काम भी आपको बहुत ज़्यादा बदलेगा। दोनों चीज़ें इंटरलिंक हैं आपस में यहाँ पे कि आपकी पर्सनैलिटी काम की वजह से बहुत ज़्यादा बदलेगी और काम की वजह से आपको स्वयं भी बहुत ज़्यादा बदलना पड़ेगा। इस बात को हमेशा याद रखिएगा, ये बहुत गहरा मतलब रखता है। ये नहीं है कि काम आपके अनुसार ढले हमेशा, आपको भी ढलना पड़ेगा कई बार काम के अनुसार, तब आप ऊंचाई तक पहुंच पाएंगे। लीडरशिप स्किल्स होती हैं, अथॉरिटी होती है, धर्म में जैसे मैंने कहा बड़े परायण होते हैं, बड़े फास्ट थिंकर्स होते हैं, इंटेलेक्चुअल होते हैं, बोलने में हाजिर जवाब होते हैं। यहाँ पे कई बार फिकल माइंडेड भी होते हैं, ये काम करें ये ना करें, इस तरीके की प्रवृत्ति भी कई बार अनडिसिसिव, अनसर्टनिटी वाली उनके जीवन में आ जाती है। बहुत स्ट्रेंथ प्रदान करता है 10th हाउस का लॉर्ड जब फर्स्ट को में जाता है तो लगन को सपोर्ट करता है हर प्रकार से ना, कि जैसे आपके कर्म आप करिए, आपके लगन को सपोर्ट करेगा। यहाँ पे वो प्रवृत्ति आ गई ना कि 10th हाउस का लॉर्ड हमारे कर्म हमको स्वयं को बनाने में सहायक होंगे। तो ये बहुत बढ़िया बात है कि इसका मतलब प्रभु का साथ है, हमको सदैव साथ है। हम अपने आप को क्या बनाना चाहते हैं, हम अपने आप को राम बनाना चाहते हैं या हम रावण की पद्धति पे चलना चाहते हैं, 10th हाउस का लॉर्ड बताता है। क्योंकि 10th हाउस के लॉर्ड में 10 प्रकार के पुण्य रहते हैं तो 10 प्रकार की दुरात्माएं भी रहती हैं, जिसमें देखिए विरोध, अनर्गलता, क्रोध, अभिमान, स्त्रियों के साथ अनुचित व्यवहार करना, ये सब इसमें रहता है 10th हाउस में। तो अब जब ये कहूँ, क्योंकि मैंने आपको उदाहरण दिया दक्ष का, तो कई प्रकार की अवहेलना, 10th हाउस का लॉर्ड जब फर्स्ट में बैठेगा, हमको अथॉरिटी मिली, पावर मिली, पोजीशन मिली, हमारा बड़ा नाम हो गया, सम्मान हो गया, अब हम लगे है, ये इधर कर लो, ये वो कर लो, ये कर लो, हम बहुत बड़े, हमारे पास अथॉरिटी, हमारे पास पावर है। तो ये सारे वाले जो काम है उस तरफ जाने की ये बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। क्यों? क्योंकि ये आपको फिर पता नहीं करते हैं। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, यहाँ एक और बहुत बढ़िया बात है कि यहाँ पे व्यक्ति की जो मानसिक शक्ति होती है, शारीरिक शक्ति होती है, वो भी बहुत बढ़िया होती है। यहाँ एक और अच्छी बात है कि जब भी आप सही पथ पे होंगे, प्रभु को पुकारेंगे, सहायता के लिए अगर आवाज़ लगाएंगे तो प्रभु अवश्य आपकी हर प्रकार की मनोकामना पूरी करते हैं। तो 10th हाउस का लॉर्ड अगर फर्स्ट में बैठा होता है, ये वो वाला पॉइंट है कि आपने पूर्व जन्म में किसी प्रकार के जो <clears throat> डिजायर्स करी थी वो अब की बार पूरी होंगी। आपके जन्म लेने के बाद घर परिवार की उन्नति, वृद्धि, आपके द्वारा उनकी वृद्धि या उन्नति का भी परिचायक है ये 10th हाउस का लॉर्ड जब फर्स्ट में बैठता है। तो बहुत सुंदर स्थिति है और बहुत सुंदर तरीके से इसको आप यूज करिएगा, क्योंकि मेन कर्मा, मेन आपका काम अब की बार स्वयं को संभालना है। 10th हाउस का लॉर्ड फर्स्ट में बैठा है और आपको जुआ खेलने की प्रवृत्ति है। आपको समझना है कि 10th हाउस का लॉर्ड आपके विवेक को, आपकी समझदारी को ये बता रहा है कि हाँ ये खेलना ठीक है, अगर है तो आप उसको खेल सकते हैं, और अगर वो कह रहा है कि नहीं तो फिर नहीं। फर्स्ट हाउस सत्य से रिलेटेड है, धर्म से रिलेटेड है फर्स्ट हाउस। और 10th हाउस का लॉर्ड जब फर्स्ट हाउस में जाके बैठता है तो वो ये बताता है कि आपके लिए क्या सत्य जीवन जीना या असत्य की राह पे चलना वो आपके लिए उचित है, आपको निर्णय करना है। 10th हाउस का लॉर्ड जब सेकंड में बैठता है, ये भी एक अच्छी स्थिति है। व्यक्ति जो है, जो प्रोफेशन या काम या बिजनेस या नौकरी जो भी करता है उसमें एक तरीके से लकी होता है। फैमिली बिजनेस ज्वाइन करने का यहाँ पे बहुत ज़्यादा, अगर किसी प्रकार का फैमिली का बिजनेस है तो बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। और जो भी फैमिली बिजनेस ऐसा व्यक्ति करता है, अगर उसमें उसको सफलता मिलती है तो बहुत उत्तम है, अदरवाइज वो उसको बंद कर देता है और दूसरे काम की तरफ चला जाता है। 10th हाउस का लॉर्ड सेकंड में बैठा होता है, प्रोफेशनल सक्सेस प्रदान करता है, इनहेरिटेंस प्रदान करता है। जीवन में मेहनत से, अपनी दृढ़ता से, नॉलेज से, ज्ञान से वो आगे बढ़ता रहता है और धीरे धीरे शनि शनि आप यूं कह सकते हैं ऐसा व्यक्ति जीवन में अपनी तरक्की कर जाता है या आगे बढ़ जाता है। उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी होती हैं, उसकी कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छी होती है, उसका लोगों के साथ कनेक्ट करने का तरीका बहुत अच्छा होता है। टेंथ हाउस का लॉर्ड जब सेकंड में बैठता है, यहाँ पे फैमिली बिजनेस, लॉयर, कोई इंटरटेनमेंट लाइन, कोई किसी भी प्रकार का कोई संगीतकार है, कोई कोच है, कोई कंसल्टेंट है, कोई ज्योतिषी है, कोई मैथमेटिशियन है, किसी प्रकार के आर्ट से संबंधित काम है, खाने से संबंधित काम है, क्योंकि 10th हाउस का लॉर्ड जब सेकंड में बैठेगा तो इस प्रकार का क्रिएटिव काम भी दे सकता है, किसी भी प्रकार का क्रिएटिव काम दे सकता है। उसमें हर प्रकार का एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री भी आती है। साथ में कोई प्रोफेशनल कोचेज हैं, कंसल्टेंट्स हैं, एडवाइजर्स हैं, लॉयर्स हैं, बैंकर्स हैं, गवर्नमेंट सर्विस है, <coughs> गवर्नमेंट सर्विस है, क्योंकि यहाँ पे पद और पोजीशन और सिंहासन योग बनाता है। 10th हाउस का लॉर्ड जब सेकंड में बैठता है, फैमिली को सपोर्ट करना, फैमिली को अपलिफ्ट करना, फैमिली के लिए कार्य करना यहाँ पे आपका कर्म बन जाता है। कई बार आपके जन्म लेने के बाद फैमिली में बहुत ज़्यादा उत्थान होता है। कई बार आपको हर प्रकार के रिसोर्सेज प्राप्त होते हैं। जब 10th हाउस का लॉर्ड सेकंड में बैठता है तो हर प्रकार के रिसोर्सेज आपको प्राप्त होते हैं और कई बार आपको जीवन में रिसोर्सेज बनाने पड़ते हैं। अब 10th हाउस का लॉर्ड सेकंड में बैठा हुआ है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो कंडीशन भी याद रखिए कि अब ऐसी स्थिति में सेकंड हाउस का लॉर्ड आपकी पत्रिका में कहाँ है, लगन का लॉर्ड कहाँ है, या सेकंड में आपके कोई प्लैनेट साथ में कौन से बैठे हैं जो कि घर परिवार का धन उजाड़ रहे हैं या उसकी वृद्धि कर रहे हैं, ये चीज़ भी देखनी होती है ना। जैसे मैंने कहा कई बार फैमिली के बिजनेस में ज्वाइन करेंगे, वृद्धि करेंगे और या लॉसेस करेंगे तो उसको वाइंड अप कर देते हैं। तो अब 10th हाउस का लॉर्ड सेकंड में बैठ के कितना कंफर्टेबल है, वहां पे कोई मेलेफिक प्लैनेट तो साथ में नहीं बैठा हुआ है, ये सारी चीज़ें भी देखनी होती है। यहाँ पे हमारा कर्मा क्या है, हम अपने परिवार के अनुरूप, परिवार के साथ, परिवार के लिए अपना जीवन जिए, हमारा कर्म उनसे अटैच होके आता है। हम सही बोले, क्यों? क्योंकि 10th हाउस का लॉर्ड जब सेकंड में जाएगा तो हमारा इस समय का प्रेजेंट कर्मा क्या है, क्रियमान कर्मा, वो ये शो करता है कि भाई सत्य बोलिए, सही बोलिए, जो भी आप बोले उससे लोगों को फायदा प्राप्त हो। अब हम 10th हाउस का लॉर्ड सेकंड में बैठा हुआ है, हम अपने जीवन में बोलने से ही कई प्रकार के ऐसे अनर्गल अपने लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हैं जो हमारी वृद्धि में, हमारी वृद्धि को रोके। हमारा क्या खान पीन है, सेकंड हाउस हमारे खान पीन का होता है, तो हम क्या खा पी रहे हैं उससे भी हमारे कर्मों पे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। शास्त्र कहते ही हैं कि भाई जिस प्रकार का हम अन्न खाते हैं उसी प्रकार से हमारी देह का, हमारे मानसिक विकास जो है उसी प्रकार का वो ढलता या बनता है। इस बात को याद रखिएगा। सेकंड हाउस हमारे जीवन में हमारे नॉलेज का है, हमारे ज्ञान का है, हमारे विजन का है, हमारी दूरदर्शिता का है। तो जब वो ये बैठता है, अब की बार आपका कर्म आपको क्या सिखाता है कि भाई आप दूरदर्शिता वाली कोई बात करते हैं, आपके पास कोई विजन है, कोई गोल है, किसी प्रकार की नॉलेज आप ले रहे हैं, अच्छाई बुराई में आपको फर्क है, आप अपने इंद्रियों को काबू में रखना जानते हैं? क्योंकि सेकंड हाउस हमारी इंद्रियों का भी है। क्योंकि देखिए सेकंड हाउस हर प्रकार की हमारी ज्ञानेंद्रियों से रिलेटेड है। हम यहाँ से देखते हैं, सुनते हैं, सूंघते हैं, सब करते हैं। तो ये हमको एक विजन प्रदान करता है, नॉलेज प्रदान करता है, ज्ञान प्रदान करता है, स्वर प्रदान करता है, बोलने की ताकत, कनेक्शन की ताकत प्रदान करता है। तो अब उसको लेके आपके पास कोई विजन है ग्रोथ का अपने जीवन में कि बस चले जिए चले जा रहे हैं? यहाँ पे आपको ये देखना है कि आप अपने द्वारा, अपने जीवन में, अपने परिवार के द्वारा, अपने रिसोर्सेज के द्वारा आप क्या सुंदर कर्म कर सकते हैं, आप फैमिली के लिए क्या कर सकते हैं अपने जीवन में। अच्छा बोलना, अच्छा खाना, अच्छा सोचना, अच्छा अपना उदाहरण प्रस्तुत करना बाहर की दुनिया में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ सेकंड हाउस मेरे पन से संबंधित है, मेरा घर, मेरी फैमिली, मेरा पैसा, मेरा धन, मेरा सोना चांदी, मेरा बैंक बैलेंस। देखिए 10th हाउस का लॉर्ड जब सेकंड में बैठता है तो ये सब चीज़ें प्रदान करता है। भाई मेहनत से आप धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे, अपनी सेविंग्स में, अपनी घर, प्रॉपर्टी, इन सारी चीज़ों में वृद्धि करेंगे। लेकिन यहाँ पे जो मेरा पने वाली बात है ना, वो क्या है? मेरा देखिए यहाँ पे बताते हैं, ये परिवार का घर बताते हैं, और परिवार हमारे अपने सीमित ही होता है कि भाई हमारे माता है, पिता है, बहन है, भाई हैं, हम उसमें सीमित रहते हैं। और बाद में फिर उनको भी त्याग के, उनको भी छोड़ के आजकल के समय में भाई हमारा अपना हस्बैंड है, हमारी अपनी धर्म पत्नी और बच्चे हैं, यही हमारा एक परिवार बन के रह जाता है। नहीं, यहाँ ये बताते हैं प्रभु के 10th हाउस संसार को भी देखिए शो करता है ना। 10th हाउस हमारे जीवन में, 10th हाउस उस चीज से रिलेटेड है, तो वो ये शो करता है कि जब ये प्लैनेट सेकंड हाउस में बैठता है तो आपके लिए पूरा संसार एक परिवार सरीखा होना चाहिए। वो ये भी आपको बताता है, ये नहीं कि हमारा है ये मेरी। देखिए हमारा क्या होता है, हमारे होते हैं अच्छे बोल, हमारे होते हैं अच्छी सीख, हम हमारे होते हैं वो वाली प्रेरणा कि भाई हाँ हम लोगों के साथ रह पाएँ, साथ चल पाएँ, मिल के रहें एक साथ। ये हम इन चीज़ों को अपना कह सकते हैं ना कि ये भाई हमारा ये चीज़ें हैं। तो यहाँ पे एक लेबल लगाना, एक ठप्पा लगाना अपनी चीज़ों में अपने पॉइंट्स के लिए वो बेकार है। इसलिए आपका जन्म नहीं हुआ है ये मेरा तेरा करने के लिए। यहाँ पे ये मत करिएगा, क्योंकि बात छोटी होती है, बात मोरल साइंस की लगती है, लेकिन बड़े इम्पैक्ट छोड़ती है आपके जीवन में। परिवार के माध्यम से भी, समाज के लिए भी बहुत बड़ी चीज़ें। हम काम भी अगर कहीं कर रहे हैं और इस सोच के साथ कर रहे हैं कि जिनके साथ भी हम काम कर रहे हैं वो एक्चुअली में हमारा पूरे परिवार सरीखा है, तब हम अपने जीवन में बहुत ज़्यादा फर्क डाल सकते हैं। इस बात को याद रखिएगा। कोई बहुत टैलेंट, कोई क्रिएटिविटी आपके पास ज़रूर होगी जब 10th हाउस का लॉर्ड सेकंड में बैठता है। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि कोई पुराना क्रिएटिव टैलेंट है, चाहे वो कोई हॉबी हो, कोई गाना बजाना, कोई किसी भी प्रकार का टैलेंट आपके अंदर वो हो सकता है। 10th हाउस का लॉर्ड सेकंड में यहाँ बताता है आप लोगों को किस प्रकार से आश्रय देते हैं। सेकंड हाउस और 10th हाउस जब मिल जाते हैं, हमारे पास पैसा है, हमारे पास काम है, हमारे पास सारी चीज़ें हैं, तो हम दूसरे लोगों को किस प्रकार से आश्रय देते हैं। जैसे मैंने आपको अभी पहले बताया है, यहाँ मानसिक दृढ़ता देता है आदमी को, दक्षता देता है, गूढ़ता देता है, बोलने की ताकत देता है, चतुर होता है, चपल होता है ऐसा आदमी, ब्लेसिंग्स उसको प्राप्त होती हैं, भाग्यशाली होता है। कई मामलों में 10th हाउस का लॉर्ड सेकंड में बैठा होता है, कई बार पैसा बहुत आता है लेकिन अथॉरिटेटिव बोलना है ना, ऐसा करो, मैंने ये किया है, ऐसा काम करना चाहिए, नहीं घर ऐसे चलेगा, परिवार ऐसे चलेगा, मेरा ये है, ये चीज़ें डिक्टेट करने की भी कई बार यहाँ पे पॉइंट आ जाता है। और कई बार ऐसा व्यक्ति पैसे के ऊपर, जैसे मेरा, मैंने आपको बात बताई है ना कि हाँ ये मेरी चीज़ें हैं, ये मेरा वो है, तो उसके ऊपर जैसे वो अपना एक स्वामित्व बना लेता है, तो कहीं ना कहीं से कंजूस भी हो सकता है। 10th हाउस का लॉर्ड जब सेकंड में बैठा हो कि नहीं भाई हम जो करेंगे हमारे थ्रू ही हो के सारे रास्ते निकलेंगे और बाकी कुछ नहीं, तो कई बार ऐसा व्यक्ति पैसे के मामले में भी थोड़ा कंजूस हो सकता है। यहाँ पे आपके कर्म आपको दिखाएंगे, क्योंकि सेकंड हाउस देखिए मारक हाउस है, तो 10th हाउस का लॉर्ड जब सेकंड में बैठता है तो हर प्रकार की उपलब्धियां, लाभ शो करता है। मैंने आपको बताया अब की बार आपका कर्म क्या है इस जीवन में, आप क्यों आए हैं यहाँ पे, वो चीज़ें भी मैंने बताई। लेकिन ये आगे और एक चीज़ शो करता है कि सेकंड हाउस देखिए मारक स्थान है, तो वो ये बताता है कि अगर 10th हाउस का लॉर्ड सेकंड में बैठा हुआ है तो जो आपकी सोच है, जो आपकी प्रवृत्ति है, जो आपका भोगों के प्रति आसक्ति है, क्योंकि सेकंड हाउस भोग भी है, तो अब जो भी ये चीज़ें हैं वो निर्धारण करेंगी कल को आगे जीवन में आने वाले कि आपका जीवन कैसे चलेगा। आप इस आवागमन के चक्कर से अपने कर्मों के द्वारा खुद को स्वतंत्र करना चाहते हैं या सदैव उसी के परतंत्र रहना चाहते हैं कि हाँ हम उसी में फंसे रहें भैया, हमेशा उसी तिया पाँच में लगे रहे, दो पाँच दो चार दो छः यही करते रहें जीवन भर और अंततः सीताराम हो जाए। तो ये हमको ये भी करता है कि हमारी अपनी सोच से, हमारे अपने सुंदर कर्मों से हम लोगों को आश्रय दे रहे हैं, उनके लिए यूजफुल बन रहे हैं, हम कई लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत बन रहे हैं लाइफ में। हमारे अपने कई लोगों की इस प्रकार की सलाह से, ज्ञान से लोग बन गए। भाई कोई एडवाइज़र है, कोई लॉयर है, हम कितनी लोगों की मदद कर रहे हैं, कितना लोगों का साथ दे रहे हैं, वो आपके जीवन में आपको एक, एक स्टेप आगे ले जाएगा। यहाँ पे व्यक्ति बैठा हुआ बड़ा हाजिर जवाब होता है उत्तर देने में, सोचने में, समझने में। और जैसे मैंने कहा, कड़वा बोलने की प्रवृत्ति भी काम की वजह से आ जाती है, या काम का ऐसा प्रेशर होता है कि घर परिवार वालों के ऊपर धौस जमाना या उनके ऊपर शासन करना या ये कहते हुए नजर आना काम की वजह से हमने ये वाला बात कर दी, या बड़ा लोभी हो जाना। अब क्योंकि सेकंड हाउस मेरे तेरे का है तो वो उसमें कहीं ना कहीं लोभ आ जाता है। तो अब जब वो लोभ आ जाता है तो आदमी का को पतन की तरफ ले जाता, फिर वो उसी आवागमन के चक्कर में डाल देता है ना, क्योंकि 10th हाउस इवेंचुअली और एक्चुअली वो वाला प्लानिट नहीं है जो आपको ये बता रहा है कि आप पुलिस बन जाइए, आप चोर बन जाइए, आप सिपाही बन जाइए। वो ये नहीं बता रहा है। वो ये बता रहा है कि आपके कर्म आपको मुक्त करेंगे या फिर आपके कर्म आपको फिर से बेड़ियों में डालेंगे। तो आपका 10th हाउस का लॉर्ड जब सेकंड में बैठेगा तो जैसे मैंने आपको कहा है, लोगों के साथ बर्ताव करना, बोलना चालना, परिवार की तरह मानना, आश्रय देना, क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, मेरा क्या है, कुछ नहीं, और मेरा क्या है, सब मेरे हैं, ये वाली प्रवृत्ति रखना। कई बार 10th हाउस का लॉर्ड जब सेकंड में बैठता है और अच्छी कंडीशन में नहीं होता है तो आदमी को घर परिवार के लिए बड़ी जिम्मेदारियां उठानी पड़ती हैं, बड़ा संघर्ष करना पड़ता है। चाइल्डहुड बहुत प्रॉब्लमैटिक बीतता है उसका। शुरुआत दिन से परिवार के लिए उसको काम करना पड़ जाता है, बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज परिवार के लिए उठानी पड़ जाती हैं। परिवार में वो मुखिया बन जाता है, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, उसको बड़ी जिम्मेदारी कई बार उठानी पड़ जाती है अगर और चार्ट पत्रिका में नहीं सही है। पैसा बहुत हार्ड तरीके से आता है, बहुत धीरे धीरे जीवन में राइज होती है, मिडिल एज के बाद राइज होती है, बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है। पैसा खर्चा करना या परिवार के लिए बहुत उसको धीरे धीरे उसको इकट्ठा होता है या बड़े जतन करने पड़ते हैं इस चीज़ के लिए। 10th हाउस का लॉर्ड जब सेकंड में बैठा होता है, लेकिन हाँ, किसी न किसी प्रकार की स्किल, टैलेंट उनको अवश्य एक्वायर करना चाहिए जिससे कि वो अपने आप को अपग्रेड या अपनी वृद्धि कर सकते हैं। जब 10th हाउस का लॉर्ड जब सेकंड में बैठता है, फिर अपने कर्मों द्वारा 10th हाउस का लॉर्ड क्योंकि कर्म को दर्शाता है, अब सेकंड में बैठता है, वो मारक स्थान है, वो मैंने आपको बताया। अब अपने कर्मों द्वारा पता चला परिवार को और स्वयं को सबको ले डूबे, पतन का कारण बन गए भाई वहाँ पे। ये भी स्थितियाँ उत्पन्न हो सकती हैं। देखिए 10th हाउस का lord जब थर्ड में बैठता है तो अब हमारा जो कर्मा है इन्वॉल्व हो जाता है थर्ड हाउस की चीज़ों के साथ। हो सकता है फॉरेन से रिलेटेड कोई काम हो, फॉरेन की कंपनीज में काम कर रहे हैं, कोई राइटिंग, कोई आईटी, कोई कम्युनिकेशन, कोई ट्रांसपोर्ट, कोई एथलीट, कोई स्पोर्ट्स, कोई अकाउंट्स, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड काम कर रहे हैं। कोई रेलवे में है, कोई पोस्ट ऑफिस में, थर्ड हाउस कम्युनिकेशन का है, इसको मत भूलिएगा। आईटी में कोई बिजनेस कर रहा है, कोई स्पोर्ट्स में है, कोई सोल्जर है, क्योंकि थर्ड हाउस का कारक प्लैनेट मार्स भी है। तो अगर 10th हाउस का lord थर्ड में बैठेगा तो वो ये सारे प्रोफेशंस भी उठा सकता है। स्टॉक्स, बैंक्स, किसी भी प्रकार का एथलेटिज्म उसमें हो सकता है, किसी क्रिएटिविटी, राइटिंग, जो हमारा आईटी सेक्टर है, फॉरेन से रिलेटेड काम है, कोई ब्रोकरेज है, किसी भी प्रकार का आदमी कहता है ना कि भाई हम ये वाला काम कर ले, मार्केटिंग का, सेल्स का, ब्रोकरेज का, मीडिया का, जर्नलिज्म, मास कम्युनिकेशन, ये सब थर्ड हाउस के डोमेन है। जो तो, तो 10th हाउस का lord जब थर्ड में बैठेगा तो इन सारी चीज़ों की तरफ हमको प्रवृत्ति प्रदान करेगा। कई बार भाई, कई बार मित्र हमको बहुत मदद करते हैं हमारे कर्मों को स्टैंड करने में, लेकिन ये आवश्यक नहीं है, ये बात याद रखिए। कई बार यहाँ पे 10th हाउस का lord जब थर्ड में बैठता है तो अपने से देखिए वो छठे होता है, तो वो ये बताता है कई बार हमको जो है वो ऐसे कामों को कई बार चुनना चाहिए जो एक कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे होते हैं, आज हैं कल ख़त्म, इस प्रकार का कोई काम होता है ना, हमको ये प्रोजेक्ट करना है, हमको ये वाला कॉन्ट्रैक्ट मिलना है, कोई मकान बनाने में लगा हुआ है उदाहरण के तौर पर, 10th हाउस का lord थर्ड में बैठा है, अब वो एक मकान बनाता है, ख़त्म हो गया, फिर फिर वो दूसरे प्रोजेक्ट में चला जाता है। तो कहीं कुछ इस प्रकार के काम भी उनको पकड़ने चाहिए जो उनको बदलते रहीं चीज़ों को। अदरवाइज क्या होता है कि कई बार कई लोगों के लिए काम छूटते रहते हैं, उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है ये। तो उस प्रकार के काम ही चुनो जो आपको बीच बीच में ब्रेक देते रहें, इस प्रकार का आपका काम है ना। अब 10th हाउस का lord जब थर्ड में बैठता है तो ऐसा व्यक्ति अपने डिटर्मिनेशन, विल पावर, अपने करेज से, अपनी ताकत से, कंपटीशन से, हार्ड वर्क से जीवन में बहुत कुछ बना सकता है। यहाँ पे आदमी, यहाँ पे ऐसा व्यक्ति कुछ बहुत बड़ा स्पेसिफिक, बहुत बड़ा इन्फ्लुएंशियल कुछ करना चाहता है अपने जीवन में जब 10th हाउस का lord थर्ड में बैठता है। हाँ, यहाँ पे वो 10th हाउस का lord थर्ड में कितना कंफर्टेबल है, यहाँ पे थर्ड हाउस का आगे से lord हमारे पत्रिका में कैसा है, मंगल कैसा है हमारी चार्ट में, वो तय करेगा कि हमारे 10th हाउस का lord वो तय करेगा कि 10th हाउस का लॉर्ड हमारा थर्ड में बैठ के कितना फ़ायदा करने वाला है। हाँ, कई लोग एजुकेशन से संबंधित भी होते हैं, धर्म से संबंधित भी होते हैं, फॉरेन से संबंधित भी होते हैं, पिता से संबंधित काम भी देखते हैं। क्यों? क्योंकि अगर 10th हाउस का लॉर्ड थर्ड में बैठेगा तो फिर वहाँ थर्ड से सीधे वो नाइन्थ को देखेगा, तो नाइन्थ हाउस के भी जितने काम हैं वो अवश्य कर सकते हैं। देखिए, काम को समझने के लिए, परखने के लिए बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं, तब हम एक निष्कर्ष पे पहुंच सकते हैं कि हाँ भाई, ये पांच काम ऐसे हैं जिनके लिए हम बने हैं, हम ये करेंगे तो हमको उसमें फ़ायदा प्राप्त हो जाएगा। तो अब जैसे 10th हाउस का लॉर्ड थर्ड में बैठा है, अब कोई आदमी कह रहा है लेकिन यहाँ पे तो हमें बताया नहीं कि हम टीचर हैं या गुरु हैं या हम किसी प्रकार के फिलॉसफी में या फॉरेन से रिलेटेड किसी प्रकार का कोई काम कर रहे हैं, जबकि फॉरेन से मैंने बताया है। लेकिन अब क्योंकि वो वहाँ देख रहा है नाइन्थ हाउस में, तो कहीं लॉ से रिलेटेड, क्योंकि ninth house is related to law also, क्योंकि काल पुरुष की कुंडली में ये धनु राशि पड़ती है यहाँ बृहस्पति महाराज की, तो एक नेचुरल हो जाता है। या सरकार से भी पड़ती है नाइन्थ हाउस जो है। अब व्यक्ति कहे कि 10th हाउस का लॉर्ड थर्ड में बैठा है, हम गवर्नमेंट सर्वेंट है, ये कैसे हो गया? अरे भाई, तो वो नाइन्थ को देख रहा है, तो भाग्य के आप भाग्य की वजह से, क्योंकि नाइन्थ हाउस भी हमको पद, पोजीशन, गवर्नमेंट, सरकार, पब्लिक डोमेन, इन सारी चीज़ों की ओर वो ले जाता है, हमको एक अथॉरिटी शो करता है ना नाइन्थ हाउस, हमारे ज्ञान की वजह से, हमारी सुपीरियॉरिटी की वजह से, क्योंकि ये हायर माइंड है, तो आपके पास हायर माइंड है, आपके पास भाग्य है, आप सरकारी सेवा में चले गए, वो ये भी शो कर सकता है। 10th हाउस का लॉर्ड थर्ड में बैठा हुआ है और अगर वहाँ पे देखिए वो कंफर्टेबल नहीं है, तो कई बार हमको काम में स्टैंड होने में, अपनी डिटर्मिनेशन, विल पावर, करेज, लोगों के साथ कोऑर्डिनेशन में, लोगों के साथ तालमेल, सामंजस्य बैठाने में, अपने भाई बंधुओं के साथ, रिलेटिव फ्रेंड्स के साथ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। यहाँ पे हमको अपना स्टैमिना, अपना अपना करेज, अपनी वेलर, अपनी दृढ़ शक्ति, इच्छा शक्ति, मानसिक शक्ति बना के रखनी पड़ती है। वजह क्योंकि बहुत फिकल माइंड होता है, हम ये कर लें, हम ये कर लें, ये कर लें, ये वाली स्थिति भी होती है। तो हमको कौन से काम में डटे रहना है, कौन सा काम करना है, ये यहाँ पे जानना भी ज़रूरी है और उसी के साथ अपनी हेल्थ को भी अच्छा रखना है, अपना स्टैमिना बिल्डअप करना है, किसी ना किसी प्रकार से अपने आप को मजबूत रखना है यहाँ पे, क्योंकि थर्ड हाउस एक उपचय स्थान है। 10th हाउस का लॉर्ड जब थर्ड में जाता है तो ये अवश्य बताता है कि हार्ड वर्क के द्वारा, परसेवरेंस के द्वारा आप अपने काम में वृद्धि कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपके पास हौसला होना चाहिए, हिम्मत होनी चाहिए, बल होना चाहिए, मजबूती होनी चाहिए, मानसिक दृढ़ता भी और शारीरिक दक्षता भी, तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। आप कोई स्पोर्ट्समैन है, कोई एथलीट है, कोई किसी भी प्रकार के ऐसे कामों में जाना चाहते हैं, सोल्जर, एनडीए, पुलिस, वो ये भी शो करता है, लेकिन उसके लिए आपको अपना मजबूत बने रहना बहुत आवश्यक है। यहाँ पे बड़ा <coughs> यहाँ पे बहुत फास्ट थिंकर होता है, बहुत हेस्टी होता है और बहुत अनसर्टेन होता है। ये काम करें, वो काम करें, कहाँ जाएं, कैसे करें, ये सारी चीज़ें बहुत होती हैं, डील करनी होती है। यहाँ पे बहुत मटेरियलिस्टिक डिज़ायर्स होती हैं, वृद्धि करना, पैसा, एक ऊंचाई पे जाना, एक अपने लिए नाम करना, अपने बल पे कुछ कर जाना, क्योंकि थर्ड हाउस क्या है, अपने हाथों का है ना। तो 10th हाउस का लॉर्ड जब थर्ड में बैठता है तो आदमी बड़ी मेहनत से, बड़ी मशक्क़त से, बड़े कॉम्पिटिटिव स्पिरिट से, हर प्रकार की परेशानियां सह के अपने हाथ के द्वारा जो अचीवमेंट प्राप्त करता है वो उसके लिए एक अलग तरीके का एक उसको एक हाईनेस देता है जीवन में। 10th हाउस का लॉर्ड जब थर्ड में बैठा होता है, ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में अपने आप को अपग्रेड करते रहना चाहिए। स्किल, टैलेंट्स क्या आता है, किस प्रकार से बात करनी है, कैसे हमें कनेक्शन बनाने हैं लोगों के साथ, कैसा हमें कोऑर्डिनेट करना है लोगों के साथ, किस प्रकार की हमारी सोच है काम को लेके, हमारी प्रवृत्ति क्या है यहाँ पे। क्योंकि थर्ड हाउस क्या होता है, हमारे लोअर और हायर माइंड का होता है। लोअर माइंड हमको हर प्रकार के गलत काम करने की प्रवृत्ति देता है और हायर माइंड हमको मुक्त करवा देता है। <clears throat> तो हमको हर प्रकार की मटेरियलिस्टिक डिज़ायर तो देगा, क्योंकि थर्ड क्या है, काम त्रिकोण है। अब काम के द्वारा आप हर प्रकार की डिज़ायर्स को पूरा करना चाहते हैं, वो अच्छी बात है, लेकिन वो डिज़ायर्स अगर धर्म की राह पे हैं, क्योंकि फिर मत भूलिएगा कि 10th हाउस का लॉर्ड के पास सबसे बड़ा धर्म भी है और सबसे बड़ा अधर्म भी है। पोजीशन, पद, पदवी, अथॉरिटी पाने के बाद वो एरोगेंट भी हो सकता है या उससे अपने आप को निखार भी सकता है। तो जब यहाँ 10th हाउस का लॉर्ड थर्ड में बैठे तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आदमी यहाँ पे एरोगेंस, लड़ाई झगड़ा या काम के द्वारा अपने मोटिव्स हल करना, लड़ाई झगड़ा कर लेना, भाइयों से, फ्रेंड से, रिलेटिव से विमुख हो जाना, उनसे अलग हो जाना, कई बार ऐसा भी हो सकता है। और कई बार कई कारणवश ये हमारे पतन का कारण भी बन सकते हैं। हम इन्हीं चीज़ों में उलझे रह सकते हैं, कैसे बात करें, किससे बात करें, बात करनी नहीं आ पा रही है। कई बार लोगों के साथ बात बिल्कुल ख़त्म हो जाती है जिनके साथ होती है। कई बार हमारी अपनी फादर के साथ, भाइयों के साथ बड़ा हम एंटी हो जाते हैं यहाँ पे कई चीज़ों के। जब 10th हाउस का लॉर्ड थर्ड में बैठेगा और अगर वो गलत रिजल्ट दे रहा है या आपको गलत कर्मा की तरफ वो वो प्रेरित कर रहा है, माइंड बहुत अच्छा होता है, टेक्निकल बेंड होता है, एजुकेशन, कोई स्किल, कोई टैलेंट होता है, अपग्रेड करते रहना चाहिए जिससे कि आप अपने जीवन में अपने कर्म पथ पे चलते रहें।
10th हाउस का लॉर्ड जब थर्ड में बैठा होता है तो ऐसा व्यक्ति टैक्टफुल होता है, डिप्लोमेटिक होता है, थोड़ा सा मिस्टिकल होता है अपने जीवन में, चीज़ों को, नित्य नई चीज़ों को सीखने वाला, करने वाला, हाँ ये कर लें वो कर लें, इस प्रकार की भी प्रवृत्ति होती है। और अगर 10th हाउस का लॉर्ड थर्ड में सही तरीके से काम नहीं कर रहा है तो ऐसा आदमी सदैव चीज़ों को पकड़ के छोड़ देने वाला होता है। और अगर 10th हाउस का लॉर्ड थर्ड में होता है तो जो काम हाथ में लेते हैं उसको पूरा करके ही दम लेते हैं, अदरवाइज सौ काम पकड़ के छोड़ देते हैं, उनसे नहीं हो पाता, गलत डिसीजन ले लेते हैं, बेवकूफ़ी वाले काम, मूर्खतापूर्ण काम जो है, मूर्खतापूर्ण वाली बातें उनके जीवन में ऐसी हो जाती हैं, उनके द्वारा ऐसी हो जाती हैं जिससे वो अपना आगे आने वाला कल खराब कर लेते हैं। क्योंकि थर्ड हाउस क्या है, हमारी डिजायर्स का है, हमारी कामनाओं का है, उसी से हम बनते हैं, वही हमारा पहला स्टेप है। तो जब कर्म का स्वामी 10th हाउस का लॉर्ड जब थर्ड में बैठता है तो हमारी कामनाएं शुद्ध होनी चाहिए। कहते हैं ना, बेस या नींव अच्छा होना चाहिए, पढ़ाई, स्किल, टैलेंट, अपग्रेडेशन, धर्म, इन चीज़ों में होना चाहिए। तीसरा स्थान श्रवण का है। आप क्या चीज़ सुन रहे हैं, आप काम की बातें सुन रहे हैं। 10th हाउस का लॉर्ड क्या है, काम इन द सेंस के प्रोफेशन, करियर जो हमको आगे की तरफ ले जाएगा। आप अपने काम की बात सुनते भी हैं या आप उसको एक कान से सुना और दूसरे कान से आपने निकाल दिया, या आपको सुननी ही नहीं है अच्छी बातें, अपनी ही करनी है, अपनी ही चलानी है। यहाँ पे एक्सीडेंट, चोट चपेट, काम में, ट्रैवलिंग के दौरान हमेशा बच के रहिए। अगर आप ट्रैवलिंग वाले किसी काम में नहीं भी हैं तो भी आपका माइंड हमेशा ट्रैवल करता रहता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे माइंड ट्रैवल से तो तेज़ या ज़्यादा कुछ भी नहीं है। तो जब 10th हाउस का लॉर्ड थर्ड में बैठता है तो ऐसे आदमी का काम इन्वॉल्व हो सकता है या इन्वॉल्व होना चाहिए कुछ ऐसे कामों में जो उसको कई प्रकार के दृश्य जीवन में या कई प्रकार की दुनिया की सैर करा दे। यहाँ पे बैठा बैठा वो राइटर है तो वो कुछ भी सोच सकता है। कहने का मतलब ये है। <clears throat> दूसरी बात, 10th हाउस का लॉर्ड जब थर्ड में बैठा है तो वो ये आपको बताता है कि भाई अच्छी मोटिवेशन, डिटर्मिनेशन आपकी सक्सेस का एक नींव यहाँ रखती हैं। क्या सोचते हैं, अच्छा बुरा भला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये आपका कर्मा है। आप ये डिसाइड, 10th हाउस का लॉर्ड थर्ड में बैठता है, ये डिसाइड करेगा आपकी सोच कैसी है, आपकी वृत्ति कैसी है आपके जीवन में। आप हमेशा चार्ज्ड अप रहते हैं, मोटिवेटेड रहते हैं, दूसरों को मोटिवेट करते हैं, दूसरों के साथ अच्छा संबंध बना के रखते हैं, मित्रवत व्यवहार करते हैं लोगों के साथ, आप जीवन में कनेक्शन बना के चलते हैं लोगों के साथ। ये आपका 10th हाउस का लॉर्ड थर्ड में जब बैठा हुआ बता रहा है, परिश्रम, हार्डवर्क करने से पीछे नहीं रहते, कंपटीशन से डरते नहीं हैं, उसके बाद भी आप कोऑर्डिनेशन, साथ में आके काम करना, लोगों के साथ फ्रेंडली रहना, उसके बावजूद भी आपकी ये वृत्ति बनी हुई है, ये आपका कर्मा है, तो आप टेस्ट में पास हो गए। अब कई बार क्या होता है, आदमी 10th हाउस का लॉर्ड जब थर्ड में बैठा है तो एकाकी हो जाता है, अकेला हो जाता है, या वो सोचता है मैं किसी के साथ कुछ शेयर ना करूँ, किसी के साथ कुछ ना बांटूं, मेरी कोऑर्डिनेशन बहुत स्किल्स ख़राब है, लोगों के साथ, भाई बंधुओं के साथ चीज़ें बहुत ख़राब हो रही हैं यहाँ पे उन्हीं चीज़ों की वजह से। और असली कर्म क्या है? असली कर्म यही है कि खुद तो मोटिवेटेड रहिए, दूसरे को मोटिवेट करिए, दूसरों को आप किस प्रकार से इन्फ्लुएंस कर पाते हैं, क्या सुन रहे हैं, बड़ों की सीख सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं, धर्म का सहारा ले रहे हैं। 10th हाउस का लॉर्ड थर्ड में बैठा है, कहाँ देखता है? आपके 9th हाउस को। तो वो ये बताता है धर्म का, ज्ञान का, पिता का, गुरु का साथ लेना, ले लेना, सजेशन ले लेना, सहारा ले लेना बहुत उत्तम यहाँ पे आपके लिए रहता है। अनकंट्रोलेबल डिजायर कर्म को लेके रखना, 10th हाउस का लॉर्ड जब थर्ड में बैठता है, मैं नहीं कहता हूं कि खराब बात है, होनी चाहिए डिजायर्स व्यक्ति को आगे बढ़ने के लिए, लेकिन अनकंट्रोल्ड डिजायर्स आपको पतन की तरफ ले जाएंगी या हमेशा आपको इंगेज रखेंगी एक के बाद एक व्यथा में, और आप, आपके जीवन में आपको चैन नहीं मिलेगा। 10th हाउस का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठता है, देखिए ये भी अच्छी कंडीशन है, एक केंद्र स्थान का स्वामी दूसरे केंद्र में आके बैठता है, तो यहाँ पे व्यक्ति बड़ा वर्सेटाइल होता है, बड़ा नॉलेजेबल होता है, बहुत इंटेलिजेंट होता है, जेनरोसिटी के लिए जाना जाता है। 10th हाउस का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठता है तो किसी प्रकार के कोई गहरे काम, फोर्थ हाउस क्या है? हमारे इमोशंस का है, हमारे अंदर की दुनिया का है फोर्थ हाउस, और 10th हाउस आप कह सकते हैं कि हमारा एक बाहर की दुनिया का है। <clears throat> लेकिन जब ये दोनों मिलते हैं तो ऐसा व्यक्ति कोई ऐसा काम कर सकता है, कोई गुरु है, कोई एस्ट्रोलॉजर है, कोई साइकोलॉजिस्ट है, कोई रियल इस्टेट में काम कर रहा है, कोई गवर्नमेंट में काम कर रहा है, कोई ब्यूरोक्रेसी में काम कर रहा है, क्योंकि वो सब बनता है। क्योंकि फोर्थ हाउस से फोर्थ हाउस में बैठ के जो 10th हाउस का लॉर्ड है <clears throat> वो 10th को देखता है, तो एक प्रकार से हमको एज प्रदान करता है। कोई ट्रांसपोर्ट में है, कोई इंटीरियर्स में है, कोई रियल इस्टेट में है, कोई कंस्ट्रक्शन लाइन में है, कोई पढ़ाई लिखाई एजुकेटर है, कोई गुरु है, कोई, कोई धर्म से संबंधित काम कर रहा है, कोई होटल लाइन में काम कर रहा है। फोर्थ हाउस क्या है? सिक्योरिटी का, सेफ्टी का, आनंद का, सुख का, और ये सारे काम हमारे होटल से भी रिलेटेड है। अब 10th हाउस का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठेगा तो हम उस प्रकार के भी काम कर सकते हैं। जो भी काम करे इसको अंदर से वो काम को उसमें आनंद आना चाहिए। ऐसा काम जो कि जहां पे भी बैठा हुआ कर रहा है उसको एक नाम मिले, उसको एक फेमस हो वो अपने अंदर से, वो ऐसा काम करना चाहता है जो जीवन में बाहर भी रिफ्लेक्ट हो, चाहे वो घर में बैठा हुआ काम करेगा अपने। कई लोग घर में बैठ के चयन करेंगे कि मैं ऐसा काम कर लूं जो मुझे एक होमली एटमॉस्फेयर रहे, मैं घर में वर्क फ्रॉम होम का आजकल तो चलन भी हो गया, तो यही वाली पद्धति उस चीज़ के साथ भी आती है जब 10th हाउस का लॉर्ड फोर्थ में बैठा होता है। परंतु यहाँ पे बैठा हुआ 10th हाउस का लॉर्ड फोर्थ में ये बताता है कि पूरी दुनिया जहान की उनको नॉलेज भी होनी चाहिए, उनका नाम भी होना चाहिए, यश भी होना चाहिए, उनको हर प्रकार का रिवॉर्ड अवार्ड भी उनको प्राप्त होना चाहिए कि मतलब बाहर की दुनिया से कनेक्शन नहीं है, घर में बैठे बैठे अपने अंदर बैठे बैठे पूरे संसार के कार्यों को समेटे हुए, नॉलेज को, ज्ञान को समेटे हुए और बाहर उसको रिफ्लेक्ट भी कर रहे हैं। यहाँ पे 10th हाउस का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठता है, अगर हमारा मन मुताबिक काम नहीं मिला या हमने काम को सीरियसली नहीं देखा तो आप ये भी समझ लीजिए ऐसा व्यक्ति फेल भी होता रहता है, क्योंकि 10th हाउस का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठेगा तो अपने से सातवें में होगा। तो यहाँ पे वर्क का खात्मा, फिनिश, तय ना हो पाना, स्टैंड ना हो पाना, लॉसेज होना काम के कई बार शो होता है। यहाँ पे अपने पूर्व पुण्यों की वजह से यहाँ पे आदमी को अच्छी एजुकेशन, अच्छा घर, परिवार, घर, प्रॉपर्टी सब कुछ प्राप्त होता है। अपने द्वारा भी वो सब कुछ कर लेता है अपने हाथों द्वारा, लेकिन उसको पूर्व से रिलेटेड कई प्रकार की अच्छी शिक्षा, ज्ञान प्राप्त होती है। अब 10th हाउस का लॉर्ड फोर्थ में बैठा है, माता जी काम करने वाली हो सकती हैं, उनसे बहुत बड़ा सपोर्ट आपको प्राप्त हो सकता है। यहाँ पे मैं एक बात अवश्य क्लियर कर दूं, 10th हाउस का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठेगा तो काम हमारे समझ का, हमारे अच्छे से, हमारे पास ताजमहल चल के चला आए इमाम हमारे पास ताजमहल चल के चला आए, हम दुनिया में खुद प्राइम मिनिस्टर बन जाएं, इंग्लैंड के फलानी चीज़ बन जाए, नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए <clears throat> यहाँ पे मेहनत करनी पड़ेगी, इमोशनल ड्रामा से बाहर आना पड़ेगा। यहाँ पे कर्म क्या है, देखिए 10th हाउस का लॉर्ड फोर्थ में बैठा है, आपके लिए क्रियमान कर्मा क्या बता रहा है, हृदय से पवित्र रहिए, शुद्ध रहिए, धार्मिक रहिए, मोक्ष के लिए जतन करिए, अपना मन सुंदर रखिए, स्वच्छ रखिए, किसी प्रकार की कलुषता किसी के लिए मत रखिए। ये एक चीज वो बताता है जो कि आपके काम पे भी वो असर डालेगी। लेकिन अगर हम रियलिस्टिक काम की बात करें, भाई दुनिया में आए हैं तो हमको खाना पीना भी तो खाना पड़ेगा ना, हमको घर भी चलाना है, परिवार भी चलाना है अपना। तो 10th हाउस का लॉर्ड जब फोर्थ में आके बैठता है तो देखिए सीधी सी बात यहाँ ये है, हार्ड वर्क करना पड़ता है। यहाँ ये नहीं है कि हमें आसानी से चीज़ें मिल जाएं, आराम से मिल जाए, मन मुताबिक है, बढ़िया हमें काम मिल जाए और हम उसमें बड़े प्रसन्न हो रहे हैं। भाई इसमें बहुत हार्ड वर्क करनी पड़ेगी, आपको जीवन में तय करना पड़ेगा क्या काम करना है, कौन सी चीज़ करनी है, स्किल अर्जित करनी पड़ेगी, अपने आप को उसमें लगाए रखना पड़ेगा, जी तोड़ मेहनत करते रहना पड़ेगा, तब आप उस पोजीशन में पहुंच पाएंगे। तो 10th हाउस का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठता है तो ऐसा व्यक्ति बहुत क्लेवर होता है, समझदार होता है, कोई ना कोई टैलेंट, क्रिएटिव टैलेंट उनके पास हो सकता है, धर्म का, सत्य का, कोई प्रभु से प्रेम का उनके अंदर नेचुरल विकास हो सकता है जी, वो उदय हो सकता है। अब की बार उनके पूर्व पुण्य उनको जीवन में धर्म की तरफ धकेल दें, अच्छाई की तरफ धकेल दें, ये भी देखिए यहाँ पे हो सकता है। और कई लोग ये महसूस भी करेंगे, वो मुझे अवश्य कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कई बार 10th हाउस का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठता है तो वो स्पिरिचुअलिटी से की तरफ, धर्म की तरफ, ज्ञान की तरफ, गूढ़ता की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षित होते हैं। 10th हाउस का लॉर्ड फोर्थ में बैठता है, ये व्यक्ति को बहुत गहराई से बहुत अंदर तक हर प्रकार के नॉलेज, ज्ञान, इनको हर प्रकार की नॉलेज है। यहाँ इनको आर्ट के बारे में भी कुछ पता है, यहाँ इनको लॉ के बारे में भी कुछ पता है, ज्ञान के बारे में, धर्म के बारे में, हर प्रकार की चीज़ों के बारे में इनको कुछ ना कुछ सब पता है। मदर से बहुत सपोर्ट रहता है, मदर हमेशा पुश करती रहती हैं, घर परिवार का जो माहौल है वो पुश करता रहता है काम के लिए, और कई बार उसका सहारा लेके आदमी आगे बढ़ता है, वहाँ से रिसोर्सेज प्राप्त करता है, और कई बार उसके सहारे ही जीवन यापन करता रहता है। 10th हाउस का लॉर्ड फोर्थ में, <clears throat> घर परिवार के पास बहुत कुछ था, उसी से हमारा जीवन यापन हो गया। ऐसा होता है। 10th हाउस का लॉर्ड फोर्थ में बैठा है, ऐसा आदमी बहुत सिद्ध, बहुत योगी, एस्ट्रोलॉजी, गूढ़ता, किसी प्रकार का साइकिक, आप ये सोच लीजिए साइकोलॉजिकल बहुत ज़्यादा इवॉल्व हुए व्यक्ति, जैसे कहा ना घर बैठे बैठे दुनिया में हर प्रकार का हाल जान लेते हैं, इंट्यूटिव बहुत ज़्यादा होता है अपने जीवन में, शुरुआत से थोड़ा पृथक, काम के लिए सीरियस नहीं कहूँगा, क्योंकि 10th हाउस का लॉर्ड जब फोर्थ में बैठता है तो यहाँ पे थोड़ा जिसको कहा जाता है ना वो मुलायमता, वो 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 जिसको कहा जाता है पैम्परिंग वाली बात आ जाती है, तो काम में बड़े सशक्त नहीं होते हैं कि नहीं। इसीलिए मैंने कहा कि वो इमोशनल एंगल त्यागना पड़ता है अगर काम में आगे बढ़ना है। नाम तो चाहिए, पैसा भी चाहिए, अथॉरिटी भी चाहिए, पोजीशन भी चाहिए, सब कुछ चाहिए। यहाँ पे बैठे हुए उनको सुख, आराम, घर, घोड़ा, गाड़ी सब चाहिए, लेकिन काम इतना हमें नहीं करना है या काम हम उस प्रकार से नहीं करेंगे। नहीं, आपको समझना पड़ेगा आपका रास्ता कौन है, उसके ऊपर काम करके पहुंच जाइए, उसके बाद अपना जीवन जीने की आप जतन करते रहिए। 10th हाउस का लॉर्ड फोर्थ में बैठा है, पवित्र हृदय, शुद्ध हृदय, अपनी वासनाओं के लिए किए गए कर्म, छुपे हुए कर्म कोई भी ऐसे हों, वो आपको पतन के रास्ते की तरफ ले जाएंगे। 10th हाउस का लॉर्ड फोर्थ में बैठा है। एक उदाहरण, आप काम करने जा रहे हैं, आप काम करते हैं किसी भी जगह आप काम कर रहे हैं, मान लीजिए आप कोई टॉप एग्जीक्यूटिव पे काम कर रहे हैं, अब आपका मन हो रहा है कि यहाँ पे इस समय अब आपका मन हो रहा है कि अरे अब हम पिक्चर जाएं, मौज मस्ती करें, दोस्तों के साथ बड़ा आनंद लें, अपना खाए पिए, मौज करें। अब आपका काम है, आपको काम में डिटेलिंग होना है, अरे ठीक है फिर देख लिया जाएगा, हो जाएगा, चले गए, अब काम को इम्पोर्टेंस नहीं दी। यहाँ पे ये चीज़ें आपके पतन का कारण बनेंगी और फिर ये आपके व्यक्तित्व को भी खराब करेंगी, आपके काम को भी खराब करेंगी। मन को मत हावी होने दीजिए काम पे। हाँ, मन वाला काम कर सकते हैं कि हाँ हमको ये वाले काम पसंद है, हमको वो वाला काम नहीं पसंद है। हम जिस काम में रम गए तब तो क्या बात है, पूरी दुनिया पूरा संसार आपको जानेगा, वो एक अच्छी बात है। लेकिन ऐसा नहीं है, मन बीच में ले आइए काम के ना, काम काम है भाई। हमको अगर प्रोफेशन, करियर स्टैंड होना है, अपने घर परिवार को चलाना है, तो हमको सीरियस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रिस्पॉन्सिबिलिटी समझना बहुत ज़रूरी है भाई। कई बार हमको दुख होंगे, कई बार हमको अपने आप को हार्ड करना पड़ेगा, कई बार रिस्पॉन्सिबिलिटी उठानी पड़ेगी, आप भाग नहीं सकते, हर समय आराम नहीं मिलेगा आपको। ये ये बात आपको याद रखनी चाहिए। कई लोग एकांत में काम करना चाहते हैं, अकेले काम करना चाहते हैं, लगे हुए हैं, घंटों लगे हुए हैं, अट्ठारह घंटे काम कर रहे हैं अकेले में, यहाँ पे बैठे, और टेंथ हाउस का लॉर्ड फोर्थ में कोई बड़ी प्रसिद्धि मिल गई, नाम हो गया, काम हो गया, हम्बल बने रहो, शुद्ध बने रहो। कई ऐसे लोग होते हैं, नहीं हमको पदवी पोजीशन मिल गई, अरे आप तो भाई फलाने साहब वो हैं, आप तो आचार्य हैं, आप तो ये हैं। वो आदमी अंदर से सुन सब रहा है, टेंथ हाउस का लॉर्ड फोर्थ में बैठा है और वो अंदर से ये कह रहा है राधा रानी हमको इस चक्करों में मत डालना, हम जैसे जो काम कर रहे हैं हमें वो बस चुपचाप करते रहने दो, हमें ये सारी चीज़ें अपने माथे पे मूड पे बैठानी नहीं है सर पे कि हम आप अपने ऊपर ये ओढ़ लें ये पदवियाँ और उसके बाद हम अपना दिमाग ख़राब कर लें, हम अपने हृदय को हम अपने हृदय को जो है कुलुषित कर लें इन सारी बातों को लेके, वो उनसे वो पृथक रहता है। यहाँ पे कई बार इमोशनली अपने आप को सेटअप ना कर पाना किसी कार्य करने के लिए, चिंता करते रहना, काम के लिए बहुत ज़्यादा सोचना, बहुत ज़्यादा नरम व्यवहार रखना अपने ही साथ काम को लेके। अरे भाई अब टेंथ हाउस के लॉर्ड फोर्थ में बैठा, अपने आप को चार झापड़ मारिए और काम पे चलिए। ये काम करना, दस प्रकार के काम चुनेंगे, हमें ये काम नहीं करना, वो काम नहीं करना, यहाँ ये पसंद नहीं आ रहा, वो हमारे मन मुताबिक काम नहीं, अरे जो मन मुताबिक काम है उसको तय करो और उस रास्ते पे चलते रहो। अदरवाइज क्या होता है, जैसे मैंने आपको पहले बताया, काम का पतन, काम हो नहीं पा रहा, घर में बैठे हुए हैं, अच्छा खासा नॉलेज है, ज्ञान है, पीएचडी है, स्कॉलर हैं, कहीं कुछ कर ही नहीं पा रहे हैं उस चीज़ की वजह से। तो कई बार लोगों के साथ ये वाली पोजीशन भी आती है ना, तो अपने आप को यहाँ पे झंझोड़ झंझोड़ना पड़ता है। यहाँ पे इमोशनली मोटिवेटेड होना इनका बहुत ज़रूरी है। जब टेंथ हाउस का लॉर्ड फोर्थ में बैठे, इमोशनली उस चीज़ को देखना, कार्य को करना, उसके साथ जुड़ना, कोई ऐसा कार्य जो उनको लोगों की मदद करने में, लोगों के साथ कनेक्ट करने में, हृदय से जिसको कहा जाए ना, हम हृदय से उसकी मदद करें। हम डॉक्टर हैं, मान लीजिए कोई आदमी डॉक्टर है, दूसरे आदमी को उसने इलाज किया, सब किया, टेंथ हाउस का लॉर्ड फोर्थ में बैठा, अब वो कह रहा है देखो कितना ये आदमी दुखी था, प्रभु ने मेरे द्वारा इसका ये कार्य करवा दिया है, अब बड़ी कृपा है राधा रानी की जो ये आदमी अब थोड़ा सुखी होगा, इसको आनंद मिलेगा, इसको चैन आएगा। ये चीज़ उनको बहुत हाई करती है। तो जब टेंथ हाउस का लॉर्ड फोर्थ में बैठा हो, ये प्रवृत्ति, ये वाली चीज़ ममता से जुड़ के किसी काम से इमोशनली अपने अंदर आपको जोड़ के तब किसी काम को करेंगे, आहा, मोक्ष की प्राप्ति यही आपको हो जाएगी। टेंथ हाउस का लॉर्ड जब <clears throat> फिफ्थ हाउस में बैठा हो तो अपने इंटेलिजेंट अपने स्किल्स, अपने कोई ना कोई जो <clears throat> क्रिएटिव टैलेंट्स होते हैं, नॉलेज, ज्ञान, इसके थ्रू आदमी बहुत ऊपर उठ सकता है। 10th हाउस का लॉर्ड एक केंद्र स्थान का स्वामी जब त्रिकोण में होता है तो बहुत बड़ा राजयोग क्रिएट करता है। 5th हाउस का लॉर्ड भी आपके चार्ट में शुभ स्थिति में बैठा हो तो फिर कहना क्या। ऐसा व्यक्ति 10th हाउस का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठा होता है तो ऐसा व्यक्ति research, occult, philosophy, creative talents, entertainment industry, गहराई, रिसर्च, कोई पी एच डीज हैं, ये कोई ब्यूरोक्रेसी है, कोई I S P C S हैं, गवर्नमेंट जॉब्स हैं, किसी भी प्रकार का इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है, बहुत बड़ा कोई स्पोर्ट्स है, कोई हॉबी थी, उन चीज़ों से रिलेटेड कोई गहराई से जानने वाली चीज़ें हैं, कोई टीचर है, कोई कोच है, कोई एडवाइज़र है, कोई कंसल्टेंट है, इस तरफ के कामों की तरफ वो जा सकते हैं। कोई व्यक्ति, कोई गेमिंग है, कोई स्पेकुलेशंस हैं, स्टॉक्स हैं, मेडिटेशन, प्रेयर्स, फिलॉसफी, ये सारी चीज़ें उनको बहुत अट्रैक्ट करती हैं। 10th हाउस का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठा हो। और कई प्रकार की गवर्नमेंट पोजीशंस भी हैं, पॉलिटिक्स भी इसमें आती है, हाई पोस्ट भी आती हैं। आदमी अपने स्किल्स के द्वारा, मैंने पहले ही कहा है, ज्ञान के द्वारा, नॉलेज के द्वारा, इंटेलेक्ट के द्वारा काफ़ी वृद्धि प्राप्त कर सकता है। बहुत वाइज होता है, स्कॉलरी होता है, पढ़ाई लिखाई में इंटेलिजेंट होता है, हर प्रकार का ज्ञान लेता है, आप यूँ कह दीजिए। और वही ज्ञान उनको बड़े-बड़े पोस्ट, एजुकेशंस, वो टीचिंग फील्ड में भी हो सकता है, बहुत गुरु भी हो सकता है, टीचर हो सकता है किसी भी प्रारूप में। और उसके कई अनुयायी होते हैं, कई फॉलोअर्स भी साथ में होते हैं, उसके काम के द्वारा होते हैं, उसकी अपनी अच्छाइयों के द्वारा होते हैं। तो टेंथ, 10th हाउस का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठता है तो संतान से, मैरिज से, इन सारी चीज़ों से भी हमको वो वृद्धि या आनंद प्रदान करता है। और अगर 10th हाउस का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा है और यहाँ पे उसकी पोजीशन ठीक नहीं है, मेलेफिक प्लैनेट साथ में बैठे हुए हैं, प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, तब जॉब में बहुत फ्रस्ट्रेशंस होती हैं, बहुत रिकग्निशन पाने में कमी होती है, चीज़ें हाथ में आते आते निकल जाती हैं, बहुत ब्लॉकेज, लोग टांग खींचते हैं, हमको जीवन में बहुत जॉब चेंजेस होते हैं, जगह चेंज करनी पड़ती है, हर समय हमको प्रॉब्लम्स होती रहती हैं, काम में, एजुकेशन में बहुत ज़्यादा ब्रेक्स होते हैं, जिस काम को हम करने जाते हैं वो ज़्यादा समय ले लेता है, एक फ्रस्ट्रेशन जन्म लेती है। अगर 10th हाउस का लॉर्ड फिफ्थ में अच्छी तरीके से नहीं रोल प्ले कर रहा है तब आपको ये सारी प्रॉब्लम उठानी पड़ती है। 10th हाउस का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा होता है, बहुत बड़े-बड़े इन्फ्लुएंशियल लोगों के साथ जान पहचान, उनके साथ संबंध, उनके साथ प्रेम हो जाना, कोई बड़ी पर्सनालिटी, कोई बड़े लोग, उनके साथ आपका व्यवहार, आपकी ममता, आपका प्रेम बन जाना यहाँ पे देखा जाता है जब 10th हाउस का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठता है। यहाँ पे बहुत यूनिकनेस होती है, बहुत कई मामलों को लेके बड़े सेलेक्टिव होते हैं ऐसे लोग, बहुत ज़्यादा पढ़ाई लिखाई, इंटेलिजेंट, लॉजिकल तो होते हैं। कई बार चीज़ों को देख के अनदेखा कर देते हैं, वो उनके पतन का कारण बन सकता है। कई बार बहुत स्लो होते हैं, जो उनका मेंटल आउटलुक होता है, इसको यूँ कहा जाए, वो बाहर से बहुत गौर गंभीर जिसको कहा जाए ऐसा प्रतीत होता है जब 10th हाउस का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा हो। और यहाँ पे मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि एक सीरियसनेस नहीं होनी चाहिए, ज़रूर होनी चाहिए हर काम में, जो आप पढ़ाई लिखाई ज्ञान जो भी आप कर रहे हैं, जो आपकी इच्छा है, यहाँ पे आपके पास अच्छी एडवाइजरी कैपेसिटी है। अब आपका यहाँ पे क्रियमान कर्मा क्या है, 10th हाउस का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठा है तो वो ये बताता है आपको कि भाई देखिए, लोगों को सही प्रकार से जीवन में राय दीजिए, एडवाइस दीजिए, आपको कौन से पथ पे जाना है, लोगों को कौन से पथ पे जाना है, क्योंकि फिफ्थ हाउस अच्छे और बुरे डिसीजंस लेने का है जीवन में, लोगों को एडवाइस करने का है कि भाई ये काम सही है, ये काम गलत है, आप ऐसा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। स्वयं के लिए आप क्या चयन कर रहे हैं वो भी बात है कि आप प्रेम करते हैं तो आपके उस प्रेम का अर्थ क्या है। 10th हाउस का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा है, आपका काम करना है एक प्रभु सरीखा डिवाइन लव करना सबके साथ, सब आपकी संतान जैसे हैं, सब आपको उस प्रकार से एक बात है उदाहरण की। फिफ्थ हाउस संतान का होता है। अब हमारे जितने जो रिलेशनशिप हैं, हमारे जो जीवन में संबंध बनेंगे, कईयों के साथ बनेंगे ना, काम में भी, पोजीशन में, प्रोफेशन में, बिजनेस में, कई तरीकों के हमारे बनेंगे, तो हमारा उनके प्रति जो व्यवहार है, जो हमारा कर्मा है, वो कैसा होना चाहिए। जैसा एक पिता का एक पुत्र पे स्नेह होता है, उस प्रकार से हम अगर कार्य करते हैं तो हम अपना कर्मा सही तरीके से कर पाएंगे। वो, वो ये बताता है। 10th हाउस का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठता है, दुनिया की समझ के कैसी है आपको, दुनिया को आप किस एंगल से देखते हैं, ये आपको देखना है कि अब दो एंगल हैं देखने का। 10th हाउस का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा है, अरे दुनिया में तो बिल्कुल सत्यानाशी हो रही है आजकल, ये हो रहा है, वो हो रहा है, ये हो रहा है। एक एस्पेक्ट ये है, 10th हाउस का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा है, और दूसरा एस्पेक्ट क्या है कि नहीं, यहाँ अच्छाई भी है, अच्छे लोग भी हैं, मदद करने वाले लोग भी हैं। एक आप कौन से पर्सपेक्टिव से दुनिया को, समाज को देखना चाहते हैं, क्या डिसीजन लेना चाहते हैं, वो ये भी आपको शो करता है। मेमोरी बहुत शार्प होती है, बहुत क्विक होती है, बहुत स्पिरिचुअल होती है और बहुत लॉन्ग लास्टिंग भी होती है। कई लोगों को 10th हाउस का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठा होता है, बहुत बातें याद रहती हैं, बहुत समय समय की बातें याद रहती हैं। 10th हाउस का लॉर्ड कर्मा से रिलेटेड है, जब वो फिफ्थ हाउस में बैठता है तो वो ये बताता है कि जीवन में आपको कौन प्रकार से कर्म कर्म आ, जीवन में आपको कौन से प्रकार के कर्मा करने हैं और कौन से नहीं करने हैं, राइट और रॉन्ग, ये डिसीजन आपके जीवन में आएगा। हाँ, हम इनके साथ किस प्रकार का व्यवहार करें, हम यहाँ पे किस प्रकार से काम करें, हम इनको जो प्रेम कर रहे हैं वो शुद्धता लिए हुए है या उसमें अशुद्धता है, हमारे अपने सेल्फ इंटरेस्ट हैं, हमें सिर्फ अपनी चीज़ें देख रहे हैं। यहाँ वो चीज़ें बताता है। 10th हाउस का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा है, यहाँ बताता है आप, आपके जो डिपेंडेंट हैं, जो आपके नीचे हैं, जो आपके संतान हैं, आप उनके लिए क्या कर्मा शो कर रहे हैं, क्या देख रहे हैं, वो आपको क्या सीख रहे हैं, आप कल की पौध के लिए क्या तैयारी कर रहे हैं। और फिर कभी 10th हाउस का लॉर्ड फिफ्थ में खराब स्थिति में बैठा है, संतान को प्रॉब्लम एजुकेशन में, मेमोरी में, संतान होने में प्रॉब्लम, प्रेम में, रिलेशनशिप्स में बहुत सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पे हो सकती हैं। ये कर्मा आपको बहुत उलझा के रख सकता है। यहाँ आप चीट हो सकते हैं, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम हो सकती हैं, सडन नौकरी जाना, सडन रिलेशनशिप्स टूटना। 10th हाउस का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठता है तो कई कई बार इस प्रकार की भी होती हैं। कई बार 10th हाउस का लॉर्ड फिफ्थ में बैठता होता है, स्टॉक से, गैम्बलिंग से, लॉटरी से, इनहेरिटेंस से बहुत बड़ी मलकियत प्राप्त होती है। 10th हाउस का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठा होता है तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में कई बार जो सोशल सर्किल होता है वो बहुत लिमिटेड होता है, या कई बार वो धोखा दे देता है, या कई बार वो साथ नहीं आता, या, या वो बहुत लिमिटेड होता है। 10th हाउस का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठता है तो कई बार हम अपनी इच्छाओं की वजह से कुछ ऐसा काम जीवन में कर जाते हैं जो कि समाज की नज़रों में अच्छा नहीं होता है, जो राइटियस नहीं होता है। तो यहाँ पे ठहर के पद, पोजीशन, पैसा, वृद्धि, ज्ञान, ये सारी चीज़ें तो प्राप्त होती हैं, लेकिन सेंस ऑफ राइटियसनेस कई बार देखना पड़ता है कि कई बार हम ऐसा काम कर जाते हैं जो कि समाज के नज़रिए से वो अच्छा नहीं माना जाता है, पर्सपेक्टिव से, उनके दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो, तो वो कई बार हमको बैड नेम भी देता है, चाहे वो अच्छा काम हम कर रहे हैं अपनी निगाहों से, क्योंकि फिर क्या होता है उसके बाद उसका फ़र्क बहुत दूर तक हमको देखने को पड़ता है ना। कोई किसी प्रकार का रिलेशनशिप, किसी प्रकार का किसी के साथ कोई मैरिज जो कि उचित नहीं है, कोई ऐसा अफेयर जो कि सही नहीं है, हम कर बैठते हैं। या मान लीजिए हम अपनी इच्छाओं की वजह से कोई मित्रगण है, किसी कोई चीज़ है हमारी, उसकी वजह से हमने कोई बहुत बड़ा हमने कोई बहुत बड़ा डिसीजन अपने लाइफ में ले लिया जो लॉस का कारण बन रहा है। 10th हाउस का लॉर्ड फिफ्थ में बैठा होता है और अगर सही नहीं है तो कई बार हमको बहुत लॉसेस प्रदान भी कर सकता है। जैसे मैंने कहा है, एक वीक मेमोरी प्रदान कर सकता है, प्रेम में प्रॉब्लम, संतान के साथ प्रॉब्लम, हमारे जीवन में कई प्रकार की प्रतिष्ठा हमारी धूमिल हो सकती है। इस बात को अवश्य याद रखना चाहिए। लेकिन ज्ञानी ऐसा व्यक्ति बहुत होता है, नॉलेज होती है, वर्सेटाइल होता है, कई बार उसके अंदर बड़ा ह्यूमर भी होता है। और लास्ट में एक बात, 10th हाउस का लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठा हो कई बार उसको अपने जीवन में चीटिंग का शिकार भी होना पड़ता है। इस बात का अवश्य ख्याल रखिए। 10th हाउस का लॉर्ड जब सिक्स में बैठता है तो हर 6th हाउस की जो चीज़ें हैं वो फोकस में आ जाती है। तो मेन पॉइंट यहाँ पे क्या है, सेवा जो है वो परम धर्म है, सर्विस हमारा मेन एटीट्यूड होना चाहिए। 10th हाउस का लॉर्ड सिक्स्थ में बैठ के हमको क्या बताता है, हमको यही बताता है कि जीवन में हम कठिन परिस्थितियों के होने के बावजूद भी अपने आप को सही रास्ते पे चलाएं, सेवा का भावना हम अपने अंदर रखें, एक सर्विस एटीट्यूड रखें। यहाँ पे व्यक्ति क्लेवर होता है, लेकिन उसको करेक्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे चालाक होना, समझदार होना, ज्ञान होना एक अच्छी बात है, लेकिन उसका करेक्ट फुल यूज़ करना दूसरी बात है। यहाँ पे 10th हाउस का लॉर्ड जब सिक्स में बैठता है तो कई बार हमको बड़ी प्रॉब्लम्स आती हैं, कई बार बड़े ऑब्स्टिकल्स आते हैं, कई बार एनवायरनमेंट, कई बार सर्कमस्टेंसेस, कई बार जीवन हमारे साथ अच्छा रोल प्ले नहीं करता है, एक के बाद एक मुसीबतें हमको देता रहता है। एक बात नहीं भूलनी चाहिए, भगवान, धर्म और भाग्य ये आपके साथ है, और तब वो और निखर के आएगा जब आप राइटफुल तरीके से अपना काम करते हुए चले जा रहे हैं। 10th हाउस का लॉर्ड जब सिक्स में बैठा है, परेशानियां आ रही हैं, कष्ट आ रहे हैं, प्रॉब्लम्स आ रही हैं, किसी भी प्रकार के ऑब्स्ट्रक्शंस आ रहे हैं, डिलेज आ रहे हैं, लेकिन आप रूटीन मेंटेन किए हुए हैं, हार्डवर्क मेंटेन करे हुए हैं, अपने जीवन में स्ट्रक्चर मेंटेन करे हुए हैं, ऑर्गेनाइज्ड हैं, एक हेल्दी लाइफ अपनी जी रहे हैं। ये अवश्य याद रखिए, आपकी सक्सेस को कोई नहीं रोक सकता है। यहाँ पे सीखना मत कभी छोड़िए, यहाँ पे सर्कमस्टेंसेस में ढलना कभी मत छोड़िए। 10th हाउस का लॉर्ड सिक्स्थ में बैठता है, मैं आपको बताऊं, कई बार कई प्रकार के ऋण आपको जीवन में उठाने पड़ेंगे, कई प्रकार की मुश्किल, परेशानी, एनिमीज, कई प्रकार के कष्ट आपको आए, आने होंगे, लेकिन आप अपने आप को ढालते रहिए। सर्कमस्टांसेस में, पोजीशंस में, जो भी स्थितियां आए उसमें आप उसमें ढल जाइए। जब ये वाला गुण आप सीख जाएंगे, अपने आप को अपग्रेड करते रहिए, अपने आप को स्किल देते रहिए, हार्ड वर्किंग रहिए, डिसिप्लिन रहिए। जैसे मैंने आपको कहा है, हर प्रकार की प्रॉब्लम्स पार करके आप आगे बढ़ जाएं। किसी भी प्रकार का शॉर्टकट, किसी भी प्रकार का ऐसा सोचना कि मैं कुछ ऐसा काम कर लूं जिसकी वजह से मैं तुरंत रातों रात अमीर बन जाऊं या रातों रात मिनिस्टर पोजीशन, ये सारी चीज़ें पकड़ लूं, ऐसा देखिए कतई मत करिएगा। क्यों? क्योंकि वो आपके पतन का या प्रॉब्लम का कारण बनेंगे। किसी भी प्रकार के षड रिपुओं से यहाँ पे दूर रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। 10th हाउस का लॉर्ड जब सिक्स में बैठता है तो व्यक्ति अपने कर्मों के द्वारा इन सारी चीज़ों को इनवाइट कर लेता है या इनको दूर करने वाला होता है। क्योंकि 10th हाउस का लॉर्ड जब यहाँ पे सिक्स में बैठता है तो बट नेचुरल है, किसी न किसी प्रकार के लॉ से रिलेटेड काम हो, कोई टेक्निकल काम हो, कोई मेडिसिन, हीलर, डॉक्टर, प्रोफेसर, इस सब तरीकों के कामों की तरफ भी वो जा सकता है। कोई फिलॉसफी है, कोई टीचर है, गुरु है, कोई मेडिसिन में है, कोई लॉ से एनडीए, पुलिस, इन सारी चीज़ों में काम कर रहा है, लॉयर है, इन सा तो ये लोग क्या करते हैं भाई, ये लोग मुसीबतों से लड़ते हैं और दूसरों को मदद करते हैं। तो ये वाले काम में आप जाइए, उसमें अपने आप को अपग्रेड करिए, वो अच्छा है, ना कि इन कामों के अंडर आप आ जाइए भाई। क्यों? क्योंकि 10th हाउस का लॉर्ड अगर सिक्स में बैठा होगा, कई बार हम अपने अंदर इस प्रकार की प्रॉब्लम ले आएंगे कि हमको डेट से निकलना पड़ेगा, हमारी बीमारियां होंगी, प्रॉब्लम होंगी, लड़ाई झगड़े होंगे, कष्ट होगी, थाना कचहरी होगी, ये सारी चीज़ों का हमको मुंह देखना पड़ सकता है। तो अपने आप को हेल्दी रखिए। 10th हाउस का लॉर्ड सिक्स में बैठा आपको क्या कर्मा बता रहा है, आपका क्या क्रियमान कर्मा है, वो आपको ये बता रहा है कि अपनी डिजायर्स को पूरा करने के लिए हार्डवर्क करने के अलावा आपके पास दूसरा और कोई साधन नहीं है। स्ट्रक्चर्ड रहिए, हार्डवर्क रखिए, अपने आप को एक एग्जाम्पल सेट करिए। और कई लोग करेंगे भी जिनकी पत्रिका में 10th हाउस का लॉर्ड सिक्स में बैठा है और अच्छी तरीके से बैठा है और बाकी की चीज़ें बहुत अच्छी हैं, वो खुद देखेंगे कि एक वो एग्जाम्पल है मेहनत का, कंपटीशन का, हार्ड वर्क का, लगे रहने का, ऑर्गेनाइज अपने आप को रखने का, हमेशा एक तरीके का मशीनी रूप में काम करते रहने का। सेवा उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन को बना ले जाते हैं। और दूसरे क्या होते हैं कि भाई हाँ, हर प्रकार का उनको एक डिज़ायर, उनको एक भोग और एक उनको वो तो चीज़ें चाहिए, लेकिन उसके लिए हार्ड वर्क कुछ नहीं है, प्लानिंग कुछ नहीं है, किसी प्रकार का कोई स्किल नहीं है, कोई अपग्रेडेशन नहीं है, कोई काम नहीं है, तो भैया कैसे आगे बढ़ोगे, रण कैसे जीतोगे किसी भी चीज़ का? ऐसे में तो हर समय रण छोड़ना पड़ेगा, भाग जाना पड़ेगा। कई बार कई बार ऐसी बड़ी बड़ी मुसीबतें आएंगी जीवन में, अगर आपके पास वो धैर्य, वो दृढ़ता, वो स्थिरता नहीं आपने अर्जित करी है अपने जीवन में, तो जीवन बिखर जाएगा आपका, टूट जाएगा। नहीं तो ऐसा आदमी जीवन में हर कला में निपुण, हर शास्त्र में निपुण, हर नॉलेज में निपुण हो सकता है। यहाँ पे ये मैं बता दूं, बाहर की दुनिया को किस प्रकार से टैकल करना है, उसके अंदर चालाकी होती है, क्लेवरनेस होती है, सब कुछ होता है यहाँ पे। ऐसा नहीं है, भगवान भी हर समय मदद करते हैं उसके अंदर। बड़े से बड़े कंपटीशन को बीट करना, बड़े से बड़े इन्फ्लुएंशियल लोगों के साथ करना, हर प्रकार का यहाँ पे भोग वो भोग सकता है। 10th हाउस का लॉर्ड जब सिक्स में बैठता है, लेकिन फ्री का भोग, आसान भोग यहाँ पे मिल पाना बहुत मुश्किल है, ना उस तरफ जाना चाहिए। मैंने पहले कहा शॉर्टकट बिल्कुल भी नहीं, हर प्रकार के षड रिपुओं से दूर रहना आवश्यक है यहाँ। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपका कर्मा क्या है, आपका क्रियमान कर्मा आपको क्या बताता है, आपको क्या करना है कि भाई इन सारी चीज़ों से दूर रहो, काम से दूर रहो, लोभ से दूर रहो, ईर्ष्या से दूर रहो, क्रोध से दूर रहो। किसी के साथ डहा चल रहा है, किसी के साथ लड़ाई चल रही है, ये आपको मुश्किल में डालेगा।
मेन काम है सेवा, हम दूसरों की मदद कर पाएँ, अपना, अपने सर्वस्व को निछावर करके भी दूसरे की हम मदद कर पाएँ। भाई डॉक्टर्स क्या करते हैं, आर्मी वाले क्या करते हैं, पुलिस वाले क्या करते हैं, या उनको क्या करना चाहिए, उनका क्या धर्म होना चाहिए, उनका धर्म सेवा है ना, वो क्या कर रहे हैं अपने जीवन में अपने कर्मा की वजह से, वो एक दूसरी बात है। लेकिन मेन पॉइंट क्या है, उनका धर्म है लोगों की सेवा करना, एक सेवा भावी रहना, हर किसी के लिए त्वरित रूप से तैयार करना। कोई आदमी देर सवेर सवेरे आ रहा है, हाँ तुरंत हम रेडी हैं असिस्ट करने को, सेवा करने को, हमेशा 24 घंटे हम काम में अपने आप को झोंके दे रहे हैं। यहाँ पे आपको लॉफुल तरीके से चलना पड़ेगा, यहाँ पे आपको इम्पार्शियल रहना पड़ेगा, यहाँ पे आपको एक कहते हैं ना कि ये आदमी बहुत सही है, ये सही का पक्ष लेता है। फॉर एग्जाम्पल 10th house का लॉर्ड अगर सिक्स्थ में बैठा है तो आप ये याद रखिए आपका नाम, आपकी वृद्धि, आपकी शोहरत, आपकी प्रसिद्धि, सब कुछ आपको यहाँ प्राप्त होगा। 10th house का लॉर्ड सिक्स्थ में बैठा है, Krishna की वो वाली बात याद रखिए, माधव की, गोपाल की, कि आपको किस साइड पे रहना है, धर्म के साइड पे रहना है या अधर्म के साइड पे रहना है। यहाँ ये तय करना आपका इस जीवन में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कई बार कई प्रकार की प्रॉब्लम्स लोगों को आ सकती हैं, उसको उन लोगों को बहुत कष्ट हो सकता है, कई लोग बहुत षड्यंत्र रख सकते रख सकते हैं, हो सकता है उनको बड़े, बड़ी जो है उनको परेशानी हो अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए, लेकिन फिर भी आप किस साइड रहेंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थॉरो यहाँ पे प्रोफेशनलिज्म दिखानी पड़ती है, बहुत हाई पोस्ट, बड़े बिजनेस, बड़ी पोस्ट, अपने जीवन में उस जगह पहुँच जाना जहाँ पे कोई नहीं पहुँच सकता है। क्योंकि देखिए एक उपचय स्थान का स्वामी दूसरे उपचय स्थान में आके बैठता है, तो अगर यहाँ पे आपके पास मेहनत है, कला है, कौशल है, धर्म है, हर प्रकार की जीवन में आप समझ लीजिए यहाँ लाभ उठा पाएंगे। विदेश क्या, देश क्या, हर जगह आपका नाम होगा, कहीं भी जा सकते हैं। फॉरेन रेजिडेंस, टेक्निकल काम, कोई भी काम आप यहाँ पे अपने जीवन में हासिल कर सकते हैं। हाई पोस्ट, बड़ी पोजीशन, बड़ी बड़ी चीज़ें आपको यहाँ पे प्राप्त होती हैं। बिल्कुल मत सोचिए 10th house का लॉर्ड सिक्स्थ में बैठा है तो यहाँ मुश्किल होने वाली है। बहुत अच्छा है, यहाँ ज्ञान लेना ज़रूरी है, यहाँ धर्म पे रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यहाँ गुरु पिता बड़ों की बातें मानना बहुत ज़रूरी है। आप काम के समय काम के लिए आप क्या कर रहे हैं, या आप शॉर्टकट अपना रहे हैं, या किसी प्रकार के इंडल्जेंसेस में पड़े हुए हैं, या आप काम के समय लोन लेके उल्टे सीधे चीज़ों में पैसा लगाए दे रहे हैं, वो आपको ध्वस्त कर देगा यहाँ पे। क्योंकि यहाँ पे आपका क्रियमान कर्मा 10th house का लॉर्ड सिक्स्थ में बैठा हुआ आपको ये सिखाने की कोशिश कर रहा है कि हार्ड वर्क, जीवन में डिसिप्लिन, जीवन में बहुत स्पेसिफिक होना, ऑर्गेनाइज्ड होना, डिटेल्ड होना, स्पेसिफिक होना, आपको बहुत आगे तक लेके जाएगा। हाँ, यहाँ पे क्रिटिकल होना अपने काम में बहुत ज़रूरी है, यहाँ क्रिटिकल होना स्वयं के लिए भी बहुत ज़रूरी है। आदमी कहे ना कि मैंने ये सेट किया था कि मुझे सवेरे उठना है, ये काम करना है, वॉक पे जाना है, जॉगिंग जानी है, मैं नहीं जा पाया। इस मामले में बड़ा तपस्वी होना पड़ता है, बड़ा क्रिटिकल होना पड़ता है। लड़ाई झगड़े में दूसरे के साथ क्रिटिकल मीन मेक मत निकालिए, तुम ऐसा काम कर रहे हो, तुम ऐसा काम गलत कर रहे हो, ये नहीं। इस चीज़ों में लड़ाई झगड़ा बढ़ता है, आपकी पोजीशन डाउन होती है। यहाँ पे आपको सेवा आपको नहीं आता, आप क्रिटिकल मत होइए उस चीज़ के लिए, आप लोगों की मदद करिए, आप उनको सिखाइए जाके, तो वो चीज़ें ज़्यादा आसान हो जाएंगी ना। आप किसी को कह रहे हैं अरे वो उनको तो कुछ नहीं आता रहे, तो भाई आप सिखा दीजिए, ये आपका काम है। अगर आप क्रिटिकली उस चीज़ को बात करेंगे उनके साथ, तो आपका उनके साथ देखिए दूरियां बढ़ती हैं। घर, परिवार, अपनी पेरेंटल इश्यूज जीवन में हो सकते हैं, बहुत मूवमेंट करना पड़े लाइफ में, काफ़ी स्ट्रगल के बाद आप सेटल हों, एक आपको अच्छा लाइफ पार्टनर मिलता है, उसका बहुत अच्छा सपोर्ट आपको मिलता है, परेशानी के समय में वो आपके काम आता है जीवन में। अगर 10th हाउस का लॉर्ड सिक्स्थ में सुसज्जित तरीके से बैठा है तो आप बाहर की दुनिया, बाहर के लोगों के साथ बहुत इन्फ्लुएंशियल तरीके से, बहुत सही तरीके से उनके साथ मैनेज कर पाते हैं, टैकल कर पाते हैं। हाँ, जैसे मैंने कहा है कि 10th हाउस का लॉर्ड अगर सिक्स्थ में बैठा है, अगर आप शॉर्टकट, लड़ाई झगड़े या बैड कर्मा की तरफ नहीं जा रहे, तब तो बहुत सारी प्रॉब्लम है। तब तो अथॉरिटी से प्रॉब्लम, हेल्थ की प्रॉब्लम, पैसे की प्रॉब्लम, काम की प्रॉब्लम, एक जगह जमा रहने की प्रॉब्लम कि भाई हम जमे हैं, काम कर रहे हैं, हर प्रकार की प्रॉब्लम होंगी। बहुत सारे लोगों के संपर्क में आएंगे, रिलेशनशिप बनाना, कोऑर्डिनेशन उनके साथ रखना आपके लिए बहुत अच्छा होगा। कब कौन कहाँ काम आ जाए, कौन से रिलेशन, कौन से लोगों के साथ साथ आपको फाइनेंशियली कैसे मदद कर दें, रिसोर्सेज से कैसे मदद कर दें, इसलिए लोगों के साथ तालमेल बनाना बहुत यहाँ पे ज़रूरी है। लोगों से लड़ाई झगड़ा दूर रखिए। लोगों को, जैसे मैंने कहा है, सेवा भावी रहेंगे। जब आपका वो कर्मा रहेगा तो लोग आपके साथ अटैच होंगे, जुड़ेंगे बहुत लोग यहाँ पे आके, और वो आपकी बहुत मदद भी कर सकते हैं। रिलेशनशिप आपके लिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी है, घर की शांति है, सुख है, तब आप अपनी चीज़ों पे काम दे पाएंगे। रिलेशनशिप को सेटल रखिए, उस हैबिट से दूर रहिए जो चीज़ों को डिले करती रहती है कि भाई आज करेंगे कल करेंगे। ये आदत बहुत ख़राब है आपके लिए, ये बहुत प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। एंड गोल की तरफ देखिए जीवन में, अच्छे लोगों का साथ दीजिए, अच्छे लोगों का साथ कीजिए, सदैव धर्म के ऊपर रहिए, बुरे कामों से बच के रहिए। आपका क्रियमान कर्मा आपकी बार आपको ये बताता है, योग, प्राणायाम, हेल्दी रेजीम, एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है। आपका ये भी कर्म 10th हाउस का लॉर्ड कर्मा शो करता है। कर्मा सिर्फ बिजनेस नहीं है, मैंने पहले भी बताया आपको, अपने आप को ड्यूटीफुल, रिस्पेक्टफुल, सर्विसफुल, हेल्थ आपकी अच्छी रहनी चाहिए। क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, कितनी ज़रूरत है आपको अपने जीवन में, ये तय करना आपके लिए बड़ा आवश्यक है। आपके किए गए कृत्य सारे फैमिली के ऊपर बहुत असर डालेंगे, इस बात को याद रखिएगा। आपकी वांट्स, आपकी इच्छाएं अवश्य पूरी करेंगे भगवान। बाहर की दुनिया के ऊपर भी आप बहुत बड़ा असर डालेंगे। आपके किए गए कई क्रियाकलाप आपकी फैमिली, आपके घर परिवार और बाहर की दुनिया में आपके नाम को बना सकते हैं और आपके नाम को बिगाड़ सकते हैं। इसलिए सबका साथ दीजिए, सबके लिए तत्पर रहिए, जुड़िए किसी के साथ नहीं। आप अगर कहें कि मेरा इस दुनिया में क्या अर्थ है, मैं यहाँ क्यों आया हूं, सिर्फ मुझे 10th हाउस के लॉर्ड से ही बता दीजिए। आप यहाँ सेवा करने आए, सेवा करिए, जुड़ मत जाइए किसी भी चीज से। काम हो, रिलेशनशिप हो, पैसा हो, दुनिया में कोई भी चीज हो, ड्यूटी आपकी है, करिए और आगे बढ़ जाइए। एंड गोल की तरफ देखिए कि मैं ये सारी चीज़ें एग्जॉस्ट कर रहा हूँ, सारी चीज़ों को कार कर रहा हूँ, इनके प्रति क्यों कर रहा हूँ, ताकि मैं अपने कर्मा को एग्जॉस्ट करके आगे बढ़ जाऊं। फिर ये नहीं कि मैं अपने आप को बांध लूं चीज़ों से। मैं 10th हाउस का लॉर्ड सिक्स में बैठा, मैंने बहुत बड़ी इंडस्ट्रीज क्रिएट कर दी, ठीक है कर दी। अब अपने अंदर मन से पूछो, प्रभु बैठे हों तो प्रभु के सामने, प्रभु बहुत बढ़िया काम किया, बड़ा आनंद है, मुझे अपने में लगाए रखो, मैं इन सारी चीज़ों से दूर रहूं। आज ये कंपनीज हैं, आज ये बिजनेसेस हैं, आज ये चीज़ें हैं, अरबों लोग, लाखों लोग उसके थ्रू कमा रहे हैं, कमाते रहे, बहुत अच्छा, मेरा काम पूरा हो गया, मेरा अपना एंड गोल जो है धर्म, सात्विकता, सेवा, इसी की तरफ रहना चाहिए, वो ये बताता है। 10th हाउस का लॉर्ड जब 7th हाउस में जाके बैठता है तो देखिए 7th हाउस हमारे जीवन में पब्लिक डोमेन का है, संसार का है, जीवन का है, लाइफ पार्टनर का है, अलायंस का है, पार्टनरशिप का है, फॉरेन से संबंधित है। तो हमारा कर्मा इन सारी चीज़ों से अटैच हो जाता है। यहाँ पे व्यक्ति, आप यूँ कह सकते हैं कि पब्लिक डोमेन में काम करने वाला, पब्लिक के साथ इंटरैक्शन करने वाले कामों में उसके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा यहाँ पे। क्यों? क्योंकि 7th हाउस जो है वर्ल्ड का है, स्ट्रेंजर्स का है, बिजनेस के लिए बहुत अच्छा है, फॉरेन के लिए बहुत अच्छा है, स्ट्रेंजर्स के लिए बहुत अच्छा है। वो आदमी जो जीवन में हम जिनको नहीं जानते हैं, तो बट ऑब्वियस है, जो बिजनेसमैन होते हैं उनके लिए पूरा संसार, पूरी दुनिया ही उनकी फैमिली है, क्योंकि सब उनके काम में आके सहयोग करते हैं। तो इस तरीके का काम जो कि पब्लिकली कुछ वो कर पाएँ, इस तरीके से हमको वो जोड़ता है। लाइफ पार्टनर, मैरिज पार्टनर और बिजनेस पार्टनर्स के लिए ये बहुत उत्तम जगह होती है। 10th हाउस का लॉर्ड जब सेवेंथ में बैठा होता है, शादी के बाद बहुत ज़्यादा वृद्धि होती देखी गई है कई बार ऐसे स्थिति में काम की। और अगर 10th हाउस का लॉर्ड सेवेंथ में अच्छी पोजीशन में नहीं बैठा हुआ है, आगे से 7th हाउस का लॉर्ड भी खराब बैठा हुआ है, तो शादी के बाद जीवन में लोगों की बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी शुरू हो जाती हैं। वो प्रॉब्लम्स आप कह सकते हैं पूर्व जन्मों से जनित कार्यों की वजह से हैं। कुछ ऐसे कार्य आप यूं कह सकते हैं जो कि आपको प्रॉब्लम देने लग जाते हैं जैसे ही आप किसी अलायंस या शादी या कोई पार्टनरशिप आपने करी और उसमें आप डूब गए, आप उसको ऐसा भी कह सकते हैं। कई बार यहाँ पे हम अपना पैसा ऐसी जगहों में लगा देते हैं, बिजनेस में होता है, insurance, loan sector, foreign businesses, जैसे मैंने कहा है उन चीज़ों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। किसी भी प्रकार का रिसर्च, अकल्ट, इन सारे कामों में कोई पीएचडीज, कोई स्कॉलर्स, उन चीज़ों से पैसा कमाते हैं। बैंक, फाइनेंस, इन चीज़ों से पैसा कमाते हैं। किसी प्रकार का कोई मिस्टीरियस काम करने से पैसा जमाते हैं, कोई रिसाइकलिंग से रिलेटेड काम हो उससे पैसा कमाते हैं। यहाँ पे कई आप कह सकते हैं हमारा पैसा ब्लॉक भी बहुत होता है, बिजनेस में वेस्ट भी बहुत होता है। हम कई इस प्रकार के डिसीजंस भी ले बैठते हैं जब 11th हाउस का लॉर्ड सेवेंथ में बैठा होता है कि हमारा पैसा बहुत वेस्ट होता है, या कोई कॉन कर लेता है, चीट कर लेता है, या स्वयं हम उस चीज़ को लॉसेज या परेशानी की तरफ अपने धन को ले जाते हैं। ऐसा व्यक्ति जीवन में घूमता बहुत है, ट्रैवलिंग इन्वॉल्व होती है, बहुत स्ट्रेंजर से मिलता है, फॉरेन ट्रैवल, फॉरेन रेजिडेंस ऐसा व्यक्ति कर सकता है। बहुत बहुत एक अपोजिशन भी प्राप्त होती है, अपॉर्चुनिटीज़ भी प्राप्त होती हैं घर से, दुनिया से बाहर निकल के, दुनिया में बाहर निकल के, लेकिन एक अपोजिशन भी प्राप्त होती है यहाँ पे। काफ़ी स्ट्रगल्स भी होते हैं जीवन में इस तरह। और जो वो स्ट्रगल्स हैं मैंने आपको पहले भी बताया, वो अपोजिशन, वो स्ट्रगल कई बार हम स्वयं क्रिएट करते हैं, कई बार हमारे बहुत क्लोजली जो एसोसिएट होते हैं, जिनके ऊपर हम विश्वास करते हैं, कभी हमारे पार्टनर्स, कभी हमारे फ्रेंड्स, कभी हमारे बड़े भाई, वो हमको बहुत लॉसेस प्रदान कर देते हैं यहाँ पे। तो एक प्रकार का यहाँ पे अच्छी सिचुएशन भी है कि हम अपने जीवन में बहुत अपने आप को एक्सपैंड कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। पूरी दुनिया हमारे लिए काम करने की एक स्थिति को शो करता है। पूरी दुनिया हमारे लिए एक तरीके से ओपन है, खुली हुई है। और कई बार इन चीज़ों से हमको प्रॉब्लम भी देखिए यहाँ पे होती है। आदमी बहुत पढ़ा लिखा, ज्ञानी, क्रिएटिव हो सकता है, गूढ़ता लिए हो सकता है। मैंने पहले ही कहा, कोई रिसर्च ओरिएंटेड चीज़ों से भी धन कमा सकता है। PhD, scholar, occult, religion, mysticism, किसी प्रकार का कोई गूढ़ तत्व, साइकोलॉजी, कोई डॉक्टर है, कोई लॉ में है, इन चीज़ों से भी पैसा वो कमा सकता है। वो सारी चीज़ें जो हमें परेशानियों से निपटने में मदद करती हैं, ऐसे काम हम उन चीज़ों में हो सकते हैं। डॉक्टर्स यहाँ हो सकते हैं, यहाँ लॉ से रिलेटेड काम में हो सकते हैं, कोई रिस्क एनालिस्ट होते हैं, फाइनेंशियल एनालिस्ट होते हैं, बिजनेस को संभालने वाले लोग होते हैं जो इंश्योरेंसेस लोगों को करते हैं, क्योंकि ये भी तो एक प्रकार का दूसरे लोगों को एश्योरेंस प्रदान कर रहा है ना कि भाई हाँ लोगों को लाइफ थ्रेटनिंग है, भाई कहीं किसी को कुछ भी हो सकता है तो हम उनके लिए काम कर रहे हैं, उस डोमेन में काम कर रहे हैं, तो वहाँ से फ़ायदा हो सकता है। ऐसा व्यक्ति बहुत इंटेलेक्चुअल होता है, पढ़ा लिखा होता है, बहुत प्रेजेंटेबल होता है बाहर की दुनिया के लिए, बाहर उसका नाम होता है, यश होता है, वो बाहर लॉफुल होता है। ऐसे व्यक्ति को लॉफुल रहना चाहिए। 10th हाउस का लॉर्ड जब सेवेंथ में बैठा होता है, सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए कर्मा होता है कि आप अपने आप को कंडक्ट सही तरीके से करें बाहर की दुनिया के सामने, because whatever you are doing वो बाहर रिफ्लेक्ट हो रहा है। वो लॉफुल होना चाहिए, दूसरों के साथ एक समान व्यवहार होना चाहिए, जस्टिस होनी चाहिए, पीस होना चाहिए, शांति बरकरार रखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि दुनिया में एक हैप्पीनेस, एक पीस, एक शांति, एक इक्वालिटी, एक लॉफुल तरीके से आप बाहर जाने जाएं। आप अथॉरिटेटिव बनेंगे और बनते भी हैं, बहुत बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट, बहुत बड़े-बड़े काम करने वाले लोग, यहाँ पे वो होता है पॉइंट। लेकिन साथ में वो ये भी बताता है कि भाई रिस्पॉन्सिबल बनिए। यहाँ पे वो ये भी बताता है कि कई बार आपको एज अ टीचर भी काम करना पड़ेगा, एज अ गुरु भी काम करना पड़ेगा, आपको एक अपनी स्पिरिचुअल इमेज भी बना कर रखनी पड़ेगी, डीपनेस वाली इमेज भी। लोग आपके ऊपर डिपेंड करें, लोग आपके ऊपर आपको रिस्पॉन्सिबल समझें कि हाँ भाई इनको हमने किसी चीज़ में शामिल किया है तो ये आदमी डिपेंडेबल है, रिस्पॉन्सिबल है, हर प्रकार के अपने कार्यों को सही तरीके से उसका निष्पादन करेगा, उसको निभाएगा। इंटेलिजेंस अच्छी होगी, कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होगी, लोगों के साथ बातचीत में, व्यवहार करने में, कोई प्रोजेक्ट हाथ में लेना, उसको पूरा करना, आप यूँ कह सकते हैं, आप एक प्रकार से जैसे मैंने कहा डिपेंडेबल होंगे तो लोग विश्वास करेंगे कि हाँ भाई इनको जो काम दिया जाएगा वो अपना पूरा करेंगे हर प्रकार से। कोई अड़चने आएंगी, कोई परेशानी आएंगी तो भी समझदारी से, ज्ञान से, नॉलेज से, टैक्ट से, डिप्लोमेसी से ये व्यक्ति अपने कार्यों को पूरा कर लेगा। तो ये हर प्रकार से टैक्टफुल भी होते हैं, डिप्लोमेटिक भी होते हैं, या आपको होना चाहिए काम को चलाने के लिए ट्रुथफुल तरीके से सत्य पे रहने के इरादे से। बात दूसरी आती है कि यहाँ पे हमारा क्रियमान कर्मा क्या होगा कि भाई देखिए, अपने बाहर के लोगों को कभी जीवन में चीट मत करिए, अपने जीवन में एक इमेज जो है साफ सुथरी रखिए अपने लाइफ में। आपको लोग देखें, एग्जाम्पल सेट करें लाइफ में। किसी भी प्रकार के जो 7th हाउस हमारी पत्रिका में वैसे भी डिज़ायर्स का होता है, सेक्सुअल यूनियंस का होता है, उस चीज़ के लिए आप अपना कर्मा खराब मत कर लीजिए कि हाँ भोग विलासता के लिए इनसे कुछ भी करा लो, भोग विलासता के लिए ये जाने जाते हैं, या काम तो इनका ठीक है लेकिन इनके कर्म थोड़े से खराब हैं, इनके ऊपर डिपेंड नहीं किया जा सकता, उस मामले में ये सही नहीं है इस मामले में, तो वो छवि आपके जीवन में ना बन जाए। अब जो भी प्लानिट हो उस चीज़ से रिलेटेड, अब आपके 10th हाउस का लॉर्ड मार्स है, वो सेवेंथ में बैठा है, तो आप अपने काम में बहुत अच्छे हों, आप अपने दक्षता में बहुत अच्छे हों, अहिंसावादी हों। यहाँ पे मंगल देखिए, क्यों? क्योंकि एक एग्रेशन शो करता है, तो यहाँ पे वो बताता है बाहर की दुनिया में आपकी छवि ऐसी ना बने कि आप हर जने से लड़ाई करते रहते हैं, एग्रेसिव हैं। तो आपको यहाँ पे क्या शो करना है, एक प्रोटेक्टर के रूप में, एक सपोर्ट के रूप में बाहर निकल के आना है। जो भी प्लैनेट बैठा है उसके अकॉर्डिंग आपको काम करना है। मंगल जाना जाता है ब्रह्मचर्य के लिए, अब 7th हाउस में बैठा है, आप उसको पूरी तरीके से निभाइए कि हाँ भाई बाहर इनकी छवि ऐसी है, काम करने में बहुत बढ़िया है, सपोर्ट बहुत बढ़िया है, एक्शन ओरिएंटेड है, धर्म पे रहते हैं, इनके ऊपर हर चीज़ में विश्वास किया जा सकता है। तो जो मैं आपको बता रहा हूं कि 10th हाउस का लॉर्ड सेवेंथ में बैठेगा तो आपका प्रोफेशनल स्टेटस कैसा होना चाहिए वो भी बता रहा हूं, साथ में एक्चुअल आपका कर्मा क्या है, 10th हाउस का लॉर्ड सेवेंथ में बैठ के कहता क्या है, आपको ये बनने के लिए कह रहा है। 10th हाउस का लॉर्ड सेवेंथ में बैठा हुआ हर प्रकार का परिवार, भोग, वृत्ति, आनंद, सुख, लाभ, काम, प्रोफेशन, सब प्रकार का यहाँ पे वो सुख प्रदान करता है। हाँ, शादी मैंने बताया, शादी हो गई, कोई अलायंस हो गए, अच्छा या बुरा दोनों के लिए हो सकता है, ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 7th हाउस हमारी डिज़ायर से संबंधित है, भोग से संबंधित है। यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया, आपका सबसे बड़ा कर्म होगा जीवन में कि आप अपने कर्मों को इस प्रकार से करिए जहाँ पे भोग आपके ऊपर हावी ना हो जाएँ। आपको सबके साथ एक इक्वल तरीके से रहना है तो आपको स्वयं को भी एक बैलेंस के तरीके से चलाना है। खाना इतना, कपड़े इतने, भोग इतना, काम इतना, हर एक चीज में बैलेंस आपको अपने जीवन में रखना है, जो आपको अंततः आपके कर्मों की तरफ ले जाएगा। डीपनेस ऑफ थॉट रखनी है, ऐसा व्यक्ति बनना है जो आपकी सलाह लेना चाहे, जो आपकी एडवाइस लेना चाहे, जो आपकी गाइडेंस लेना चाहे। आपको ऐसा व्यक्ति बनना है, ना कि ऐसा व्यक्ति जो कि सिर्फ ये जाना जाए कि हाँ काम के लिए बढ़िया है, फ़ायदा निकालने के लिए बढ़िया है, पैसा बनाने के लिए बढ़िया है, वैसे आदमी खराब है। लेकिन वो आपके कर्मा को फिर जस्टिफाई नहीं करता है ना। वो आपके कर्मा को जस्टिफाई क्या करता है? अंदर से गूढ़ता से ये आदमी बहुत बढ़िया है, इनके ऊपर आंख मूंद के हर चीज़ के ऊपर विश्वास किया जा सकता है। इनको आप सौ रुपये दे दीजिए, वो पड़े रहेंगे इनके पास सौ साल तक, उसमें ये किसी भी प्रकार की बेईमानी नहीं करेंगे। ये वाली चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आ जाती है यहाँ पे कि आप अपने अंदर से कैसे हैं, किस तरीके के हैं, ये चीज़ भी आ जाती है, ये चीज़ भी आ जाती है। पब्लिक इमेज आप जो भी करते हैं उसका असर पब्लिक पे, समाज पे, छवि आपकी जो है वो बाहर रिफ्लेक्ट होती है। ये बात अवश्य याद रखिएगा। जीवन में आपको ये बात याद रखनी है कि आपको अपनी रेपुटेशन बहुत बहुत अच्छी रखनी है। अब दूसरों को एकोमोडेट करना, दूसरों का साथ देना, अपनी ईगो, अपनी अथॉरिटी, अपनी चलाना, इसको नीचे करना पड़ेगा। कई बार ऐसे समय ऐसी चीज़ें आएंगी जहां पे आपको सर्कमस्टेंशियल लोगों को एडजस्ट करना पड़ेगा, एकोमोडेट करना पड़ेगा। आप वहां पे अपनी हनक नहीं चला सकते हैं, वहां आप अपना रूल नहीं चला सकते हैं। कई बार यहाँ 10th हाउस का लॉर्ड सेवेंथ में बैठा हुआ ये भी बताता है कि भाई हम दूसरों को सुख, दूसरों को आनंद, दूसरों को एकोमोडेट करना सीखें। ये नहीं है कि हम अपनी चला रहे हैं, अपना पॉइंट हम अपनी लाइफ में देख रहे हैं। जो प्रायोरिटीज़ हैं वो आपकी फैमिली की तरफ बनती हैं, आपकी तरफ, अपने स्वयं घर की तरफ, आपकी हैप्पीनेस की तरफ बनती हैं। ये चीज़ भी देखना बहुत ज़रूरी है। ये नहीं है कई बार बाहर के दुनिया के लिए अपना सर्वस्व तबाह कर देना, ये भी उचित नहीं है। 10th हाउस का लॉर्ड सेवेंथ में आपको ये भी सिखाता है, आपकी प्रायोरिटीज़ को पहचानिए, घर, परिवार, लाइफ पार्टनर को पहचानिए। ये नहीं कि काम में बिल्कुल चले चले जा रहे हैं और उसकी वजह से अंदर कौन कौन सी गणित कर रहे हैं जिसकी वजह से आपकी अपनी फैमिली लाइफ, अपनी फैमिली लाइफ, घर का सुख डिस्टर्ब हो गया। ये बात याद रखिए। 10th हाउस का लॉर्ड जब सेवेंथ में बैठता है तो ये अवश्य याद रखिए, काम कुछ ऐसे आपकी जो जीवन की, जीवन के काम होंगे आपके, आपके घर के, आपकी हैप्पीनेस की, आपकी फैमिली के ऊपर बहुत असर डालेंगे। बहुत कमिटेड रहना है, बहुत डिसिप्लिन रहना है। यहाँ पे फिकल माइंडेडनेस, रखना किसी भी चीज़ के लिए बहुत घातक हो सकता है। अगर 10th हाउस का लॉर्ड सेवेंथ में अच्छी तरीके से नहीं बैठा है, उसके ऊपर मेलेफिक एस्पेक्ट्स हैं, खुद स्वयं सही नहीं है, 7th हाउस का लॉर्ड खराब है, तो आप ये याद रखिएगा फॉरेन, मैरिज, बिजनेस, काम, इसमें सेटअप करने में बहुत प्रॉब्लम्स आपको आएंगी। कई प्रकार के काम आपके पैसे वेस्ट करेंगे, कई तरीकों में आपके पैसे वेस्ट होते चले जाएंगे। इस बात को याद रखना भी बहुत आवश्यक है। सबसे इंपॉर्टेंट लास्ट में एक पॉइंट, 10th हाउस का लॉर्ड सेवेंथ में बैठा है, आपको और क्या कर्मा बताता है? वो ये बताता है बाहर की दुनिया हमेशा अच्छी नहीं होती है। यहाँ पे हमेशा हमको अच्छा, बुरा, गलत, सही सब मिलता है। आपके लिए दुनिया अच्छी हो जाए ऐसा नहीं हो सकता, आपको सर्कमस्टेंसेस के आपसे एडजस्ट करना पड़ेगा, लेकिन स्वयं को अच्छा रखते हुए, ड्यूटीफुल, लॉफुल, फ्रेंडली अप्रोच रखते हुए, सत्य पे, धर्म पे, फिलोसॉफिकल जो आपका नेचर है, एक फ्रेंडली नेचर है, ऐसा होना चाहिए। लेकिन ये भी आपको समझना चाहिए, ये भी आपका कर्मा है कि बाहर की दुनिया में 10th हाउस का लॉर्ड सेवेंथ में बैठा है और अगर आप कहें बाहर की दुनिया अरे बहुत सुंदर है जी, सब हमको आके अकोमोडेट कर रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। भांति भांति के सिचुएशन, भांति भांति के लोग आपको देखने पड़ेंगे या मिलेंगे आपके जीवन में जो आपके कर्मा को एग्जॉस्ट करेंगे आके। इस बात को अवश्य ध्यान रखिए। आपका सबसे बड़ी प्रायोरिटी यहाँ पे है स्वयं को सही तरीके से चलाना, जिससे कि आप बाहर की दुनिया में अच्छी तरीके से रिफ्लेक्ट हो सकें और ये कह सकें, चाहे सामने चाहे पीछे से चाहे आगे से, इस व्यक्ति को कहीं से परख लीजिए, ये खरा सोना है। टेंथ, 10th हाउस का लॉर्ड जब एट्थ में बैठता है, यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप जीवन में जब देखेंगे 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठ गया और हम लोग कहते हैं जी 8th हाउस का लॉर्ड लीन हाउस है, खराब हाउस है, यहाँ पे ये, ये सबसे बुरा है, ठीक है, तुरंत मान लेना चाहिए कि हमारा 10th हाउस का लॉर्ड है, हमारा कर्मा है, वो 8th हाउस से अब ये जुड़ गया है। अब इसका तो मतलब ये नहीं है कि दुनिया में 10th हाउस का लॉर्ड जब एट्थ में बैठ गया है तो आपका काम या प्रोफेशन मर गया, अब आप छोड़ दीजिए, आप भी घर में बैठ जाइए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये बताता है, शुरुआत में तुरंत से जान लीजिए कि कई बार हमको कई प्रकार के अपने लाइफ में अप एंड डाउन आएंगे, हमको कई प्रकार के चेंजेस करने पड़ेंगे, हमको कई बार अपने आप को ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा काम को एकोमोडेट करने के लिए या काम में सेट करने के लिए। काम हमको सही चुनना पड़ेगा, तब हम उस चीज़ में बहुत अच्छी तरीके से परफॉर्म कर पाएंगे। इसमें किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है। देखिए 10th हाउस का लॉर्ड एट में बैठता है, आपको बताता है किसी भी प्रकार का फाइनेंस से रिलेटेड, इंश्योरेंस से रिलेटेड, रिसर्च से रिलेटेड, पीएचडी से रिलेटेड काम कर सकते हैं। कोई फॉरेन से रिलेटेड, टेक्निकल रिलेटेड काम आप कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की एमएनसीज में आप काम कर सकते हैं। किसी बड़े बड़े बड़ी कंपनीज में, बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस में काम कर सकते हैं। हीलिंग में काम कर सकते हैं। As a professor, as a teacher काम कर सकते हैं आप। किसी भी प्रकार के बिजनेस में आप काम कर सकते हैं। 8th हाउस बिजनेस से रिलेटेड होता है, क्योंकि 7th हाउस देखिए बिजनेस है, 8th हाउस दुनिया का पैसा है। हम उन चीज़ों में काम कर सकते हैं, लोगों के लिए काम कर सकते हैं। बैंक है, फाइनेंस है, इंश्योरेंस है, लोन सेक्टर्स हैं, हम उनमें काम कर सकते हैं, फॉरेन से रिलेटेड काम। तो हम कौन सा काम चुन रहे हैं, हम कौन से काम के लिए परफेक्ट हैं, हम उसमें अगर चले जाएंगे तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठा आपको हर प्रकार की सक्सेस वहां भी प्रदान करेगा। यहां पे वो कितना अच्छी तरीके से सेट है, 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में जो बैठा है वो कितनी अच्छी तरीके से सेट है, और according to the whole chart वो ये बताता है कि आपने अपने पूर्व जन्म में जो शुभ कर्म किए थे, जो धर्मा किया था, जो आप राइटियस रहे थे बड़ों के लिए, धर्म के लिए, पिता के लिए, हर प्रकार से जो आपका माइंड, एक जो डेवलप्ड माइंड था आपका पास्ट लाइफ में, वो बड़ा अच्छा था। अब 10th हाउस का लॉर्ड जो एट्थ में बैठेगा तब वो आपको हर प्रकार के लाभ प्रदान करेगा जी। आप धर्मवान भी रहेंगे, ज्ञानवान भी रहेंगे, स्पिरिचुअलिटी में भी बढ़िया रहेंगे, आपको हर प्रकार का नॉलेज, सुख, वृद्धि, हर चीज़ें यहाँ आपको प्राप्त होंगी। बहुत बड़ा टीचर, बहुत गाइड, कोई कोई रिफॉर्मिस्ट, कोई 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 कंसल्टेंट, बहुत बड़ा थिंकर, इस प्रकार का कोई राइटर है, कोई बड़ा गूढ़ता गहनता वाली चीज़ें लिख रहा है, ढूंढ रहा है, उनमें काम कर रहा है, कोई बहुत बड़ा बहुत इंट्यूटिव है, उन तरीकों से काम कर रहा है जिससे कि वो लोगों की मदद कर पाए। तो 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठ के बिल्कुल भी खराब नहीं है। हाँ, हमको क्या करना है, कौन सा प्लैनेट है, वो हमको क्या शो कर रहा है, किस तरफ ले जाना चाहता है, वो देखिए एक अलग बात है। वो आपको बताएगा कि आपकी प्रमुखता कहाँ होनी चाहिए। अब कई बार 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठता है तो वो सेकंड हाउस को भी देख रहा है, देखिए, है ना। तो आप यहाँ पे ये भी कह सकते हैं कि अरे ऐसा व्यक्ति तो लॉयर है, टीचर है, यहाँ घर परिवार का बिजनेस करने वाला है, यहाँ पे तो बता रहे हैं रिसर्चर या अकल्टिस्ट या रिफॉर्मिस्ट यहाँ पे होगा। लेकिन 10th हाउस का लॉर्ड जब एट्थ में बैठा है तो सेकंड को देखता है, तो सेकंड हाउस की चीज़ों से भी रिलेटेड देखिए वो काम कर सकता है। वहाँ राशि क्या है, वहाँ नक्षत्र क्या है, वो भी देखिए बताता है। किसी भी प्रकार के दोस्त, बड़े भाई हेल्प कर सकते हैं कामों में, और वो आदमी अपने जीवन में वृद्धि कर सकता है। ये कंपनी के लिए एसेट हो सकते हैं।
जिस कंपनी में काम करते हैं, जिस जगह काम करते हैं, उसके लिए बहुत अच्छे हो सकते हैं। गूढ़ता से काम करना, गहनता से काम करना, बड़ा प्रिसाइज होके काम करना, जो भी सिचुएशन मिल जाए उसमें एडजस्ट करके काम करना, इनको पता है कि हम परेशानी वाले कामों को ओढ़ के अगर उस चीज़ में ढल के काम करते हैं तो हमारे लिए बढ़िया है। यहाँ पे ये वो वाला काम चुने जिसमें चैलेंजेस हैं, जिसमें परेशानियाँ हैं। अब जैसे आदमी कोई कहता है लोन वाला काम बुरा है जी, हमको लोन देना, इंश्योरेंस देना बहुत बड़ी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, इसमें बड़ी दिक्कत आती है। आप जाइए, वो आपका 10th हाउस के जो एट्थ में आने की एनर्जी है वो आपकी वहाँ निकल जाएगी। भाई कहीं ना कहीं आपको उसको बैलेंस करना पड़ेगा ना, या आप गूढ़ता में जाएं, ज्ञान में जाएं, टेक्निकलिटी में जाएं, परेशानियों में जाएं। अच्छा, फिर या तो कई बार क्या होता है, 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठा है, सडन चेंजेस हो रहा है, नौकरी छूट गई, हमको वहाँ पे एडजस्ट नहीं कर पाए, हमको मूड नहीं लगा, हमने छोड़ दिया, हमको अपने हिसाब का सर्कमस्टेंसेस नहीं मिला। अरे भाई हार्डवर्क आपको करना पड़ेगा, यहाँ आपको डिसिप्लिन रहना पड़ेगा। कई बार आपको ऐसे सर्कमस्टेंसेस में काम करना पड़ेगा जो कि आपके अनुकूल ना हो। इससे आपका कोई मतलब नहीं है। आप ये कहें नहीं मेरे हिसाब का नहीं है यहाँ मतलब, तो मैं क्यों करूं, मुझे रिकग्निशन नहीं मिल रही, मुझे वो मान नहीं मिल रहा, मुझे वो सम्मान नहीं मिल रहा है, यहाँ पे मैं तो बहुत पढ़ा लिखा हूँ, मैं तो बहुत ज्ञानी हूँ, लेकिन मुझे उस तरह का ऑनर नहीं मिल रहा है, मैं ये काम नहीं करूँगा, मैं यहाँ से चला जाऊँगा। तब 10th हाउस का लॉर्ड जब एट्थ में बैठता है, तब शास्त्र कहते हैं ना, तब ये लिखा हुआ है कि हाँ जी, तब आपके काम में प्रॉब्लम आएगी, नौकरी छूट जाएगी, आप कहीं टिक नहीं पाएंगे। क्यों नहीं टिक पाएंगे? क्योंकि कहीं उसमें चीज़ें होती हैं। आदमी ज़रा सा पढ़ लेता है, वो कहता है जी मैं तो यहाँ पहुँच गया, मैं ये काम करूँ, इनके अंडर काम करूँ, यहाँ एडजस्ट करूँ, मैं ये करूँ, मेरा, मेरी कोई रिकग्निशन नहीं, मेरी कोई वैल्यू नहीं है। इन सारी चीज़ों की वजह से वो अपना बंटाधार कर लेता है। अच्छा, 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठा, अब आपका काम क्या है कि भाई आपका एक्चुअल कर्मा क्या है। अब 8th हाउस में मिल गया, या तो आप ये वाली सारी चीज़ें कर रहे हैं, सुंदर चीज़ें, और या 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में है, शॉर्टकट, चोरी, घूसखोरी, उल्टे सीधे काम, सिन क्रिएट करना, तब 10th हाउस कर्मा है ना हमारा एक्चुअल। अब ये विष्णु जी भी हैं यहाँ पे और यहाँ दक्ष प्रजापति भी हैं, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया। अब वो 8th हाउस में बैठेंगे आपके, तो आप किस प्रकार से अपना सस्टेनेंस करना चाहते हैं, आप किस प्रकार से अपने आप को पोषित करना चाहते हैं। 8th हाउस तपस्या का है, पश्चाताप का है, अकेलेपन का है, आइसोलेशन का है, चिंतन का है, मनन का है। आप 10th हाउस का 8th हाउस में आने का ये संदर्भ निकालेंगे अपने कामों के लिए, अपने उठने के लिए, या ये संदर्भ निकालेंगे अरे भैया अपना काम बनता वाली बात है, दूसरे की नुकसान हो रहा है तो वो हो जाए, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, चोरी करो, चकारी करो, खाओ पियो, मौज करो, 4 दिन की ज़िंदगी है, उसको कौन कर लो, उसको धोखा दे दो, उसके साथ चीटिंग कर लो, अपने आदतें खराब करो। हाँ, 10th हाउस का लॉर्ड है, अब एट्थ में बैठा, भाई हमारा कर्म तो ये है कि हम सारे ज़िंदगी के जितने खराब काम हैं वो अब की बार हम करने आए हैं, उसमें है बड़ा बहुत बढ़िया एंजॉयमेंट लेना है।
आनंद लेना है, अपना धर्म खराब कर लेंगे, फ्यूचर खराब कर लेंगे, फादर का सपोर्ट नहीं रहेगा, फादर को प्रॉब्लम हो सकती है, कईयों को हो भी सकती है जीवन में। 10th हाउस का लॉर्ड जब एट्थ में बैठा हो, काम में बट्टा लग सकता है, नाम में बट्टा लग सकता है, किसी प्रकार का कोई कोर्ट केस, कोई नाम आ जाना, नाम खराब हो जाना, डिफेमेशन, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो आपको अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी से चलना पड़ेगा ना, यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा कि 10th हाउस के 10th हाउस के लॉर्ड का 8th हाउस में बैठ के एक्चुअल में मतलब है क्या, यहाँ पे हमको कैसा कर्मा करना है भाई। हमको यहाँ स्पिरिचुअल भी रहना है, चिंतन मनन सारी चीज़ें करनी है, हमको गहराई भी देखनी है, हमको रिलीजन भी देखना है, धर्म भी देखना है, रूल्स भी देखने हैं, रेगुलेशंस भी देखने हैं, हमको हमको एक नीति के तहत काम करना है, हमको एक डिसिप्लिन में और ऑर्गेनाइज्ड वे में काम करना है। सक्सेस धीरे आ सकती है, लोग हमसे आगे निकल सकते हैं, कोई बात नहीं, हमारा यही कार्य बनता है, हम इस तरीके से करेंगे। जल्दीबाजी, शॉर्टकट, ये चोरी चकारी, एक जगह टिकना नहीं, अरे हटो हम यहाँ नहीं करेंगे, अरे हम ये नहीं कहा, हम ये कर लेंगे, हम वो कर लेंगे, सेट नहीं हो सकते। जहाँ प्रॉब्लम है, जहाँ परेशानी है, जहाँ डेथ है, जहाँ कंफ्यूजन है, आप वहाँ काम करिए। अब आदमी कहता है रेस्क्यू टीम में काम करना, फायर वाले जगह पे काम करना, ऐसी जगहों में काम करना जहाँ पे लोग लाइफ सेवर्स होते हैं, ट्रॉमेटिक कंडीशन में काम करना, बिल्कुल उन कंडीशन में जाइए, वो वाली सारी चीज़ें अच्छी हैं। कई लोग ऐसी जगह पे काम करते हैं, ऐसे डिपार्टमेंट्स में काम करते हैं, वो आपके लिए बहुत बढ़िया होगा। कोई आदमी रिसर्च में, कोई सीक्रेटिव, कोई स्पाई, कोई सीबीआई, कोई सीआईडी, इन सारी चीज़ों में काम करता है, भाई उनको उन चीज़ों में रुचि है। 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में ये भी बताता है आपको कि आप अंदर अंदर जो है अपने देश की सब चीज़ों की सुरक्षा करिए, मान सम्मान करिए, आप अंदर से उसके पिलर बनिए, तो आप, तो आप वो सारे काम कर सकते हैं। यहाँ 10th हाउस का लॉर्ड जब एट्थ में बैठता है तो देखिए आपको डिप्रेशन में नहीं जाना है, आपको आइसोलेशन में उस तरीके से नहीं जाना, मैं अकेला हो गया, मैं क्या करूं, मेरे जीवन में कुछ नहीं फलाना, ये सब नहीं करना है। आपको चिंतन मनन में जाना है। अगर आप ज्ञानी हैं, गुण हैं, रिसर्चर हैं किसी चीज़ में, तब आप जाइए, खूब जाइए, वो तो आपको एलिवेट करेगा ना। अपॉर्चुनिटीज ढूंढते रहिए, स्किल को अपग्रेड करिए, कोऑर्डिनेशन लोगों के साथ अच्छी बना के रखिए, हर तरीके से कोऑर्डिनेशन। आदमी ये कहे कि भाई 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठा है जिस किसी के भी प्लानट में, वो कहे ये आदमी इतना परेशान है, इसके पास इतने झंझट चल रहे हैं, ये हमको सलाह दे रहा है, ये अपने में बड़ा रूटीन है, ये अपने में बड़ा सेट है, ये अपने में बड़ा फोकस्ड है, बात क्या है, ये आपको बनना है। इस प्रकार का आदमी अपने आप को बनना है ना। परेशानी के बीच में जैसे कहते हैं ना, शमशान में बैठ के जो राज करते हैं वो कौन है? महादेव। 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठा है, ये काम आपको करना पड़ेगा। तो फिर देखिए किसी प्रकार की आपको यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आएगी। जलती चिताओं के बीच में वो बैठते हैं ना, तो 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठ के आपको ये कर्म करने को कह रहा है। लेकिन फिर ये नहीं है कि उसमें आप उदंड बन जाएं, ऐसे कार्य करने लग जाएं जो कि आपको खुद का लुटिया डुबो दे, जो आपके फ्यूचर, आपके ऑप्टिमिज्म को, आपके फेथ को, आपके ट्रेडिशन को, आपके घर को, आपकी नॉलेज को, आपके ज्ञान को, सबको तहस नहस कर दे। ये सब भी चीज़ें हो सकती हैं। ये मैं आपको बता दूं कल क्या होने वाला है काम में आपके साथ, कल को क्या एस्टिमेशन हो सकती है, इंट्यूटिवनेस कंपनी में, लोगों में, समाज में क्या होने वाला है, फलाने पेशेंट के साथ कल को क्या हो सकता है, तो मैं ओवर तैयारी करके रखूं। ये कला है आपके पास, ये याद रखिए। इमोशनल हो के काम नहीं कर सकते, ये एक यहाँ पे टोटल नो नो है। यहाँ पे आपको बहुत प्रिसाइज, बहुत स्पेसिफिक, बहुत डिटेल्ड, बहुत गहराई में जाके वाला एक योगी, एक तपस्वी बन के काम करना पड़ेगा। इमोशनल साइड आप रखिए अपने आप के उस साइड को पहचानने के लिए कि लोगों के साथ अच्छा करना ज़रूरी है, चाहे हमको कोई चोट दे रहा है, कोई हमको परेशानी दे रहा है, हमको दुख मिल रहा है, लेकिन इमोशनली हमको तब स्ट्रांग होना है। इमोशनली ऐसे नहीं बाहर ले आना है, हमारा यहाँ मन नहीं है, हम ये काम नहीं कर सकते, हमारी घर की बड़ी प्रॉब्लम है, हमारे जीवन में ये हो रहा है, ये नहीं कर सकते। यहाँ पे 10th हाउस का लॉर्ड एट में बैठेगा, अगर इस प्रकार के इमोशंस काम को डिक्टेट करेंगे या कर्मा को डिक्टेट करेंगे तो सब तबाह, कुछ नहीं कर पाएंगे। ये मैं साफ बता दे रहा हूँ। अपने जो भी काम करें, अपने जो मंतव्य हों, अपनी बातें हों, अपनी चीज़ें हों, उनको सीक्रेट रखिए। जो कार्य करते हैं उनको सीक्रेट रखिए, गाइए बजाइए नहीं उसके बारे में, नहीं तो आपको नज़र लगने की, लोग आपके काम में टोका टाकी कर दें, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी। 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठा है, खराब तरीके से अगर शो करेगा तो जलेस होना, लड़ाई झगड़ा, कहीं क्रोध आ जाना, इंटेंस बहुत पैशनेट हो जाना किसी चीज़ को लेके। पता तो चल लीजिए, पता तो कर लीजिए जिस चीज़ के लिए इतना पैशनेशन शो कर रहे हैं, पैशनेट शो कर रहे हैं अपना एक नेचर, वो सही भी है कि नहीं। पता चला कि उसमें अपने आप को तबाही किए ले रहे हैं, अपना खराबी करते चले जा रहे हैं। कोई साधना, कोई स्पिरिचुअलिटी, कोई म्यूजिक, कोई गूढ़ता, कोई ऐसा स्पेस ढूंढ लीजिए। 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठा है, कुछ ऐसी चीज़ें ढूंढ लीजिए। मैं पेंटिंग करता हूँ, मैं म्यूजिक सुनता हूँ, मैं गिटार बजाता हूँ, मैं साधना करता हूँ, मैं शास्त्र पढ़ता हूँ, मेडिटेशन करता हूँ, कोई मंत्र करता हूँ। ये चीज़ें आपको बैलेंस में रखेगा। यहाँ याद रखिए 10th हाउस का लॉर्ड जब एट्थ में बैठता है तो ये रीजनरेशन को भी शो करता है, रिजुविनेशन को भी शो करता है। चीज़ों में कई बार आपको अपने आप को रिजुविनेट करना पड़ेगा। देखा ना महादेव को कैसे जब संजीवन वाला चित्र है अपने आप पे ही वो जो है वो डाल रहे हैं अमृत, किस तरीके से, तो उस प्रकार से आपको करते रहना पड़ेगा। आप कहें कि आपका साथी कौन है, आप स्वयं हैं आप अपने साथी।
तो आप यूँ यूँ कहिए कि 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठा, हमारे कर्मों का यहाँ पे साथी कौन है जी? आप, आप स्वयं हैं, आप अपने आप को खुद उस चीज़ से उबार के बाहर निकाल के चलिए, कोई साथ में नहीं यहाँ पे देने वाला है, ये आपका कर्म है। कई बार आप हार देखेंगे, कई बार आप डेथ देखेंगे, कई बार आप डिस्ट्रक्शन देखेंगे, उसी से नई चीज़ों का उदय होगा, उसी से आप नई चीज़ों का फॉर्मेशन करेंगे। अगर जब तक आप वो चीज़ एक्सपीरियंस नहीं करते तब तक 10th हाउस का 8th lord में बैठने का कोई मतलब भी नहीं है। आप ये भी याद रखिए, या तो आप उनके साथ काम कर रहे हो डिस्ट्रक्शन, जी मैं ऐसे कामों में हूँ, मैं बिल्डिंगें गिराता हूँ, मेरा ये काम है, ले हो गया ना डिस्ट्रक्शन। यहाँ पे आप उन चीज़ों में लगे कहें मेरा 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में बैठा है, मैं रिसाइकलिंग इंडस्ट्री में हूँ, मैं नई चीज़ें बनाता हूँ, पुरानी वेस्ट को दूर करके अग्नि में जला के उनको मैं नया चीज़ बना देता हूँ। लीजिए हो गया आपका काम, बढ़िया तरीके से करिए। यहाँ पे फादर के साथ, अथॉरिटीज़ के साथ बना के रखिए, उनके साथ प्रॉब्लम हो सकती है, नर्वस ब्रेकडाउन, बहुत ज़्यादा इसको कहा जाता है ना अनसर्टनिटी, क्या बोलें कब बोलें, बहुत एकदम से अनसर्टनिटी हो जाता है, एंग्जाइटी हो जाती है। 10th हाउस का लॉर्ड जब एट्थ में बैठा होता है, जबकि वर्सेटाइल होते हैं, ज्ञानी होते हैं, समझदार होते हैं, किसी भी परेशानी को निपटने के लिए इनके पास ज्ञान होता है, लेकिन पैल्पिटेशन तेज हो जाती है इनकी। इसको, इनको उस चीज़ को संभालना आना चाहिए कि ऐसे वक्त पे हम बड़े ज्ञानी हैं, बड़े समझदार हैं, बड़े अच्छे हैं, बड़े फिलोसफिकल हैं, दुनिया हमको बड़े नामों से जानती है, जो भी हमको आप गुरुजी बता रहे हैं हमने बिल्कुल वैसे ही हैं, लेकिन अब कोई समस्या आ गई, कोई परेशानी हो गई, उस समय रूप देखने वाला होता है। अरे प्रचंड, बिल्कुल कौन सी भाषा बदल गई, क्या सब बदल गया, सब चीज़ें हो गई, तोड़ फोड़ कर दी, ये सब कर, ये चीज़ आपको यहाँ पे सीखनी है कि उस मूवमेंट में दैत्य नहीं बनना है, वो चीज़ आपको रोकनी है। बाहर से पैसा बहुत प्राप्त होता है, लाइफ पार्टनर से बहुत पैसा प्राप्त हो सकता है जीवन में, इन्वेस्टमेंट से आपको अच्छा पैसा प्राप्त हो सकता है। जीवन में कई प्रकार के चेंजेस आपके जीवन में ट्रांसफॉर्मेशन, बदलाव, रिकग्निशन लेके आएगा। जीवन में change of place, change of, कई बार ऐसा होता है कि वो आपके लिए साधन बनता है यश का, नाम का, इन चीज़ों का। लाइफ में कई लोग, कई चीज़ें, कई काम सडन एंडिंग्स हो जाएगी, लेकिन वो सडन अपॉर्चुनिटीज़ भी आपके लिए लेके आएगा। फिर आप ये नहीं कह सकते हाँ मुझे वो तो चीज़ मिल गई थी, मुझे वो फ़ायदे तो हुए थे, वही सही बता रहे हैं गुरुजी। तो सडन एंडिंग के साथ सडन अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं, सडन रिवर्सल्स भी हैं आपके साथ। नौकरी नहीं लग रही, काम नहीं मिल रहा, बहुत परेशान चल रहे हैं, और एकदम से जितनी मेहनत, जितना हार्ड वर्क, जितना डिसिप्लिन हमने डाला हुआ था आज तक जीवन में, अरे एकदम से खिल के हमको मिल गया। ए, राधा रानी खुश हो गई, सब कुछ दे दिया उन्होंने, साम्राज्य दे दिया आपको यहाँ पे। वो ये भी शो करता है। जीवन में एक और चीज़ 10th हाउस का लॉर्ड एट्थ में आपको सिखाता है क्रियमान कर्मा के, देखिए कुछ चीज़ें जीवन में जाएंगी, कुछ चीज़ें छोड़नी पड़ेंगी, कुछ चीज़ों का चले जाना, कर्मा खत्म हो जाने के बाद अच्छा होता है। You have to let go things. कभी कभार चीज़ें जाएंगी आपके सामने, आप उसमें दुखी मत होइएगा। 10th हाउस का लॉर्ड जब एट्थ में बैठता है, कभी कोई नौकरी चली जाएगी, यहाँ पे नौकरी के संदर्भ में ही बात कर लेते हैं, उसमें चली जाएगी, कोई अच्छा काम, कोई अच्छा पैसा जाना था, वो एक समय के लिए था, सीमित समय के लिए था, चला गया। आप चिपक के मत बैठ जाइए, आगे बढ़िए उस चीज़ से। और इसी तरीके से दुनिया की हर पॉइंट, रिलेशन हो गया, कोई प्रेम हो गया, कोई इमोशन हो गया, कोई चीज़ हो गई, कोई इनहेरिटेंस हो गई, वो हमको थी और कल चली गई, इस तरीके का भी हो सकता है। तो, तो उनका जाने का समय था। डरने की, घबराने की, हमेशा आशंकित रहने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ अपनी जॉब की सिक्योरिटी आपको चाहिए, लेकिन डरिए नहीं, उसके लिए अपने में मजबूत रहिए, हार्ड वर्क करिए अपने जीवन में, गूढ़ता रखिए जीवन में। आप बहुत कुछ पलट देने के लिए यहाँ पे, आप एक रेवोल्यूशनरी हैं, आप चीज़ों को बहुत पलट सकते हैं। 10th हाउस का लॉर्ड ये बताता है आपके पास कुछ नहीं था, आज आपके पास साम्राज्य है, ये बताता है। वो ये भी बताता है कि पहले आपके पास साम्राज्य था, आज आपके पास जीरो है। इस बात को अवश्य याद रखिएगा। जब 10th हाउस का लॉर्ड नाइन्थ में बैठता है, उत्तम है, क्यों? क्योंकि केंद्र स्थान का त्रिकोण में गया और पावरफुल त्रिकोण में गया। अब यहाँ पे हमारा कर्मा जुड़ कहाँ जाता है? हमारा क्रियमान कर्मा, आज का कर्मा 9th हाउस से जुड़ गया, धर्म से जुड़ गया, पढ़ाई से जुड़ गया, हायर माइंड से जुड़ गया, हायर कॉन्शियसनेस से जुड़ गया, पिता से जुड़ गया, गुरु से जुड़ गया, फॉरेन से जुड़ गया, स्ट्रेंजनेस से जुड़ गया, यूनिकनेस से जुड़ गया, डिफरेंट कल्चर्स से जुड़ गया, हमारा सब वहाँ जुड़ गया। ये ये भी शो करता है कि पूर्व जन्म से रिलेटेड कोई कर्मा था, वो हमारे साथ आज भी चल रहा है। कोई आदमी देखेगा जिसका 10th हाउस का लॉर्ड नाइन्थ में बैठा, वो कहेगा यार ये गिटार बजाने का पता नहीं हमारे अंदर नेचुरल है, पता नहीं कहाँ से चला आया। वो काम आप क्योंकि करते थे वो आज भी कर रहे हैं। कोई टीचिंग है, कोई नॉलेज है, कोई गवर्नमेंट है, कोई आईएएस है, कोई धर्म है, कोई ज्ञान है, वो जानेंगे कि उस काम के साथ जैसे वो पहले जुड़े हुए थे वैसे ही आज जुड़े हुए हैं, वो कैरी फॉरवर्ड हो गया। कई लोग ऐसा महसूस करेंगे अपने जीवन में, कई स्ट्रेंजर्स, कई फॉरेनर्स, कई ऐसे लोगों के साथ उनका इस जीवन में काम करना बना होगा जिनके साथ वो पहले भी काम कर चुके हैं। जहाँ पे वो जाएंगे, जहाँ रहेंगे, उनको लगेगा मैं यहाँ पहले रह चुका हूँ, पहला मेरा इनके साथ किसी प्रकार का कोई साधका था, कुछ था, ये अवश्य उनको महसूस होगा। ऐसा आदमी एक लिबरेटेड सोल होके काम करना चाहता है, इंडिपेंडेंट काम करना चाहता है, फादर के साथ काम करना चाहता है, ट्रेडिशनल जो इन, इन लाइन हो जिसको कहा जाए, जैसे हमारे चला आ रहा है कि भाई डॉक्टर हैं, लॉयर हैं, पॉलिटिशियंस हैं, गवर्नमेंट में हैं, आईएएस हैं, पीसीएस हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, टीचर्स हैं, गुरु हैं, इस प्रकार के काम वो करना चाहता है या करता है और उसमें सक्सेसफुल भी होता है, भाग्य साथ देता है।
धर्म में अच्छा होता है, फिलॉसफी में अच्छा होता है, स्पिरिचुअल होता है, ज्ञान बहुत होता है, अथॉरिटेटिव होता है, धर्म को मानने वाला, पिता का, गुरुओं को मानने वाला होता है, लिबरल होता है, जनरस होता है, बहुत चैरिटी वाला ऐसा व्यक्ति होता है, जीवन में बहुत घूमता है, बहुत घूमना चाहता है, बहुत ऐसी चीज़ों को एक्सप्लोर करना चाहता है, बहुत एडवेंचरस होता है। 10th हाउस का लॉर्ड जब जब नाइन्थ में बैठता है, बहुत अच्छे आइडियाज़ होते हैं उसके पास, अच्छा थॉट प्रोसेस होता है, हाई स्टेटस, रिकग्निशन, प्रमोशंस भाग्य से उसको बड़े अच्छे मिलते हैं। ऐसा नहीं कि यहाँ हार्डवर्क नहीं करना पड़ता, हार्डवर्क करना पड़ता है। 10th हाउस का लॉर्ड अगर नाइन्थ में बैठा हुआ है और अगर समीकरण खराब बन के आ रहे हैं, कई बार उसको ज़्यादा समय लग जाता है, ज़्यादा मेहनत लग जाती है, लक फेवर नहीं करती है, पढ़ाई लिखाई जो उसने करी है उसमें दिक्कत आती है। कई बार हो सकता है वो घर से बाहर जाए और सफल ना हो पाए, फॉरेन रिलेटेड उसको प्रॉब्लम्स हो, फादर रिलेटेड उसको प्रॉब्लम्स हो, उसको कहीं गुरु, कहीं ज्ञान, कहीं ऐसे मिले जो कि व्यर्थ हो, जो यूजफुल ना हो पाए, रॉन्ग जिसको कहा जाए ना, wrong education, wrong direction, wrong side, उस तरफ उसके जीवन में हो सकता है, या बहुत डिले हो सकता है, बहुत हार्ड वर्क करने के बाद वो अपने जीवन की पोजीशन बना पाता है। और फिर 10th हाउस का लॉर्ड बैठा होता है जब नाइन्थ में, ऑप्टिमिस्टिक होता है, फेथफुल होता है, बहुत इंथुजियास्टिक होता है ऐसा व्यक्ति, न्यू आइडियाज, इन्वेंटिव, एडवेंचरस ऐसा व्यक्ति ऑप्टिमिस्टिक होता है, हमेशा आशावान होता है, बहुत रिस्पेक्टफुल, बहुत इन्फ्लुएंशियल लोगों के साथ उठना बैठना, बड़े लोग, रिस्पेक्टफुल, जनरस। साथ में वो ये भी सोचता है किस प्रकार से मैं समाज का, लोगों का, धर्म का, अपने घर का, अपने आगे के आने वाले जीवन का मैं किस प्रकार से कल्याण करूं, मैं सोसाइटी को किस प्रकार से लौटाऊं, धर्म को किस प्रकार से लौटाऊं, मैं कुछ ऐसा काम करूं जो जीवन में आने वाली पीढ़ियों के लिए, फ्यूचर के लिए अच्छी तरीके से ये काम कर पाए। उसके उसके जो विजन होते हैं वो बहुत स्ट्रेट होते हैं, बहुत क्लियर होते हैं, बहुत सत्य होता है ऐसा आदमी, लॉफुल होता है, नीति नियम का पालन करने वाला होता है, जल्दी जल्दी लीक से नहीं हटता है, जल्दी जल्दी अपने पात अपने जल्दी जल्दी अपने रूल रेगुलेशंस, पिता, लॉ, इन सारी चीज़ों को नहीं तोड़ता है। कुछ लोग अपने इस कद का, पोजीशन का फ़ायदा उठा के अपने देश को, अपने धर्म को, अपने घर को, अपने नाम को बदनाम करते हैं, भाग जाते हैं, भगौड़े हो जाते हैं ऐसे लोग जीवन में। और फिर वो अपने लिए ही एक तरीके से यूं कहा जाए कि बैड कर्मा क्रिएट कर देते हैं ना। जो चीज़ धर्म से हट के अधर्म की तरफ चले जाए, चाहे वो सोसाइटी के साथ हो, चाहे अपने देश के साथ हो, चाहे अपने लोगों के साथ हो, चाहे अपने ट्रेडिशन के साथ हो, फिर वो आपका क्रियमान कर्मा यहाँ पे खराब हो जाता है और वो पतन का कारण बनता है आपको। उसके लिए फिर नाम, यश, पोजीशन, ऑनर सब आपका बट्टे में लग जाता है जब 10th हाउस का लॉर्ड नाइन्थ में बैठा हो। बहुत एक्सप्रेसिव होते हैं, बहुत इंथुजियास्टिक होते हैं। एक जगह उनको रोक के रखना, एक जगह उनकी थॉट को बांध के रखना बहुत मुश्किल होता है। एक्सपैंडेबल होते हैं, एक्सपेंसिव एनर्जी होती है बहुत ज़्यादा। नॉलेज तो दुनिया में हर प्रकार की होती है। बिजनेस की नॉलेज, धर्म की नॉलेज, पॉलिटिकल नॉलेज आप कह लीजिए, ज्ञान की, डिसिप्लिन की, ऑर्गेनाइज्ड की, स्ट्रक्चर की, हर प्रकार की नॉलेज ऐसे व्यक्ति के पास होती है। मोरल्स भी बहुत हाई होते हैं, आइडियल्स भी बहुत हाई होते हैं, बड़ा हाई बेंचमार्क अपने लिए बनाते हैं, दूसरों के लिए भी सेट करते हैं। इंथुजियाज्म, एडवेंचरस बहुत होते हैं जीवन में। एक तरीके से अपने क्रियाकलापों द्वारा आगे की आने वाली भावी पीढ़ी के लिए, भावी समाज के लिए एक बहुत बड़ा अच्छा उदाहरण शो करते हैं। ऐसे व्यक्ति को आप बांध नहीं सकते हैं, ये ग्लोबल है, ये समाज में जाएगा ही जाएगा। 10th हाउस का लॉर्ड नाइन्थ में बैठा है और यही उसका कर्मा भी है। वो कह रहा है be a guide, be a teacher, be a role model. भाई नाइन्थ हाउस का है, का है ना, गुरु का है, टीचर का है, ज्ञान का है, एक्सपीरियंस का है। वो ये बताता है आपको कि भाई 10th हाउस एक्सपीरियंस का है, वो कहता है आप अपने एक्सपीरियंस शेयर करिए, ज्ञान दीजिए, गाइड बनिए, टीचर बनिए, लोगों के जो आया है उसको वापस करिए। यही क्रियमान कर्मा है। केयर फ्री एटीट्यूड होता है, बड़ा आनंद से, बड़ा इंडिपेंडेंट व्यू रख के जीते हैं, कुछ ज़्यादा सोचते समझते नहीं हैं और कई बार वो पैसे मटेरियलिस्टिक की भी इतनी चाह नहीं होती है जीवन में। ऐसा व्यक्ति कई बार बड़ा अथॉरिटेटिव, बड़ा डोमिनेटिंग हो जाता है, तो अपने ही रूल बनाता है। जो कहता है जी मैंने जो वाक्य कह दिया वो ब्रह्म वाक्य हो गया, वहाँ ये गड़बड़ है। ये बात उनको समझनी चाहिए। उनको ये वाली बात भी समझनी चाहिए कि दूसरों की सर्विस करना, हार्ड वर्क करना, पेशेंस रखना, एक सीरियस आउटलुक जीवन की तरफ रखना, जीवन को गहराई से समझना भी उनके लिए उतना ही ज़रूरी है। पेशेंस, हार्ड वर्क, दृढ़ता, काम करते रहना, लोगों के साथ सेवाभावी रहना, हम्बल रहना, जनरस रहना, चैरिटेबल रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे 10th हाउस का लॉर्ड नाइन्थ में बैठा है, ये नहीं है कि आपको हार्ड वर्क नहीं करना पड़ेगा, आपको सब मिल गया। कई बार हमको हमारे समाज से, पिता से, घर से हमारी इतनी वृद्धि होगी कि हमको कुछ करने की ज़रूरत नहीं। हमारे पिताजी की सोने की दुकान है, हम वहाँ जाके बैठ गए, अपना काम कर रहे हैं, बट ठीक है, वो वाला पॉइंट आ गया। लेकिन यहाँ पे आपका कर्मा भी तो कुछ है ना, क्रियमान कर्मा क्या, 10th हाउस का लॉर्ड थोड़ी ना आपको सिर्फ ये कह रहा है करने को कि आप आईएएस बन जाइए, टेलर बन जाइए, फलाने बन जाइए। अरे वो आपको ये भी बता रहा है ना आपका धर्म कर्म जीवन में क्या होना चाहिए, आप यहाँ क्यों आए हैं, आपको यहाँ पे धर्म पे चलना है, लोगों को सीख देनी है, सिखाना है, सर्व करना है, चैरिटेबल रहना है, तीर्थ के लिए कुछ करना है, धर्म के लिए कुछ करना है, अपने, अपने घर के लिए कुछ करना है, फ्यूचर के लिए कुछ करना है। कहने का मतलब है ऐसे काम करने हैं जिससे कि और 20 लोग उसका फायदा उठा पाएं, अपने एक्सपीरियंस को बाहर जाके बांटिए, वो ये भी बताता है। 10th हाउस का लॉर्ड जब 10th में बैठा होता है, ये बहुत बढ़िया सिचुएशन है। अब 10th हाउस का लॉर्ड जब 10th में बैठेगा तो बट नेचुरल है कि ये तो ये एक केंद्र की पोजीशन, केंद्र में अच्छा लगन का लॉर्ड अगर अच्छा बैठा है और 10th हाउस का लॉर्ड अगर 10th में बैठा है, अति उत्तम राजयोग है। हर प्रकार के बढ़िया काम को, बढ़िया डिसीजन को, सही रास्ता चुनना, सही रास्ते पे चलना, राइटियस रहना यहाँ पे बड़े बड़े ओहदे, position, government, bureaucrat, politics, IAS, foreign, ये सारी पोजीशन को वो ये शो करता है। बड़े काम करना, इंटेलिजेंट भी है ऐसा व्यक्ति, बिजनेस माइंडेड भी है, धर्म पे चलने वाला भी है, अथॉरिटेटिव भी है। इसके जन्म लेने के बाद आप यूँ कह सकते हैं, अगर टेंथ उसका लॉर्ड टेंथ में बैठा है तो जन्म लेने के बाद घर परिवार में वृद्धि होती है, माता पिता का लंबा साथ मिलता है, उनकी आयु अच्छी रहती है भगवान की कृपा से। अगर टेंथ हाउस का लॉर्ड टेंथ में बैठा है और कोई और मेलेफिक एस्पेक्ट्स नहीं है तो यहाँ पे ये आश्वस्त करता है कि हमारे माता पिता की आयु यहाँ पे अच्छी हो सकती है, लंबी हो सकती है, सबके माता पिता की आयु लंबी हो। तो टेंथ हाउस का लॉर्ड टेंथ में एक अच्छे प्रोफेशन में, एक अच्छे जीवन की ओर इशारा करता है, हाई पोस्ट होती है, हर प्रकार का धर्मवान कर्मवान यहाँ पे होता है ऐसा व्यक्ति। ऐसा नहीं है कि यहाँ हार्ड वर्क नहीं करना पड़ता, हार्ड वर्क करना पड़ता है। हार्ड वर्क टेंथ हाउस का लॉर्ड ये बताता है कि ऐसा आदमी हार्ड वर्क करता है और अपने पोजीशन, पोस्ट, काम को बनाए रखने के लिए सदैव करता रहता है ये काम, और नॉलेज लेता रहता है, ज्ञान लेता रहता है, अपग्रेड होता रहता है, अपडेट होता रहता है, बड़ी बड़ी पोजीशन एक के बाद एक उसको मिलती रहती हैं, उसके गोल सेट होते हैं, उसको पता है हमें ये काम करना है, ये काम करना है, यहाँ जाना है, हमारा ये डायरेक्शन है, हमारा ये रास्ता है, हमको इस तरफ आगे बढ़ना है। वो इन सब चीज़ों में बड़ा क्लियर होता है। पढ़ाई लिखाई, इंटेलेक्चुअलिटी, मेहनत, फैमिली में वृद्धि करने वाला, ऑनर, रिस्पेक्ट, नाम, यश, फेम सब प्राप्त होता है भाई ऐसे व्यक्ति को। जब टेंथ हाउस का लॉर्ड टेंथ में बैठा हो, अपने हार्डवर्क के द्वारा ऊंचे उठते हैं, अपने जीवन में, समाज में नाम बनाते हैं, सोसाइटी में नाम बनाते हैं, जो काम करते हैं उसको बड़े ईमानदारी से करते हैं। ऐसे लोग सोसाइटी के बेनिफिट के लिए, धर्म के बेनिफिट के लिए, अपने लोगों के बेनिफिट के लिए काम करते हैं। यही उनका क्रियमान करना, कर्मा है। कर्मा को सही तरीके से करना। अब आपको पोजीशन मिल गई, सीट मिल गया, काम मिल गया, आपको एक रिस्पेक्ट मिल गई, एक ऑनर मिल गया, एक मेडल मिल गया। अब आपका काम है जीवन में इसको दूसरों में बांटना। आपका काम है अपने अधिकारों का उल्लंघन ना करना, अथॉरिटेटिव होना, लेकिन लोगों के भले के लिए। भाई हम उनकी मदद कर रहे हैं, उनका साथ दे रहे हैं, उनका काम कर रहे हैं। ये नहीं कि अबे ये करो, ये करो, वहाँ जाओ, ये करो, मैं राजा हूँ, मैं आई एस हूँ, ए तुम ये नहीं करो। ये सब बेवकूफ़ी वाली बातें हैं। ये आपको पतन की तरफ लेके जाएंगी अंततः। फिर आप अपने टेंथ हाउस के लॉर्ड जो टेंथ में बैठा है उसको आप सही तरीके से समझ नहीं पा रहे हैं। वो आपको ये बता रहा है यहाँ पे धर्मवान रहना है, धैर्यशील रहना है, धर्म के लिए कुछ करना है, अपने लोगों के लिए करना है, स्वयं को बहुत राइटेस रखना है। हम गलत काम नहीं करेंगे, गलत साथ नहीं करेंगे, गलत लोगों की तरफ नहीं जाएंगे, गलत आदतों की तरफ नहीं जाएंगे, कोई भी ऐसा काम नहीं करेंगे जो हमारे समाज, हमारे कुल, हमारे खानदान, हमारे माता पिता का नाम दूषित करे। हम अपनी पोजीशन का, अपने सीट का गलत इस्तेमाल नहीं करेंगे। ऐसा व्यक्ति बहुत रिलीजियस होता है, धीरे धीरे आगे बढ़ता रहता है। कई लोग बाद की लाइफ में जो है धर्म की तरफ या वैराग्य की तरफ भी बढ़ते हुए देखे गए हैं जब 10th हाउस का लॉर्ड 10th में आ जाता है। यहाँ पे एक और भी बात है, ऐसा आदमी बहुत करेजियस होता है, हेल्दी होता है। 10th हाउस का लॉर्ड हेल्थ भी अच्छी रखता है, हिम्मत भी होती है, डिपेंडेबल होता है, अथॉरिटेटिव होता है, इसके ऊपर विश्वास किया जाता है, किया जा सकता है। हर काम को बहुत बारीकी से समझ के करने की इनको आदत होती है, जो कि बहुत अच्छा है, बहुत हार्ड वर्किंग। इनका स्टाइल ऑफ वर्किंग क्या है, इनका डिपेंडेंसी क्या है, इनकी ये कैसे सस्टेन करते हैं, ये देखिए। डिपेंडेबल इसलिए है क्योंकि ये हार्ड वर्कर हैं। 10th हाउस का लॉर्ड जब 10th में बैठा है तो इनका सबसे बड़ा पॉइंट क्या है कि ये काम करते रहेंगे, हार्ड वर्कर हैं, ये आज शुरू करेंगे और 30 दिन के बाद भी कोई हट जाए, 30 लोग साथ में काम करने वाले आए और ये काम कर रहे हैं, 29 लोग चले गए, लेकिन ये काम करते रहेंगे और 30वें दिन ये बाजी मार जाएंगे, क्योंकि ये लगे रहेंगे। ये इनका फोर्टे है, मतलब हार्ड वर्क जिसको है ना, डिसिप्लिन, हार्ड वर्क, सब कुछ भूल के, इमोशनली नहीं कि हाँ ऐसा हो गया, अब ऐसा हो गया, हम नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे, जानते हैं, प्रैक्टिकलिटी, रियलिस्टिक हैं, इस तरीके से काम करने वाले हैं। म्यूज़िक में भी उनका अच्छा इंटरेस्ट रहता है, हर प्रकार का आनंद, लाभ, गाड़ी, घोड़ा, मकान, सब कुछ बनाते हैं ऐसे आदमी। हैप्पी होते हैं, सेटिस्फाइड होते हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, प्रैक्टिकल होते हैं। विदेश वास करने वाले या विदेश में काम करने वाले भी ऐसे लोग होते हैं, विदेश से धन कमाने वाले ऐसे लोग होते हैं। जब 10th हाउस का लॉर्ड 10th में बैठा होता है, बहुत ऑप्टिमिस्टिक, बहुत इंथुजियास्टिक, जीवन में एक नाम, एक ब्रांड होता है, एक ऑनर होता है, इनका एक, एक रिस्पेक्ट होती है, संतोष प्राप्त होता है जीवन में ना, कहते हैं ना सेटिस्फाइड हो गए हम जीवन में। 10th हाउस का लॉर्ड 10th में आपको ये भी बताता है कि भाई देखो, जो प्राप्त है उसमें संतोष करना सीखो, ये भी आपका क्रियमान कर्म है। आदमी कई बार 10th हाउस का लॉर्ड 10th में बैठा होता है, जीवन में बहुत ग्लोरी देखता है, बहुत ऊंचाई देखता है, वर्ल्ड में नाम होता है, समाज में नाम होता है, सब कुछ है, और एकदम से फिर सब खत्म हो जाता है, लेकिन वो सेटिस्फाइड हो जाता है। ऐसा आदमी अपने जीवन के एक हाइट्स को देखे, एक पिनिकल ऑफ हाइट्स को देखता हुआ फिर नीचे आता है और अब सारी चीज़ों को त्याग के दूसरी चीज़ों में चला जाता है जिसमें उसका इंटरेस्ट होता है, जो वो करना चाहता है। म्यूजिक से भी प्रेम है उसका, किसी भी चीज़ों से आनंद हो सकता है, धर्म है, कोई किसी प्रकार का कोई चैरिटी है, कोई एन जी ओज हैं, कोई नाम करना चाहता है, मतलब नाम अपना करना चाहता है धर्म में, शास्त्र में, चैरिटेबल में, एन जी ओज में, वो उस तरफ लग जाते हैं। एक बात यहाँ पे कहना चाहूँगा, कई बार 10th हाउस का लॉर्ड जब 10th में बैठा होता है तो वो फुलफिलमेंट देता है, सेटिस्फैक्शन देता है, डिज़ायर पूरी करता है, हार्डवर्क हो। कई बार करनी पड़ती है। कई बार ऑब्स्टिकल्स आते हैं, कई बार काम की जगह पे उसको बहुत अपने आप को अप्लाई करना पड़ता है, पूरा जीवन वो झोंक देता है उस चीज़ में, वो भी चलिए ठीक बात है। लेकिन कई बार क्या होता है, कई लोगों की और कुछ कारणों की वजह से एक हसरत पूरी नहीं हो पाती है, एक इच्छा कोई ऐसी होती है जो शायद पूरी ना हो पाए। मान लीजिए उसको जीएम बनना है, वो जीएम नहीं बन पाया, उसके नीचे पोस्ट पे रह गया, तो हमेशा कुछ किसी के साथ ऐसा हो सकता है, लेकिन उसके लिए 10th हाउस का लॉर्ड उसके लिए जिम्मेदारी नहीं लेता, और भी कई कंडीशंस उसके साथ आती हैं। लेकिन 10th हाउस का लॉर्ड 10th में अपने आप को बताता है कि राइटफुल रहिए, ट्रुथफुल रहिए, आप समाज, जीवन, अपने घर परिवार के लिए बहुत सुंदर व्यक्तित्व हैं। आपकी बातें, आपका धर्म, आपका, आपका सत्य, आपका काम, आपका डिसिप्लिन लोगों में पहचाना जाता है। जब 10th हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठता है, ये भी एक बहुत अच्छी पोजीशन है। यहाँ पे जो हमारा क्रियमान कर्मा है वो आप सोचिए चला जाता है 11th हाउस में। 11th हाउस होता है इच्छाओं का, हमारी डिज़ायर्स का, हमारी एम्बिशंस का, हमारी अपॉर्चुनिटीज़ का। तो ये एक अच्छी स्थिति है, ये हमारी डिज़ायर की फुलफिलमेंट को दिखाता है अपने कर्मों द्वारा। <clears throat> यहाँ एक और बड़ी रोचक चीज़ बन के आती है, कई लोग महसूस करेंगे कि कुछ चीज़ें जो पास्ट लाइफ से रिलेटेड उन्होंने त्याग दी थी या उन्होंने बड़ा प्रयत्न किया था उन चीज़ों के लिए और वो उनको नहीं मिल पाई थी, अब की बार वो देखेंगे कि वो चीज़ें उनको बड़ी सरलता से मिल गई हैं। चाहे देखिए वो पैसा हो, चाहे संतान से संबंधित सुख हो, चाहे शादी, कोई चीज़ वो देखेंगे कि उनके जीवन में बड़ी सरलता से मिली है उनको, उसके लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा एफर्ट उनको नहीं लगाना पड़ा है। और चाहे ये इसको कनेक्ट कर सकते हैं एक अच्छी फैमिली से भी, जैसे कि अच्छे कुल खानदान में जन्म हो जाना, भाई सारी चीज़ें उपलब्ध हैं हमारे पास, सारे रिसोर्सेज हैं, सारा घर, पैसा, परिवार, धन, माताजी, पिताजी, हर एक प्रकार का हमको <clears throat> चीज़ें उपलब्ध हैं। तो कोई एक ऐसी इच्छा जो पूर्व जन्म में रह गई थी या हमने जिसके लिए बड़ा प्रयत्न किया था, त्याग किया था, तपस्या की थी, जतन किया था, वो हमें नहीं मिली थी और अब की बार शायद वो हमको प्राप्त हो जाएगी। ये तब और संभव है जब 10th हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठा हो और 11th हाउस का लॉर्ड भी 10th में हो या इलेवेंथ में बैठा हो या केंद्र स्थानों में या अच्छी स्थिति में बैठा हो, तो ऐसी कंडीशन बन के आती है। जब 10th हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठा होता है तो हमारे द्वारा किए गए कार्य प्रोफेशन, हमारा जो कर्मा होता है वो हमको धन उपलब्ध कराता है या हमको धन उपलब्धता के लिए साधन क्रिएट करता है, आप ऐसा भी कह सकते हैं। हमको स्पेकुलेशन से, हमको फाइनेंस से, हमको किसी भी प्रकार के बिजनेस की कोई एक्टिविटीज़ हो, मल्टीनेशनल कंपनीज हो, उन सारी चीज़ों से काफ़ी फ़ायदा प्राप्त होता है। स्टॉक्स है, स्पेकुलेशंस हैं, उनसे फ़ायदा होता है। कई लोग अपने फादर, अपने ग्रैंडफादर, अपने कुल की संपत्ति का हिस्सा पाते हैं या उस बिजनेस में लग जाते हैं। पैसा कई सोर्सेज से आता है, पैसा <clears throat> अच्छे एक कोऑर्डिनेशन से आता है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में बड़ा अच्छा सलाहकार होता है, अच्छा एडवाइस प्रदान करने वाला होता है, ज्ञान नॉलेज अच्छी होती है, इमेजिनेशंस अच्छी होती हैं, आइडियाज़ अच्छे होते हैं, मेहनत का फल प्राप्त होता है। यहाँ पे यहाँ पे हर प्रकार का ज्ञान, knowledge, authority, power, position, prosperity, property, सारी चीज़ें प्राप्त होती हैं। 10th हाउस का लॉर्ड जब इलेवेंथ में बैठा होता है, ऐसा व्यक्ति अपने हाथ से काम करने वाला या इंडिविजुअल काम करने वाला कह दीजिए, या काम को अपने एक तरीके से अंडर रखने वाला होता है। वो अपने काम के द्वारा अपनी इच्छाओं को, लोगों को जोड़ के रखता है, उसके अंदर ये कला भी होती है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में अगर इलेवेंथ टेंथ हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठा हुआ है और अगर कुछ स्थितियां अच्छी नहीं बन रही इलेवेंथ हाउस में, मान लीजिए एट्थ हाउस का भी लॉर्ड बैठा है, कोई राहु केतु बैठे हैं, कोई सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड भी साथ में बैठ गया है, तो पैसे से संबंधित उसके जीवन में लॉसेस भी हो सकते हैं, चीटिंग भी हो सकती हैं, गलत जगह इन्वेस्टमेंट भी हो सकते हैं, दोस्त, भाई, कंपनीज जो खड़ी करे वो बैठ भी सकती हैं, वो कई प्रकार की उनके लिए लॉस का सौदा साबित हो सकती हैं। वैसे टेंथ हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ में बड़े भाई बहनों से, जो हमारे फ्रेंड्स हैं, कोऑर्डिनेशन से बहुत ज़्यादा मदद करता है। टेंथ हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठता है, हमारा कर्मा एक्चुअली में ये रिफ्लेक्ट करता है कि हमको समाज के लिए, सोसाइटी के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए, लोगों की भलाई के लिए कुछ करना चाहिए। हमको जीवन में अपनी डिज़ायर्स को लिमिटेड रखना चाहिए। हमको अपनी डिज़ायर्स को इतना नहीं बांध लेना चाहिए जो हमारे मोक्ष के साधन को काटे, हमको मोक्ष की तरफ ना ले जाएं। क्योंकि ये बात अवश्य याद रखिएगा कि टेंथ हाउस का लॉर्ड जब इलेवेंथ में बैठता है तो आदमी के जीवन की कार्य पद्धति या कार्य प्रणाली जो है वो पैसे तक जाके ठहरती है।
मोस्टली। तो उससे क्या होता है, ऑब्स्ट्रक्ट होता है हमारा स्पिरिचुअल एंगल, ऑब्स्ट्रक्ट होती है हमारी अब की बार की जीवन की इच्छा जो हमको मोक्ष की तरफ ले जा सकती है, वो सारे जतन को बंद करती है। तो ऐसा आदमी अपने घर परिवार, फैमिली, इन सब के लिए बहुत कुछ करता रहता है ना कि हाँ अपने परिवार की वृद्धि करे, उनका करे, पूरा <clears throat> सब जीवन यापन उनका सही से हो, तो पूरा सहयोग करता है परिवार में, अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाता है, परिवार के साथ बहुत अटैच होता है। तो इन सारी चीज़ों में क्या होता है, अपने लिए साधन करना भूल जाता है। और वो अपना साधन क्या है, जीवन में जो उसको शांति प्रदान करे, मुक्ति प्रदान करे, थोड़ा फ्री रहने दे, थोड़ा आनंद लेने दे, वो चीज़ उससे नहीं हो पाती है। तो एक प्रकार से फिर वो बंधन में पैसा कमाने के और काम के पड़ जाता है। एक कंपनी, दो कंपनी, चार काम, चार तरीके से पैसे आना, हमेशा उन चीज़ों में लगा रहता है। एक एग्रेसिव अप्रोच भी होती है ऐसे व्यक्ति की, उसका बहुत इंटेलेक्चुअल होता है, जैसे मैंने पहले कहा थिंकिंग प्रोसेस, माइंड बहुत फास्ट होता है, कनेक्टिविटीज़ बहुत अच्छी होती हैं, तालमेल, एडजस्टमेंट, कोऑर्डिनेशन, लोगों से किस प्रकार से पैसा बनाना चाहिए, पैसा बनाने की कला इनको आती है, आप ऐसा कह सकते हैं। हर जगह कोई टेक्नोलॉजी है, किसी भी प्रकार का फॉरेन से रिलेटेड काम है, टेक्निकल काम है, इन सब चीज़ों में भी वो बड़ा दक्ष होता है। एडवांसमेंट, अपॉर्चुनिस्टिक, आगे की सोचने वाला, जीवन को आगे की तरफ ले जाने वाला, फ्यूचर प्लानिंग में लगे रहने वाला, आज <clears throat> क्या हो रहा है उससे आगे दस साल के बाद क्या होगा, ऐसा प्लानर, ऐसा सोचने वाला, उस प्रकार से इन्वेस्टमेंट करने वाला होता है व्यक्ति, जिससे वो अपनी प्रॉपर्टी को, अपने काम को, अपने पैसे को चार गुना, पाँच गुना, दस गुना बढ़ाता रहता है। तो ये सारी अच्छाइयाँ हैं। बड़े-बड़े लोगों को, इन्फ्लुएंशियल लोगों के साथ उठना बैठना, उनको हैंडल करना, बड़े ग्रुप्स को, ये होता है। एक उसका काम बनता है कि भाई सोशली अपने आप को कुछ करे, सोशली रिफॉर्म्स के लिए, लोगों के लिए। उसके लिए ज़रूरी है कि वो as a teacher, as a educator एक काम भी करे, भाई लोगों को सीख देना, एडवाइस देना, एज अ कंसल्टेंट, इस तरीके का भी काम करे। ऐसा भी मैंने देखा है कि जब 10th हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठा होता है तो कई लोग ऐसे लोगों के साथ काम करते हैं जो कि पीछे सोसाइटी में पीछे रह गए हैं या अंडरडॉग हैं, उनको ऊपर उठाने का काम करना, उनके उत्थान के लिए काम करना या उनके उत्थान से रिलेटेड बिजनेस करना, काम करना, ये भी उनका एक फॉर्म होता है ह्यूमैनिटी के लिए कुछ करने का, सोशल रिफॉर्म्स लाने का, ये भी एक बदलाव है। वो ये काम भी कर सकते हैं और मन से भी कर सकते हैं। Educator, as a teacher, as a guide, as a उनको सपोर्ट करने के लिए। 10th हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठता है, ऐसा व्यक्ति बहुत एम्बिशियस होता है, बहुत कॉन्फिडेंट होता है, हार्ड वर्कर होता है, बहुत सारे दोस्त होते हैं, बहुत वर्सेटाइल होता है। यहाँ पे मैं ये कहना चाहूँगा कि अपने काम के प्रति समर्पित होता है, अपने काम हार्डवर्क के द्वारा जीवन में अपनी पोजीशन बिल्ड करता है और ये कोई गलत बात नहीं है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि वो एक मशीन बन के रह जाता है, पैसा बनाने की, काम करने की, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर जीवन में ओढ़ लेता है यहाँ पे। तो यहाँ सबसे इम्पॉर्टेंट काम उसके लिए रह जाता है या होना चाहिए मेरे हिसाब से, जब 10th हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठे कि उसको अपनी मुक्ति का भी उपाय करते रहना चाहिए कि कहीं फ्री रहे, इतना ज़्यादा डिज़ायर्स में ना बन जाए, चाहे वो बच्चों की हो, चाहे अपने रिलेशनशिप्स में हो, चाहे अपने घर फैमिली के लिए हो, हमेशा उन्हीं चीज़ों में ना उलझ के रह जाए। हाँ, कहीं अच्छे मित्र मिलेंगे, कहीं अच्छे जनरस फ्रेंड्स मिलेंगे, गुड फ्रेंड्स मिलेंगे अगर 10th हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ में अच्छा बैठा है और 11th हाउस का लॉर्ड भी आपके चार्ट में अच्छा है तो वो सपोर्ट भी करेंगे, आपको बड़ा साथ भी मिलेगा उनका और बड़े-बड़े काम, बड़े-बड़े डिसीजंस आप उनको ध्यान में रख के ले सकते हैं। अदरवाइज अगर वो ख़राब होगा तो उनके थ्रू आपको लॉसेस भी हो सकते हैं, ये मैंने पहले बता दिया। यहाँ पे कई बार जिसको कहा जाता है ना, अगर हम हार्ड वर्क के रूटीन से हट के इजी मनी की तरफ कई बार जाते हैं तो वो ल्योरमेंट हमको कई बार नुकसान पहुंचा देती है अगर हमारे चार्ट में कुछ चीज़ें ठीक नहीं है तो। अब जैसे मान लिया जाए 10th हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ में बैठा है और ऐसी स्थिति में 5th हाउस में केतु बैठा हुआ है साथ में मान लीजिए, और 5th हाउस का लॉर्ड खराब स्थिति में बैठा है, वो सिक्स्थ में है या ट्वेल्थ में बैठा है, तो ऐसे आदमी को किए गए जो शॉर्ट टर्म गोल्स होते हैं उसके मनी से रिलेटेड, उसमें उसको लॉस प्राप्त होते हैं, संतान से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आती हैं, जो उसके अपना सोच समझने की शक्ति होती है किसी चीज़ में इन्वेस्टमेंट की या किसी चीज़ के ऊपर विश्वास करने की या फेथ लगाने की, वो गलत हो जाती है। अदरवाइज वैसे 10th हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ में बहुत जनरोसिटी, ऐसा आदमी धर्म का पालन करने वाला, अपने घर परिवार की संपत्ति में वृद्धि करने वाला होता है, अच्छा एक रुतबा, एक अथॉरिटी उसके जीवन में होती है और लोगों में एक नाम होता है, एक इंटेलेक्चुअल उसके होता है, बहुत बिजनेस माइंडेड होता है ऐसा व्यक्ति। कोई ऑब्स्टिकल्स आए, कोई परेशानी आए, लेकिन वो अंततः अपने गोल्स को फुलफिल करने में यहाँ पे उसको आसानी होती है और वो कर लेता है यहाँ पे। तो 10th हाउस 11th हाउस में बैठा हुआ एक बहुत बड़ा राजयोग यहाँ बताता है। लेकिन सबसे बड़ा क्रियमान कर्मा उसके लिए ये है कि अपना कर्मा ऐसी डिज़ायर्स के साथ जोड़ दो जिससे लोगों का उत्थान हो, लोगों का भला हो, एक के साथ सौ लोगों का भला हो, ह्यूमैनिटी का सोशल कॉज के लिए कुछ काम करो। सिर्फ डिज़ायर्स आपके अपनी घोड़ा गाड़ी मकान दुकान बच्चे परिवार तक की सीमित ना रह जाएं, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आप ये मान के चलिए कि कभी कभार हमारा ये भी रोल होता है कि भाई कई ऐसे लोग हैं जिनको हमारी ज़रूरत है, जिनको हमारे काम की ज़रूरत है, एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत है, सलाह की ज़रूरत है, हमारे द्वारा इस्टेब्लिश किए गए बिजनेस में काम करने की ज़रूरत है, या हमारे द्वारा कोई डायरेक्शन की ज़रूरत है। आप उस तरीके की वो डिज़ायर्स आपके जीवन में होनी चाहिए और वो आपके वृद्धि करेंगी। क्योंकि आपके पास क्या है ना, आपके पास बहुत एक इन्वेंटिव, एक इनोवेटिव, एक फ्यूचरिस्टिक, एक ऑप्टिमिस्टिक आइडियाज़ हैं, प्लान्स हैं, जिससे आप स्वयं अपना भला तो करेंगे ही करेंगे, उनको अपने काम में भी यूज़ कर सकते हैं, साथ में लोगों के लिए भी आप भलाई कर सकते हैं। और अपनी डिज़ायर्स को कंट्रोल में रखिए। भाई कितनी डिज़ायर्स पूरी हो गई, ठीक है, अब आगे बढ़िए, दूसरी चीज़ों की तरफ चलिए, नहीं तो अंत तक ये इच्छाएं आपकी पूरी नहीं होंगी। जब आपकी पत्रिका में 10th हाउस का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठे, अब यहाँ पे आपका क्रियमान कर्मा जो है वो जाके ट्वेल्थ में चला गया है। तो ये कहता है कि अब आपका मेन कर्मा है अपने आप को मुक्त रखना, इंडिविजुअल रखना, फ्री रखना। क्या आप उन सारी खराब आदतों को, बुरी आदतों को, बुरी चीज़ों को जो जीवन में हमें नीचे घसीटती हैं, हमारे काम में अवरोध पैदा करती हैं, क्या आप उनको त्यागने के लिए तैयार हैं? और उनमें क्या होता है, डे ड्रीमिंग, सपने देखना, आसानी से काम हो जाएगा, हम ये कर लेंगे, सौ आइडिया बना रहे हैं, सौ सपने देख रहे हैं, कर कुछ नहीं रहे हैं, मूर्ति रूप में कुछ नहीं हो रहा है, हजारों तरीके की बातें, हजारों तरीके की सोच, हजारों तरीके की नॉलेज, हजारों तरीके के थॉट प्रोसेस, जमीन पे, जमीनी हकीकत पे कुछ नहीं हो रहा है। तो क्या ये वाले पॉइंट्स आप त्यागने को तैयार हैं? 10th हाउस का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठा है, हो सकता है जीवन में आपको <clears throat> कई बार जो कर्म है आपका, जो आपका प्रोफेशन है, जो बिजनेस है, वो फॉरेन से रिलेटेड हो, वो बिजनेस रिलेटेड हो, आपका कोई आर्टिस्टिक एबिलिटी से रिलेटेड हो, कोई रिलीजियस हो, कोई टीचर हो, कोई ज्ञान हो, कोई ऐसे कामों से रिलेटेड हो जो meditation, yoga, health, law, police, entertainment, creativity, writer, painter, actor, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड हो। क्योंकि ये 12th हाउस जो है ऐसे रलिम का है, ऐसे ऐसे स्थान का है जहाँ पे आदमी अपने दिमाग में बहुत कुछ सोच सकता है, उसके पास सोचने के लिए पूरा आसमान है, पूरी दुनिया है, पूरा ब्रह्मांड। स्पिरिचुअलिटी में बहुत कुछ कर सकता है, धर्म में धर्म में बहुत कुछ कर सकता है, स्पिरिचुअलिटी में, ज्ञान में, तपस्या में, मेडिटेशन में, योगा में बहुत कुछ कर सकता है। फॉरेन से रिलेटेड कामों में बहुत कर सकता है काम, फॉरेन में जाके सेटल हो सकता है। लेकिन 10th house का ट्वेल्थ वहाँ जाके ये भी बताता है कि क्या आप इन सारी ड्यूटीज़ को, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझने के लिए तैयार हैं, या आप अपने उन, उन चीज़ों से ग्रसित हैं कि हमको जब मौका मिलेगा हम तब काम करेंगे, या हमें सौ तरीके के आइडियाज़ हैं, या हम इंटॉक्सिकेशन में पड़े हुए हैं, या हम प्लेजर में पड़े हुए हैं। तो भाई क्योंकि 10th house का लॉर्ड ट्वेल्थ में पड़ेगा, हम इस प्रकार से भी अपना समय व्यर्थ कर सकते हैं ना कि हम अपने काम के में एक तरीके से सीरियस ही नहीं है, डिसिप्लिन ही नहीं है हम अपने काम को लेके। तो हम काम क्या करेंगे, हमको गोल का नहीं पता, हमें क्या काम करना है, हमें कोई स्ट्रैटेजी नहीं, कोई एम्बिशन नहीं है, कोई थॉट प्रोसेस नहीं है हमारे पास। हम, हम, हमारे पास एबिलिटी तो बहुत है, ये मान लिया जाए कि हमारे पास एबिलिटी बहुत है। अब हम ये कह रहे हैं कि हम बड़े बन जाएं, हमारे पास चीज़ें हो जाएं, लेकिन अब उसके लिए ना हमारे पास कॉन्फिडेंस हम बिल्ड कर रहे हैं। भाई कैसे कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा? आपके पास क्या ट्रेट है, क्या स्किल है, क्या ज्ञान है, आपने क्या पढ़ाई अर्जित करी है, आपने क्या टैलेंट आपके पास है, आप किस चीज़ से बाहर निकल के जीवन में जाके अपने आप को फ्री करने वाले स्टेट में बैठे हैं, या यूं ही फ्री होके बैठ गए। फिर तो बताता ही बताता है कि 10th house का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठा है, फ्री होके बैठो, कुछ करना नहीं है जीवन में, कहाँ जाना है, क्या डायरेक्शन है, क्या करें, <clears throat> कहीं नाम, रिकग्निशन, सम्मान कुछ है ही नहीं। उसकी सबसे बड़ी पॉइंट ये भी है ना कि हो सकता है आपको घर से दूर जाना पड़े, अपने <clears throat> समाज से दूर जाना पड़े, दुनिया से दूर जाना पड़े। कई बार, कई बार आपके अपने अंदर की कई प्रॉब्लम्स होती हैं ना जीवन में, उनसे दूर जाना पड़े। हमारे घर में सौ प्रॉब्लम चल रही है, हम काम नहीं कर पाएंगे, ये नहीं कर पाएंगे, उन चीज़ों के बावजूद भी क्या आप अपने आप को काम करने के लिए उपयुक्त मानते हैं? आप उस चीज़ के लिए रेडी हैं? हमारे घर में ये प्रॉब्लम चल रही है, या हम उस चीज़ में उसको देखते हुए हम क्या उसके लिए काम कर रहे हैं? अगर कर रहे हैं तो बड़ी उत्तम बात, और नहीं कर रहे हैं तो हम उसी में उलझ के रह जाएंगे कि हमारा जीवन, पर्सनल लाइफ ऐसी है, हम क्या करें, हम काम नहीं कर पाते, फलाना नहीं कर पाते, हमारा दिमाग नहीं लग पाता, हमारी सोच नहीं लग पाती। तो जब भी 10th house का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठा होगा तो आपको कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा। आराम, कंफर्ट जोन, आपके हिसाब से बनाई गई दुनिया, आपके हिसाब से बनाए गए खेल, उन सारी चीज़ों का यहाँ पे कोई पॉइंट नहीं है। देखिए आप कोऑर्डिनेशन में कैसे हैं, आप मोटिवेशन में कैसे हैं, आप करेज में कैसे हैं, आप अपने इरादों में कैसे हैं, आपका कमिटमेंट कैसा है, डिटर्मिनेशन कैसी है, विल पावर कैसी है, यह तय करेगा कि आप कैसे बनेंगे अपने जीवन में, आप बाहर जाके भी कुछ काम कर पाएंगे या वहाँ पे भी आपकी लुटिया डूबी रहेगी। तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। आपके पास स्किल टैलेंट है कुछ, जैसे मैंने पहले कहा क्या ज्ञान अर्जित किया, जो ज्ञान अर्जित किया है आपको पता है क्या करना है। आज मैं इंजीनियर बन जाऊं, कल डॉक्टर, कल पेंटर, कल थेरेपिस्ट, पढ़ाना, कल ये, कल बिजनेस, ये इसी चीज़ों में या तो तबाह हो जाते हैं। पहले गोल सेट करिए, एम्बिशन देखिए, प्लस ये देखिए कि आप किस चीज़ के लिए उपयुक्त हैं, आपके अंदर क्या खूबी है, क्या टैलेंट है, आप क्या बन सकते हैं। थेरेपिस्ट बन सकते हैं, आर्टिस्ट बन सकते हैं, फाइनेंस में काम कर सकते हैं, किसी दूसरे के, किसी दूसरी कंपनीज में काम कर सकते हैं, आईटी में काम कर सकते हैं, कम्युनिकेशन में काम कर सकते हैं, मीडिया में काम कर सकते हैं। यहाँ पे आप वर्सेटाइल हैं, आपके पास सब कुछ है। यहाँ पे आप ऐसा मत सोचिए कि 12th हाउस में बैठे हैं कौन से प्रोफेशन बनते हैं। आप हेल्थ सेक्टर में काम कर सकते हैं, आप लॉ सेक्टर में काम कर सकते हैं, गुरु कोई गुरु है, टीचर है, पुजारी है, स्पिरिचुअलिटी है, ज्ञान है, astrologer है, इन सारी चीज़ों में काम कर सकते हैं। ट्रैवल रिलेटेड काम कर सकते हैं, घूमना पसंद है, मार्केटिंग के काम कर सकते हैं, मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज पे काम कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों में आप काम कर सकते हैं। लेकिन पता तो चले क्या करना चाहते हैं, क्या करना है। आप रेडी हैं आप इन चीज़ों के लिए? आपको मोटिवेशन नहीं है, फोकस नहीं है, आपको क्या करना है। कई बार आपको एडजस्ट करना पड़ता है, कई बार फ्रीक्वेंट चेंजेस होते हैं, कई बार फ्रीक्वेंट आपको आना जाना पड़ता है, जगह चेंज करनी है तब हमको, अरे हम वहाँ नहीं कर पाएंगे, वहाँ नहीं जा पाएंगे, अपने आराम देख रहे हैं, हम ये देख लें, हमको ये कर लेते ना तो ज़्यादा बढ़िया रहता, वो हो जाता ना तो ज़्यादा बढ़िया। देखिए सीधी सी बात यहाँ पे ये है, मेहनत करनी पड़ेगी। अगर 10th हाउस का lord ट्वेल्थ में गया, 12th हाउस का कारक प्लैनेट सैटर्न है, आपको तब तक कुछ नहीं देगा जब तक आप डिसिप्लिन नहीं होते हैं, सेल्फ कंट्रोल नहीं आता है, रूटीन में नहीं रहते हैं, हेल्थ अच्छी नहीं रखते हैं, अपने हैबिट सही नहीं रखते हैं, हैबिट ख़राब है, देर से उठना, देर से सोना, खाने पीने में कोई कोताही कर रहे हैं, दोस्त यार हैं, शुरुआत दिन से आप अपने दोस्ती यारी में ऐसे पड़ गए हैं जिन्होंने सत्यानाश कर दी, या कहीं और आनंद में पड़ गए हैं, बेड प्लेजर्स में पड़ गए हैं, इंटॉक्सिकेशन में पड़ गए हैं, तो फिर फिर काम क्या होगा? फिर तो बीमारी होगी, डेट होगा, लेट होगी जीवन में, हम स्टैंड नहीं हो पाएंगे, हम फोकस नहीं रह पाएंगे अपने आप में। और फिर ये कहा जाएगा कि 10th हाउस का lord ट्वेल्थ में बैठता है, इसीलिए ये भाई बच्चा जीवन में कुछ कर नहीं पाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है भाई, आपको समझना चाहिए। अच्छा हमारे लिए ये कंपटीशन है, हमको गोल सेट करने हैं, हमको हार्ड वर्क करना है, हमको कोई ट्रेड सीखना है, कोई स्किल सीखनी है, कोई ज्ञान सीखना है, मेहनत करनी है, दूर जाना है, ऐसे सर्कमस्टेंसेस में रहना है जो कि हमको बड़े होमली एटमॉस्फेयर नहीं देंगे, कोजी एटमॉस्फेयर नहीं देंगे, लेकिन हमको फिर भी काम करना है।
और हमको हमारी करेज, मोटिवेशन, स्किल, पावर, लोगों के साथ जुड़ना, मिलना, ये बना के रखना है, यही हमारे लिए एफर्ट है, यही हमारी ताकत है। अब अगर हम अपने आप में लोअर हुए, हमने नीचा सोचा, तो हर चीज़ नीची होती चली जाएगी। उसमें फ्रस्ट्रेशंस, काम ना मिल पाना, काम में फ्रीक्वेंट चेंजेस, लॉसेस हज़ारों कर बैठना, फिर ये सारी चीज़ें होंगी। आपकी एनर्जी कैसी है? आपकी, जैसे कहा ना कि आप कुछ रिकग्निशन, यश, मान, सम्मान चाहते हैं कि नहीं चाहते। अब 10th हाउस का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठा है, वो कहता है भाई कर्मों के साथ जुड़ो नहीं, ऐसे कर्म करते रहो, इंजीनियर हो, इंजीनियर बनो, इंजीनियरिंग करके अपना पैसा, घर परिवार पालो, लेकिन बंधो नहीं, उससे फ्री रहो चीज़ों में। वो एक ये चीज़ सिखाता है। इसमें डिफ्रेंशिएट कर लीजिए। ये नहीं मैं कह रहा हूँ कि आप मुक्त होके काम मुक्त हो जाइए, नहीं, ऐसा नहीं है भाई। घर परिवार कर्मा Krishna का है, जो इस जीवन में आया उसको कर्म करने पड़ेंगे। आप कर्म अपना करिए। आपके पास कोई है रिकग्निशन पाने की? आप अपने आप से पूछा, 10th हाउस का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठा हुआ है, आपने पूछा मुझे ये रिकग्निशन चाहिए, मुझे ये यश मान सम्मान चाहिए, कभी पूछा? अब जब पूछेंगे नहीं तो पाएंगे कैसे, वो एनर्जी आएगी कैसे? कम्युनिकेटिव नहीं है, कम्युनिकेशन में बड़ गड़बड़ है, क्या चाहिए सही तरीके से ना समझ पा रहे हैं, ना समझा पा रहे हैं, ना कम्युनिकेट कर पा रहे हैं, ना कम्युनि वो कर पा रहे हैं। अनसर्टनिटी, एक एंग्जाइटी, एक नर्वसनेस सब है। नॉलेज बहुत है, लेकिन वही वाली बात, जो बात जहां पे नहीं करनी वो कर रहे हैं, जो बातें कर रहे हैं वो वेस्टफुल जा रही हैं। आदमी कह रहा है अरे बड़ा दिमागदार है, लेकिन देखो वेस्ट हो गया बेचारा, ये कोई कर नहीं पाया, ये वाली स्थिति हो रही है। तो आप यूं कह सकते हैं आपका टैलेंट, आपका ज्ञान, आपका जो, जो पावर है वो सारी वेस्टफुल हो चली जा रही है, क्रिएटिविटी वेस्ट हो रही है, ज्ञान वेस्ट हो रहा है, आपकी थिंकिंग वेस्ट हो रही है, एनालिटिकल पावर में कहीं कुछ लग नहीं रहा ना, कहीं एक जगह टिक नहीं रहे हैं। जैसे घोड़े को देखा है ना, उसको बांध दिया जाता है तो वो दौड़ता रहता है सरपट सरपट, वो इधर उधर नहीं देखता है। तो आप, आप कहाँ देख रहे हैं, आप क्या बनना चाहते हैं? साइंटिस्ट, गुरु, टीचर, आर्टिस्ट, क्या बनना चाहते हैं? जो बन गए उसमें लगे रहिए, फिर देखिए आप वहाँ पहुँच जाएंगे। एक बात और, थोड़ा सा यहाँ पे हमको मान सम्मान मिला, कुछ पैसा मिल गया, कुछ नाम हो गया, है, अब तो मौज आ गई, लाओ खाओ पियो सब करो, काम वाम भूल जाओ, डिसिप्लिन विसिप्लिन गया सब, वो उसमें चला गया, गड्ढे में, नाली में चला गया। छोटी मोटी सक्सेस के बाद अपना एंजॉय कर रहे हैं, दोस्तों के साथ पार्टियां कर रहे हैं, सब कर रहे हैं, सब का सब फिर वहीं मिटिया मेट होकर धरे का धरा रह जाता है। अरे भैया, कंटिन्यूस साइकिल है मेहनत की, फेमस बनने के लिए, रिकग्निशन, नाम बनाने के लिए, जीवन में हट के त्याग करके, तपस्या करके, गल के अपने आप को स्वाहा करके तब परिवार के लिए, जीवन के लिए खड़ा करना पड़ता है। यहाँ पे अगर ऐसी स्थिति आ जाती है, इसलिए नहीं कहा जाता है कि 10th हाउस का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठा हुआ है तो ये ये प्रॉब्लम किसी को आ सकती है। किसी के लिए इतनी प्रॉब्लम जीवन में आएंगी, जीवन में वो कुछ कर नहीं पाते हैं, कुछ बन नहीं पाते हैं बेचारे, उनसे जाके पूछिएगा। और 10th हाउस का लॉर्ड ट्वेल्थ में बताता है, वो देखिए जेनरोसिटी, स्पिरिचुअलिटी, पिटी होना, एक अच्छा मन, ये सब तो वो शो करता ही है, ये तो आपका ट्रेट है ही है। इंट्यूटिव होना, हीलर होना, दया रखना, किसी को सरकमस्टांसेस में पढ़ के अगर वो डिमांड कर रहे हैं सरकमस्टांसेस के बदलिए, तब आपको जीवन में ये चीज़ें प्राप्त होंगी तो अच्छा है। लेकिन किसी को खुश करने के लिए, किसी को प्लीज़ करने के लिए अगर आप अपने आप को बदल रहे हैं तो वो अच्छा नहीं है। किसी भी प्रकार का वे ऐसे कोई हैप्जर्ड थिंकिंग उचित नहीं है। क्लियर कट गोल होना चाहिए, क्लियर कट पढ़ाई होनी चाहिए, क्लियर कट एम्बिशंस होने चाहिए, डिसिप्लिन होना चाहिए, रूटीन होना चाहिए, हेल्थ अच्छी रखिए। हेल्थ धोखा देने लगेगी, 10th हाउस का लॉर्ड ट्वेल्थ में चला जाएगा, आपको हज़ार प्रकार की हेल्थ के इश्यूज वहाँ पे होंगी, आपको लोगों के साथ कंपटीशन फाइट करने में, कोई आदमी कंपटीशन फाइट करने के लिए जाएगा ही नहीं आगे लाइफ में भाई। कई लोग ऐसे होंगे, उनके लिए जीवन जो है एक वो सरलता, एक ड्रीमी, एक इल्यूजनरी स्टेट में हो गया। अरे भैया जब मैदान में निकलो, कुरुक्षेत्र में जाओगे, लड़ोगे, तब अपनी बल को पहचान पाओगे ना। तो बल को पहचानना यहाँ जरूरी है। तो जब तक लड़ोगे नहीं तब तक पाओगे नहीं, ये बात याद रखो। कभी इधर चले गए, कभी उधर चले गए, किसी ने बताया लीडरशिप क्वालिटी नहीं है, कोई इनिशिएटिव लेना नहीं है किसी चीज़ का, आगे बढ़ के किसी काम में परफेक्ट है नहीं, जीवन में रिस्पॉन्सिबिलिटी जोड़ना सीखा नहीं है, नॉलेज, ज्ञान, दिमाग बहुत तेज है, मैं ये मानता हूँ। 10th हाउस का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठता है, हजारों प्रकार की देखिए नॉलेज प्रदान करता है। और जो एक नॉलेज होती है ना धर्म की, ज्ञान की, ये सारी, अब ऐसा आदमी धर्म और फलाने में चला गया और वो बेफालतू में उसी के लिए बहसाबासी कर रहा, लड़ रहा है। अब उसने अपना बना लिया सिस्टम, अब मुझे ज्ञान है धर्म के बारे में, हीलिंग के बारे में नॉलेज है, मैं अब उसके ऊपर मैं बहस करने में अपनी जीत समझता हूँ। ये सब फालतू की बातें हैं, इधर उधर नहीं, अपने काम को परफेक्टली जान के तब आगे बढ़िए। अपने लीडरशिप क्वालिटीज, इनिशिएटिव, कोई करेज, ये करना आपको आगे बढ़ना पड़ेगा ना, बैरियर तोड़ना पड़ेगा एक बार, डिजायर जगानी पड़ेगी, करेज दिखानी पड़ेगी, लीडरशिप दिखानी पड़ेगी, अपने अंदर के, जिसको कहते हैं कि अपने अंदर की आकांक्षाओं को जो है जीवित करना पड़ेगा, ज्वलंत करना पड़ेगा, तभी मिलेंगी ना। और अगर थोड़ी सक्सेस मिल गई उससे बौरा मत जाइए कि अरे बहुत अब तो बस खाओ पियो मौज करो, नहीं, ये कंटिन्यूअस यात्रा है।
10th हाउस का लॉर्ड ट्वेल्थ में बैठता है, ये वैसे बताता है अपने जीवन में आनंद से रहो, इंडिविजुअल रहो, किसी से जुड़ो नहीं, मुक्त होके रहो। प्रभु ये चाहते हैं हर ख़राब चीज़ों को त्याग दो, छोड़ दो। कोई दुख है, कोई परेशानी है, कोई ऐसे लोग हैं जो एनर्जी सक करते हैं, उनको छोड़ दो, आगे बढ़ जाओ उन सारी चीज़ों को, उनके शरण में चले जाओ। लेकिन यहाँ एक और पॉइंट वो बताते हैं कि यहाँ पे पहले काम में स्टैंड करने के लिए, प्रोफेशनली स्टैंड होने के लिए मी फर्स्ट एटीट्यूड जिंदा करो। पहले मैं, ये वाला पॉइंट यहाँ पे लाना ज़रूरी है। वांट यहाँ पे पैदा करना ज़रूरी है, डिज़ायर पूरी करना ज़रूरी है। मुझे अपने लिए घर बनाना है, माँ के लिए घर बनाना है, पैसा कमाना है, गाड़ी बनानी है, शोहरत बनानी है। यहाँ आप कहेंगे कि गुरुजी ये अलग बात बता रहे हैं, सबसे बिल्कुल राइट है। आपको यहाँ पे इस चीज़ के लिए, इस समाज में आए, इस जीवन में आए हैं, उसके लिए आपको एक वांट क्रिएट करनी पड़ेगी। वैसे तो स्वतंत्र रहिए, आज़ाद रहिए, मुक्त रहिए, प्रभु का आनंद लेते रहिए। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अवश्य पसंद आएगा। कोई प्रश्न हो इस वीडियो से संबंधित कमेंट सेक्शन में अवश्य मुझसे पूछ सकते हैं, कोशिश करूँगा उसका उत्तर आपको अवश्य प्रदान करूँ। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।